Hello students, myself Professor Amit Mishra from JK Shah Classes and we are here for revision lectures of EBCL. Yes, आपने सही सुना, हम लोग यहाँ पर EBCL का Revision Lectures पूरा करने वाले हैं। ठीक है, अब जब मैं यहाँ पर टॉपिक का नाम लिख देता हूँ, मैं बात कर रहा हूँ EBCL की। EBCL आपका पेपर 7 मॉड्यूल 2 में आता है। ठीक है, EBCL आपका पेपर 7 मॉड्यूल 2 में आता है। ये पूरा आपको 100 मार्क्स के लिए आने वाला है, पूरा का पूरा 100 मार्क्स के लिए आने वाला है। देखो, अब जो मैं आपको बताने वाला हूं ये शायद आपको पहले से पता है, but I want to give a brief description about the subject, ताकि तुम लोग को पता हो कि तुम लोगों को कैसे पढ़ाई करनी है, कैसे तैयारी करनी है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो जब मैं EBCL chapter की बात करता हूं, ये आपका EBCL chapter जो है वो तीन पार्ट में डिवाइड हो जाता है, part A, part B and part C. ठीक है, हैंडराइटिंग पे थोड़ा ध्यान देना, थोड़ा संभालना। ठीक है, part A, part B and part C. ठीक है, जिसमें से पार्ट बी बात करता है Competition Act की। किसकी बात हो रही है बेटा? Competition Act 2002 की बात हो रही है, जो कि 25 मार्क्स के लिए आने वाला है, जो कि 25 मार्क्स के लिए आने वाला है। फिर पार्ट ए में आपको 11 चैप्टर्स है, जिसमें से सबसे बड़े-बड़े चैप्टर्स फेमा, एफडीआई, ऐसे अलग-अलग चैप्टर्स है, तो ये आपको आने वाला है 40 मार्क्स के लिए। और पार्ट सी में जो आपका पार्ट है, यहां पर टोटल 12 से 13 चैप्टर्स है और ये चैप्टर्स आपको आने वाले हैं 35 मार्क्स के। तो इस तरीके से ये लोग ने आपका 100 मार्क्स को क्या किया है, डिवाइड किया है। पहले आपको पार्ट ए दे दिया है 40 मार्क्स के लिए, जिसमें आपको 11 चैप्टर पढ़ना है। बच्चा पढ़ते पढ़ते मर जाएगा, लेकिन पूरा 11 चैप्टर पढ़ना पड़ेगा। फिर पार्ट बी में उन लोग को आप पर तरस आया, वो लोग बोले कि बच्चे पर इतना बर्डन नहीं डालेंगे हम, तो इसके लिए ये लोग ने Competition Act 2002 दे दिया है, एक ही चैप्टर जो कितने मार्क्स के लिए है, 25 मार्क्स के लिए है। और पार्ट सी में ये लोग ने कम से कम 12 से 13 चैप्टर्स डाले हैं, जिसमें से आपने कई चैप्टर खुद भी पढ़े होंगे पहले। वो कितने मार्क्स के लिए आने वाला है, 35 मार्क्स के लिए आने वाला है। ठीक है, अब जब मैं ये Revision Lecture चालू कर रहा हूं आपका, तो मेरा टारगेट वो है ऐसा चैप्टर, ऐसा चैप्टर जो छोटा है, छोटा है और ज्यादा मार्क्स देगा। ऐसा चैप्टर जो क्या है बेटा, छोटा है और मार्क्स क्या देगा हमको, ज्यादा मार्क्स देने वाला है। जैसे कि एक चैप्टर है, चैप्टर का नाम है Competition Act 2002। Competition Act 2002 बेटा एक ही चैप्टर आपको 25 मार्क्स के लिए आने वाला है। Yes, single chapter for 25 marks.
अब आपका पेपर कैसा होता है पता है आपको? तो पता ही होगा, आपने तो एनालाइज कर ही लिया होगा। आप लोग पढ़ने के पहले पेपर का एनालिसिस करते हो। तो आपका पेपर कैसे होता है? क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी होता है, क्वेश्चन नंबर टू में ऑप्शन होता है, ठीक है, and question number three and question number four again क्या होता है बेटा? कंपलसरी होता है। और ये क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर आपको कहां से आने वाला है? वो आपको आने वाला है Competition Act से। यानी Competition Act को ऑप्शन में डालने का सवाल ही नहीं उठता बेटा, क्योंकि Competition Act आपको कंपलसरी ये लोग पूछने वाले हैं 25 मार्क्स के लिए, क्वेश्चन थ्री में और क्वेश्चन फोर में, और जहां पर ये लोग बिल्कुल भी आपको ऑप्शन नहीं देने वाले, ठीक है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर फाइव आता है जो कि कंपलसरी होगा। अगेन क्वेश्चन नंबर फाइव क्या होगा बेटा? कंपलसरी होगा। और क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको ऑप्शन मिलेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या मिलेगा? आपको ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो मैं बिना टाइम वेस्ट किए आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है पूरे सिलेबस में उसको स्टार्ट करने जा रहा हूं, ठीक है। अब वो टॉपिक का नाम है Competition Act. टॉपिक का नाम क्या है बेटा? Competition Act 2002। पहले तो जितना चमका सकते हो इसको, जितना स्टार्स लगा सकते हो लगा देना, बिकॉज ये चैप्टर आपको आने वाला है 25 मार्क्स के लिए, वो भी compulsory 25 marks, compulsory 25 marks, no option बेटा, कंपलसरी 25 मार्क्स, नो ऑप्शन, ठीक है। अब ये चैप्टर है क्या, क्या है, काफी सारे बार है ना बच्चों का डाउट आता है कि सर Competition Act ना बाउंसर जा रहा है, Competition Act नहीं समझ रहा है, Competition Act में क्या लिखा है प्लीज बता दीजिए, प्लीज बता दीजिए। तो भाई आ गए बताने के लिए। Competition Act बहुत सिंपल है, मैंने इसके नोट्स बनाए रफली 26 पेजेस के नोट्स है। ये 26 पेजेस के नोट्स आपको 25 मार्क्स देकर जाएंगे। आपने अगर एक बार ये 26 पेजेस पूरा पढ़ लिया तो इसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलो डिस्कस करते हैं कि Competition Act है क्या, ठीक है। अच्छा एक बात बताना, आप लोग सबने ट्वेल्थ में Economics पढ़ा होगा, ट्वेल्थ में आप सब लोग ने Economics पढ़ा होगा, और Economics में आपको बताया गया होगा कि मार्केट में मोनोपोली होना चाहिए या मार्केट में कंपटीशन होना चाहिए। हाँ जी, मार्केट में मोनोपोली होना चाहिए या मार्केट में कंपटीशन होना चाहिए? अच्छा, जितना मैं जानता हूं मार्केट में क्या होना चाहिए बेटा? कंपटीशन होना चाहिए। यस पीपल, मार्केट में क्या होना चाहिए? Competition. That means there should be Many sellers, many sellers. जब मैं मोनोपोली बोलता हूं तो सिंगल सेलर की बात होती है, लेकिन मैं यहां पर क्या बोल रहा हूं, कंपटीशन में क्या बोल रहा हूं, बहुत सारे सेलर्स होने चाहिए, बहुत ज्यादा सेलर्स होने चाहिए, ठीक है। अब समझना बात को, यहां पर क्या हो रहा है। Competition Act 2002 है ना, ये मेरा फेवरेट है, ये मेरा फेवरेट, पर्सनल फेवरेट है। क्यों? Because आपको ये 25 मार्क्स के लिए दिया है तो पढ़ाने भी मजा आता है, प्लस Competition Act के अंदर जो पेनल्टी लगती है ना, एकदम फाड़ देते हैं उन लोग, एकदम फाड़ देते हैं। अगर मैं पेनल्टी की बात करूं तो Competition Act 2002 के अंदर सीमेंट इंडस्ट्री के कार्टेल को, सीमेंट इंडस्ट्री के कार्टेल को 6300 करोड़ की पेनल्टी लगाई गई थी। कितना बोल दिया मैंने? 6300 करोड़ की क्या लगाई गई थी बेटा? पेनल्टी लगाई गई थी। इतना ही नहीं, मोटर कार्स के कार्टेल को पेनल्टी लगाई गई थी अप्रोक्सीमेटली 2600 करोड़ की। और यहां पर Competition Act 2002 ये पेनल्टी लगाने में जरा भी हिचकिचाता नहीं है। यस, ये पेनल्टी लगाने में बिल्कुल भी डरता नहीं है, एकदम बिंदास पेनल्टी ठोकता है, बिंदास, ठीक है। अब हुआ क्या था, ध्यान दो, यहां पर हुआ क्या था, ध्यान दो। पहले तो मैं आपको यह बता देता हूं कि कार्टेल मतलब क्या होता है, ठीक है। कार्टेल मतलब क्या होता है? कार्टेल मतलब ये लोग अपना एसोसिएशन बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? एसोसिएशन बना लेते हैं, ठीक है। बहुत सारे क्या करते हैं, बहुत सारे सेलर्स लोग आते हैं और ये लोग अपना क्या बना लेंगे, एसोसिएशन बना लेंगे। उसी तरीके से सीमेंट कंपनीज ने भी एसोसिएशन बनाया था। यस पीपल, उसी तरीके से सीमेंट कंपनी ने भी क्या किया था, एसोसिएशन बनाया था। There were total 13 cements company. कितना सीमेंट कंपनी था बेटा? 13 सीमेंट कंपनीज था। अब वो 13 सीमेंट कंपनीज में दुनिया अपने इंडिया की सबसे बड़ी बड़ी सीमेंट कंपनीज थी, बहुत बड़ी बड़ी सीमेंट कंपनी। अगर मैं आपको एग्जांपल के लिए नाम दे दूं तो ACC, UltraTech cement, JK Lakshmi cement, ऐसे सब बड़ा बड़ा सीमेंट कंपनीज था। अब ये लोग ने क्या किया बेटा मालूम है क्या? ये लोग ने ना धीरे धीरे सीमेंट का प्राइस बढ़ाना चालू किया। पहले तो ये लोग ने कार्टेल बना लिया। कार्टेल मतलब इनके बीच में अग्रीमेंट होगा, इनके बीच में एसोसिएशन होगा, और ये लोग ने क्या बना लिया बेटा, कार्टेल बना दिया, ठीक है। अब हुआ क्या मालूम है क्या, हुआ क्या मालूम है क्या, एक बायर है, बायर जिसको सीमेंट खरीदना है, ठीक है। सिंपल सा एक आम आदमी है, आम आदमी या बिल्डर या कोई भी हो सकता है, बायर है, वो सीमेंट खरीदने एसीसी के पास गया। अब एसीसी ने बोला सीमेंट देंगे हंड्रेड रुपीज में। वो बोला आप बहुत महंगा दे रहे हो, आपसे नहीं लूंगा, मैं जा रहा हूं दूसरे के पास। अच्छा दूसरे के पास गया, वो भी कितना बोल रहा है, हंड्रेड बोल रहा है। तो मैं बोला यार आपसे भी नहीं लूंगा, मैं दूसरे के पास जाऊंगा। अच्छा जेके लक्ष्मी के पास गया, वो भी कितना बोल रहा है, हंड्रेड बोल रहा है।
यानी ये लोग कर रहे क्या है, ये लोग कर रहे क्या है, ये लोग धीरे धीरे प्राइस को सेम कर रहे हैं। अभी 100 किया है, कुछ दिन बाद इसको 110 कर देंगे, फिर 120 कर देंगे, फिर 130 कर देंगे, फिर 140, 150, 160, यानी ऐसे करके धीरे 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 ये लोग प्राइस को बढ़ाते चलेंगे, धीरे को धीरे धीरे प्राइस को बढ़ाते चलेंगे। और ये लोग कर रहे भी थे ये सब, ये लोग ये सब कर रहे भी थे, ठीक है। तो अभी गुस्सा किसको आया मालूम है क्या? गुस्सा आया बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया को। गुस्सा किसको आ गया बेटा? बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया को। अब बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया, बात समझो, सीमेंट एक बेसिक रॉ मटेरियल है, सीमेंट कंस्ट्रक्शन के बिजनेस में एक बेसिक रॉ मटेरियल है। अगर आपको कंस्ट्रक्शन करना है, अगर आपको प्रॉपर्टी बनानी है, तो सीमेंट तो लगेगा ही आपको, ठीक है। और सीमेंट का सबसे ज्यादा जरूरत पड़ता है बिल्डर्स लोग को। अब क्योंकि ये लोग ऐसा हरकत कर रहे थे, ठीक है, अभी देखो ना, अगर सब लोग सेम प्राइस पर बेच रहे हैं तो क्या कंज्यूमर्स के पास ऑप्शन है क्या? कंज्यूमर्स के पास ऑप्शन है क्या? अच्छा चलो ये लोग सेम प्राइस पे बेचे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, if they are selling at a same price then also there is no problem, but what they were doing is they were slowly increasing the price, they were slowly increasing the price. अब भाई अगर आप सीमेंट का प्राइस बढ़ा रहे हो तो भाई सीमेंट का प्राइस क्यों बढ़ा रहे हो ये भी तो बताओ हमको, सीमेंट का प्राइस क्यों बढ़ा रहे हो ये भी तो बताओ आप हमको, ठीक है। तो इसका आंसर नहीं था इनके पास, इसका आंसर था नहीं इनके पास। तो अभी बिल्डर्स जिनको कंटिन्यूअसली रॉ मटेरियल की जरूरत पड़ती है, सीमेंट उनके लिए रॉ मटेरियल है, तो वो जब भी रॉ मटेरियल लेने जाते थे उनको रॉ मटेरियल महंगा मिलता था। और क्योंकि अगर बिल्डर्स को रॉ मटेरियल महंगा मिल रहा है तो ये जो बिल्डिंग्स वगैरह है वो कॉस्टली हो जाएंगे, और वो कॉस्टली होंगे तो अल्टीमेटली बर्डन किस पे आएगा बेटा? अल्टीमेटली बर्डन आएगा कस्टमर्स पर, कंज्यूमर्स पर, ठीक है। तो बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने केस ठोक दिया, सीधा केस फाइल कर दिया। किस पर फाइल किया? ये सारे सीमेंट कंपनीज पर। कितना सीमेंट कंपनीज बोला था मैंने स्टार्टिंग में बेटा? 13 सीमेंट कंपनी, 1 3 13 सीमेंट कंपनीज पर ये लोग ने क्या किया, सीधा सीधा केस ठोक दिया। अच्छा, केस कहां पर ठोकोगे? अगर आपको Competition Act 2002 के अंदर केस फाइल करना है तो आप केस कहां पर फाइल करोगे? तो बेटा केस फाइल की जाती है, एक अथॉरिटी है, एक कमीशन है जिसका नाम है कंपटीशन, जिसका नाम है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। नाम क्या बोल दिया मैंने बेटा? Competition कमीशन ऑफ इंडिया। जैसे कंपनीज एक्ट कौन संभालता है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, ठीक है। ये फेमा वगैरह कौन संभालता है? आरबीआई, फेमा का अथॉरिटी फाइनेंस मिनिस्टर्स, ठीक है। उसी तरीके से Competition Act 2002 को संभालने की जिम्मेदारी किसको दे दी है? कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया को दे दी है। अब जब कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के पास मैटर पहुंचा तो इन्होंने देखा कि यार सच में गलत हो रहा है, सच में गलत हो रहा है। ये लोग क्या कर रहे पता है क्या? ये लोग जो 13 सीमेंट्स कंपनी है, ये 13 सीमेंट कंपनीज है, ये लोग धीरे-धीरे प्राइस बढ़ा रहे हैं विदाउट एनी जस्टिफिकेशन। तो पता चला यार, पता चला तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने उन पर पेनल्टी लगा दी 6300 करोड़ की। उनको बोला इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, एक टप्पू दिया और बोला इधर आओ, तुमको फाइन भरना पड़ेगा 6300 करोड़ का। अब सीमेंट कंपनी पागल हो गई, बोली इतना फाइन कैसे लगा सकते हो, हमने तो सुना था ये इंडिया है, इंडिया में कम फाइन लगता है, इंडिया में इंसाफ वगैरह नहीं मिलता है। तो बोला वो दिन गया अभी, ठीक है, आपको 6300 करोड़ का पेनल्टी भरना ही पड़ेगा, कंपलसरी है। तो ये लोग ने चैलेंज वगैरह किया ऑर्डर वगैरह को, और अल्टीमेटली डिसीजन क्या आया कि 6300 करोड़ रुपीस पे करना पड़ा। और इससे बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया को इंसाफ मिला, और अल्टीमेटली इंसाफ किसको मिला? कंज्यूमर्स को इंसाफ मिला। एक बात समझना आप लोग, जब मैं कंपटीशन की बात करता हूं ना, तो हमको यह देखना है कि बायर के पास, बायर यानी कि कंज्यूमर के पास ऑप्शन है या नहीं है। कंज्यूमर्स के पास ऑप्शन है या ऑप्शन नहीं है। अगर कंज्यूमर्स के पास ऑप्शन नहीं है, अगर कंज्यूमर्स के पास ऑप्शन नहीं है तो मोनोपोली क्रिएट हो रहा है। लेकिन अगर कंज्यूमर्स के पास ऑप्शन है तो मोनोपोली क्रिएट नहीं हो रहा है। और Competition Act 2002 उसी इंटेंशन से आया था। ये बोला कि हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कंपटीशन को प्रमोट करेंगे। I repeat, हम लोग कंपटीशन को क्या करेंगे? प्रमोट करेंगे। हम लोग मोनोपोली को प्रिवेंट करेंगे, यानी मोनोपोली को होने नहीं देंगे। फिर we will protect interest of consumers. We will protect what? Protect interest of consumers, यानी हम लोग कंज्यूमर्स के फायदे को प्रोटेक्ट करेंगे। बट बेटा याद रखना, Competition Act 2002 कंज्यूमर्स के फायदे को मैक्रो लेवल पर कंट्रोल करता है, मैक्रो लेवल पर बचाता है। यस, कंज्यूमर इंटरेस्ट को बचाता है मैक्रो लेवल पे। माइक्रो लेवल पे बचाने के लिए कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 है and sale of goods act 1930 है।
अगर मुझे कंज्यूमर्स को बड़े लेवल पर बचाना है, है ना, जैसे अभी यहाँ पर मैंने अभी आपको सीमेंट कार्टेल का एग्जांपल दिया ना, सीमेंट कार्टेल का एग्जांपल दिया, ये 13 सीमेंट कंपनीज नाटक कर रही थी, तो इन पर जब पेनल्टी लगाई गई तो इन पर पेनल्टी लगाने से किसी एक दो जन का भला हुआ या ऑल ओवर इंडिया लोगों का भला हुआ? ऑल ओवर इंडिया लोगों का भला हुआ। तो यहाँ पर भी क्या बोला है कि हम इंटरेस्ट ऑफ कंज्यूमर्स को तो प्रोटेक्ट करेंगे, but at macro level, but at macro level. Sir आप बोल रहे हो कि कंज्यूमर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है, कंज्यूमर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है, बट कंज्यूमर के इंटरेस्ट को कैसे प्रोटेक्ट करना है सर, ये तो बताओ, कौन करेगा, कौन सी अथॉरिटी होगी करने के लिए? तो कंज्यूमर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए जो अथॉरिटी होगी उस अथॉरिटी का नाम है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। क्या बोला जाता है? सीसीआई, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। जिसका हेडक्वार्टर कहां है बेटा? न्यू दिल्ली में है। अब आ जाओ चैप्टर के बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। अभी चैप्टर के बारे में ध्यान देना, मैं क्या बता रहा हूं आपको कि Competition Act क्या बोलता है, मोनोपोली नहीं होना चाहिए, कंपटीशन होना चाहिए, क्योंकि जितना ज्यादा कंपटीशन होगा कंज्यूमर्स के लिए उतना अच्छा होगा, कंट्री के इकोनॉमी के लिए उतना अच्छा होगा। ठीक है, अब यहां पर कुछ इंट्रोडक्शन दिया है, कुछ इंट्रोडक्शन दिया है। बेटा जब भी आप कुछ लॉ पढ़ोगे ना, कोई लॉ पढ़ोगे, जैसे अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट पढ़ रहा हूं तो definition of contract is given under section 2 clause H. अगर मैं कंपनीज एक्ट पढ़ रहा हूं तो कंपनी का definition is given under section 2 clause 20। But when I am reading Competition Act 2002, तो यार देखो हम बच्चे, ठीक है, हम क्या है भाई, हम बच्चे, हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं Competition Act, ठीक है। अब जब हम गए, ठीक है, हम लोग है ना यहां पर स्टूडेंट्स, ठीक है, हम लोग गए, हम लोग ने Competition Act को पूछा, हम लोग ने Competition Act 2002 को पूछा, हमने पूछा एक Competition Act, Competition Act सुनना, ये कंपटीशन का डेफिनेशन कौन से सेक्शन में है बताना प्लीज, या कंपटीशन का डेफिनेशन क्या है प्लीज बताना। तो Competition Act बोलता है कि हम लोग ने कंपटीशन को डिफाइन नहीं किया, we have not defined what is competition. Yes people, Competition Act 2002 में कंपटीशन का डेफिनेशन नहीं दिया गया है, लेकिन अगर एग्जाम में एग्जामिनर आपको पूछ ले that what is competition, तो अपने पास कुछ आंसर तो होना चाहिए लिखने के लिए। तो यहां पर कंपटीशन को क्या डिफाइन किया गया है, competition in the market means sellers striving independently for buyers patronage. यानी सेलर्स लड़ रहे एक दूसरे से यार, सेलर्स एक दूसरे से लड़ रहे, क्यों लड़ रहे? For getting buyers patronage. Patronage मतलब बायर्स का सपोर्ट। अगर एक सेलर के पास बायर का सपोर्ट है, I repeat, अगर एक सेलर के पास क्या है, बायर का सपोर्ट है, तो definitely he will be successful, definitely he will be successful. आज देखना तुम रिलायंस जियो इतना सक्सेसफुल क्यों है, टाटा मोटर्स इतना सक्सेसफुल क्यों है, ये बड़ी-बड़ी कंपनीज इतनी सक्सेसफुल क्यों है? Because इनके पास बायर्स का सपोर्ट है, बायर्स का पेट्रोनेज है।
अब याद रखना ये इंडिया है, यहां पर बायर वही प्रोडक्ट बाय करता है जो उसको कम दाम में अच्छी चीजें मिलती है, और सेलर्स हमेशा ज्यादा से ज्यादा प्राइस चार्ज करना चाहे। तो ऐसे सिचुएशन में, ऐसे सिनेरियो में अपने को क्या करना है, कंपटीशन को बनाए रखना है। ये ऑब्जेक्टिव किसका है? Competition Act 2002 का। जब दो सेलर आपस में लड़ रहे हैं या फिर तीन सेलर या चार सेलर, यानी मेनी सेलर्स, यानी मार्केट में कंपटीशन है, and whenever they are fighting with each other, that means they are killing themselves, they are killing themselves. That is why it is said that competition kills competition. Competition kills competition. जैसे कि अगर मैं एग्जांपल ले लूं तो आपका पता होगा कि रिलायंस जियो आने के पहले काफी सारी टेलीकॉम कंपनीज थी। जैसे अगर मैं नाम ले लूं, बीपीएल था, हच था, लूप था, डोकोमो था, आइडिया, वोडाफोन, एयरटेल, ये सब बहुत सारी कंपनीज थी। बट रिलायंस जियो आने के बाद बाकी सारी कॉम्पिटिटर्स तो चल बसे, अब सिर्फ तीन ही कॉम्पिटिटर है ओवरऑल टेलीकॉम इंडस्ट्री में। एक अपना जियो है जो मार्केट लीडर बना बैठा है, एक एयरटेल है और एक वोडाफोन आइडिया है। वोडाफोन आइडिया को लगा कि हम मर्ज होके जियो को हरा देंगे, हमारा नेटवर्क अच्छा हो जाएगा। मर्ज होने के बाद जितना नेटवर्क आता था वो भी बंद हो गया, ठीक है। अब यहां पर कोई आपसे पूछ ले, अगर कोई आपसे पूछ ले कि यार सर Competition Act का ऑब्जेक्टिव क्या है, सर हमको एग्जामिनर ने तीन मार्क्स के लिए पूछ लिया कि भाई बताओ Competition Act का ऑब्जेक्टिव क्या है, Competition Act क्यों आया, टाइम पास करने आया था ये? The answer is no. तो अगर कोई आपको पूछे तो आपको क्या बोलना है कि Competition Act का सबसे पहला ऑब्जेक्टिव था हम सीसीआई बनाएंगे। क्या बनाएंगे बेटा? हम सीसीआई बनाएंगे, यानी हम लोग बनाएंगे कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। अब ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया क्या करेगा? हाइड एंड सीक खेलेगा आप लोगों के साथ? The answer is no. Competition Commission of India investigation करेगा, इंक्वायरी करेगा, पेनल्टी लगाएगा, आपका तबला बजाएगा अगर आप लोग ने मोनोपोली क्रिएट करने की कोशिश की तो। फिर हम लोग क्या करेंगे, मोनोपोली को प्रिवेंट करेंगे and we will promote competition in the market. Yes people, what we will do, we will prevent monopoly and promote what? Competition. Next is to protect the freedom of trade for the participating individuals and entities in the market. अगर मैं आपसे बात करूं, there is something called as article 19(1)(g of Constitution of India, जो बोलता है कि हर एक इंसान को इंडिया में फ्रीडम है बिजनेस करने का, ट्रेड करने का। तो अगर आपसे कोई भी ये फ्रीडम छीन रहा है बिजनेस करने का या ट्रेड करने का, तो यहां पर Competition Act उसको भी रोकेगा। And next is to protect the interest of the consumers.
बेटा to protect the interest of the consumers at micro level और at macro level, but obvious at macro level, at macro level, ठीक है। So these are the objectives of what Competition Act 2002। अब क्योंकि ये रिवीजन लेक्चर है तो ये देखो यहां पर है ना बहुत सारे डेफिनेशंस है, बट मैं आपको वही डेफिनेशंस कराऊंगा जो काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है। अब जैसे कि एक डेफिनेशन होता है कार्टेल का। कार्टेल मतलब क्या होता है? Cartel includes an association. Cartel includes an what? Association. यानी हम लोग क्या करेंगे बेटा, हम लोग अपना एसोसिएशन बनाएंगे एंड वो एसोसिएशन किसका हो सकता है? या तो प्रोड्यूसर्स का हो सकता है, या तो सेलर्स का हो सकता है, या तो डिस्ट्रीब्यूटर्स का हो सकता है, या तो ट्रेडर्स का हो सकता है, समझ रहे हो? अच्छा, उससे होगा क्या? या तो सर्विस प्रोवाइडर का हो सकता है, और उससे होगा क्या? उससे होगा क्या? वो लोग कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, दे विल कंट्रोल और they will attempt to control the production, distribution, sale और प्राइस और, और द ट्रेड इन गुड्स और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। यानी सर जब, जब प्रोड्यूसर्स या तो सेलर्स या तो डिस्ट्रीब्यूटर्स या तो सर्विस प्रोवाइडर्स, ये लोग अगर साथ मिलकर मोनोपोली क्रिएट करने का कोशिश करते हैं, they try to control the price, they try to control the production, they try to control the sale, तो उस केस में उसको क्या बुलाया जाता है? कार्टेल बुलाया जाता है। जैसे मैंने आपको सीमेंट इंडस्ट्री का एग्जांपल दिया, 13 सीमेंट कंपनी साथ में आई थी बेटा, है ना, 13 सीमेंट कंपनीज क्या हो गई थी, साथ में आई थी। और ये लोग ने क्या करने की कोशिश किया था? पहले तो ये बताओ सीमेंट कंपनीज कौन है? प्रोड्यूसर्स। इन लोगों ने एसोसिएशन बनाया और एसोसिएशन बना के ये लोग ने क्या कंट्रोल करने की कोशिश किया? They try to control the price और सेल ऑफ द प्रोडक्ट। तो वो लोग ने क्या कर लिया बेटा, वो लोग ने कार्टेल बना लिया है। अगर मैं आपको और एक एग्जांपल दूं, अगर मैं आपको और एक एग्जांपल दूं तो समझना बात को, ठीक है। कार्टेल का एग्जांपल दे रहा हूं, कार्टेल का एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है। और एक एग्जांपल दे रहा हूं बेटा, वो किसका है? कार्टेल का ही एग्जांपल है। एग्जामिनर तुमको सीधा पूछ लेगा कि बताओ भाई कार्टेल क्या है, तो उस केस में आपको पता होना चाहिए कि कार्टेल क्या है। अब कार्टेल में एक एग्जांपल ये case law, practical case law हुआ था। ये जो मैं चीजें बता रहा हूं ना आपको, ये आपको सीसीआई के वेबसाइट पर मिल जाएगी। ये मैं अपने मन से बनाकर नहीं बता रहा हूं, ये एक्चुअल में प्रैक्टिकल केस लॉ हुआ था, इतनी पेनल्टी लगी गई थी एक्चुअल में, ठीक है। अब क्या हुआ था पता है क्या? मोटर कार्स की कंपनियां, कंपनीज थी मोटर कार्स की, जैसे आपका टाटा मोटर्स हो गया, आपकी मारुति सुजुकी हो गई, ठीक है। ये लोग सब क्या आते हैं? टाटा मोटर्स इसमें लीडर था, लीडर। जैसे अभी देखो, अगर हम लोग टाटा के बारे में सोचते तो अपने को क्या लगता है कि Tata is very ethical company, ठीक है। बट हाँ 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 करते, सब झोल करते, ठीक है। तो टाटा मोटर्स था, मारुति सुजुकी था, ठीक है, और भी बहुत सारी मोटर कार्स की कंपनीज थी। अब देखो, अगर मेरी गाड़ी खराब हो गई है, अगर मेरी गाड़ी खराब हो गई है तो उसको बनाने के दो ऑप्शन होते हैं, है ना। अगर मेरी गाड़ी खराब हो गई है तो उसके बनाने के दो ऑप्शन होते हैं बेटा। एक ऑप्शन होगा आप लोग सर्विस सेंटर चले जाओ। जैसे अगर मेरी कार टाटा इंडिका है तो मैं सर्विस कराने कहां चले जाऊंगा, टाटा के सर्विस सेंटर में। या तो दूसरा ऑप्शन है मैं अपने लोकल गैराज में बना लूं, यहां पर मेरे यहां पर जो लोकल गैराज होगा वहां बना लूं। बट द प्रॉब्लम इज, अगर मैं शोरूम में जाऊंगा ना, शोरूम में यानी सर्विस सेंटर में जाऊंगा, तो वो लोग बहुत बड़ा बिल बना देते यार, बहुत बड़ा बिल बना देते, इतना बड़ा बिल कि मुझे खुद उधर गिरवी बैठना पड़ता है। लेकिन अगर मैं सेकंड ऑप्शन चूज करूं गैराज में जाने के लिए, तो बिल तो छोटा बनेगा लेकिन पार्ट्स भी डुप्लीकेट होगा। बिल तो छोटा बनेगा लेकिन पार्ट्स भी क्या होगा बेटा, डुप्लीकेट होगा। तो ऐसे सिचुएशन में करे क्या, तो मैंने दिमाग लगाया, मैंने सोचा कि क्यों ना मैं पार्ट्स, ये जो पार्ट्स वगैरह ना, वो सर्विस सेंटर से लेके आ जाऊं ओरिजिनल वाले, और फिटिंग कहां से करवा लूं, फिटिंग करवा लेता हूं अपने लोकल गैराज वाले से। तो अच्छा आइडिया है। तो जब मैं टाटा मोटर्स के पास पहुंचा, मैं इनको बोला कि मुझे आपके ओरिजिनल पार्ट्स चाहिए, मुझे आपके क्या चाहिए बेटा, ओरिजिनल पार्ट्स चाहिए, प्लीज दे दो, मुझे उसको फिटिंग करवाना है। तो टाटा मोटर्स ने क्या बोला पता है क्या, हम तुमको ओरिजिनल पार्ट तभी ही देंगे जब आप फिटिंग हमारे पास से करवाओगे। सेम मारुति सुजुकी भी यही बोलता था, बाकी सारे मोटर कार्स की कंपनी भी यही बोलती थी कि if you want original parts then you will have to bring your car to us, we will fit that original part and we will charge for it. तो यार गुस्सा आया लोगों को, तो लोगों ने वापस केस ठोक दिया मोटर कार कंपनीज में। केस किसके पास जाएगा, बट ऑब्वियस सीसीआई। सीसीआई का फुल फॉर्म क्या था, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। तो केस सीसीआई के पास गया, सीसीआई ने क्या किया, सीसीआई ने अगेन इंक्वायरी बिठाई, देखा सब लोग सही बोल रहे, और इन पर पेनल्टी लगा दी गई 2600 करोड़ की, जिसमें से सबसे ज्यादा पेनल्टी अकेला टाटा मोटर्स पे ही लगा था, सबसे ज्यादा पेनल्टी अकेला टाटा मोटर्स पे लगा था। तो यस, यहां पर भी क्या किया है, यहां पर भी सर्विस प्रोवाइडर्स या फिर ट्रेडर्स या फिर मैन्युफैक्चरर्स ने कंट्रोल करने की कोशिश की है सेल, डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोडक्शन या प्राइस। तो इससे क्या हो जाएगा बेटा, कार्टेल हो जाएगा। अब कार्टेल है ना, कार्टेल तीन टाइप के होते हैं, कार्टेल ना तीन टाइप के होते हैं। एक होता है इंटरनेशनल कार्टेल। अब इंटरनेशनल कार्टेल ये बिटवीन टू और मोर कंट्रीज के बीच में होगा। फिर एक होता है इंपोर्ट कार्टेल, यानी इंपोर्टर्स ने अपना एसोसिएशन बना लिया है कि हमारे अलावा कोई आएगा ही नहीं इंपोर्ट करने के लिए, तो वो इंपोर्ट कार्टेल हो जाएगा। फिर एक होता है एक्सपोर्ट कार्टेल, यानी हमारे अलावा कोई एक्सपोर्ट भी नहीं करेगा, तो ये भी क्या हो जाता है, एक्सपोर्ट कार्टेल हो जाता है। ठीक है, अब कार्टेल का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, तो बहुत सिंपल है। कार्टेल का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, to raise price above competitive level. ये सीमेंट इंडस्ट्रीज क्या कर रही थी, ये लोग प्राइस रेज कर रहे थे कंटिन्यूअस लेवल पे।
ये मोटर कार की कंपनियां क्या, कंपनियां क्या कर रही थी? ये लोग भी जानबूझकर प्राइस इंक्रीज करने का कोशिश कर रहे थे, ठीक है। फिर यहां पर कार्टेलाइजेशन से क्या होता है? ज्यादा प्राइसेस, यानी कंज्यूमर्स को ज्यादा प्राइस पे करना पड़ता है प्रोडक्ट के लिए, या फिर क्वालिटी पुअर हो जाती है एकदम, प्रोडक्ट की क्वालिटी पुअर हो जाती है, या फिर उनके पास कोई भी चॉइस नहीं रहता गुड्स एंड सर्विसेज के लिए। यानी जब सीमेंट इंडस्ट्रीज का बात आया तो हम कहां जाते हैं यार सीमेंट खरीदने? हाँ, कहां जाते हैं हम सीमेंट खरीदने? हर जगह उतना महंगा ही तो मिल रहा है। अच्छा, लेकिन कार्टेलाइजेशन के लिए कौन सी कंडीशन जरूरी है? तो यहां पर होता है high concentration, few competitors. High concentration मतलब हम सब मार्केट लीडर है। जैसे सीमेंट इंडस्ट्रीज के केस में सारे मार्केट लीडर्स थे जो सीमेंट इंडस्ट्री में, वो लोग ने आके अपना कार्टेलाइजेशन कर दिया था, और कॉम्पिटिटर्स बहुत थोड़े थे उनके, वो लोग ही थे जो थे वो 13 कंपनीज ही थी। फिर high entry and exit barriers, मतलब हम कार्टेल बना लेते हैं और हम किसी को अंदर आने नहीं दे रहे, ना हम किसी को बाहर जाने दे रहे। या फिर होमोजेनिटी ऑफ प्रोडक्ट्स, यानी हम जो प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं वो सिमिलर है, सेम प्रोडक्ट्स है। या फिर similar production cost, similar production cost, यानी उनका भी कॉस्ट सेम, मेरा भी कॉस्ट सेम। भाई ऐसे कैसे कर सकते हो आप? हर एक मैन्युफैक्चरर का कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सेम कैसे हो सकता है? किसी ना किसी का ऊपर नीचे होगा, 19-20 होगा। फिर high dependence of the consumers on the product, यानी कंज्यूमर्स उस प्रोडक्ट पर हाईली डिपेंडेंट है जिनका इन्होंने कार्टेलाइजेशन किया है। अगर मैं एग्जांपल लूं, अगर मैं एग्जांपल लूं तो सीमेंट यार, सीमेंट तो सीमेंट तो सबको चाहिए ना यार, सीमेंट तो सबको चाहिए, छोटे शॉप से लेके बड़े-बड़े बिल्डर्स तक। तो वहां पर अगर आप लोग कार्टेलाइजेशन करोगे तो वो भी एक कंडीशन है कार्टेलाइजेशन की। And history of collusion, history of collusion मतलब जो 13 सीमेंट कंपनीज एक दूसरे के राइवल थे, आज उनमें प्यार बढ़ गया है, आज वो लोग खुद ही बिजनेस करना चाह रहे हैं, तो ये भी क्या हो जाएगा, एक कंडीशन है कार्टेलाइजेशन, ठीक है। फिर कंज्यूमर्स का डेफिनेशन है यहां पर। अब यहां पर कंज्यूमर का definition is same as consumer protection act, same as consumer protection act 2019। The only difference is यहां पर अगर आप लोग गुड्स को कमर्शियल पर्पस के लिए भी यूज करो तो भी आप कंज्यूमर हो। अगर आपने कमर्शियल पर्पस के लिए गुड्स को यूज किया तो भी आपको क्या बुलाया जाएगा, कंज्यूमर बुलाया जाएगा। अब कंज्यूमर या तो गुड्स खरीदेगा या तो सर्विस लेगा, ठीक है, बस यही सारी बातें बोली गई है। तो यहां पर ध्यान देना, कंज्यूमर का डेफिनेशन है काफी काम का। फिर आता है एंटरप्राइज। क्या आता है बेटा? एंटरप्राइज। अक्सर लोग मुझे ये पूछते हैं, अक्सर स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर कंपटीशन कौन क्रिएट कर सकता है? सर जी कंपटीशन कौन क्रिएट कर सकता है? तो बात समझना, कंपटीशन आप भी क्रिएट कर सकते हो, सॉरी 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 मोनोपोली कौन क्रिएट कर सकता है? तो मोनोपोली आप भी क्रिएट कर सकते हो, मोनोपोली मैं भी क्रिएट कर सकता हूँ, मोनोपोली पार्टनरशिप फर्म्स भी क्रिएट कर सकते हैं, मोनोपोली एलएलपी भी क्रिएट कर सकता है, मोनोपोली कंपनीज भी क्रिएट कर सकते हैं, मोनोपोली गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स भी क्रिएट कर सकते हैं। भाई समझ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? यानी मोनोपोली क्रिएट करने में ऐसा जरूरी नहीं है कि हमेशा मोनोपोली आपका ग-, ये बड़े-बड़े कंपनीज करे, छोटे-छोटे लोग भी मोनोपोली क्रिएट कर सकते हैं अगर वो लोग बड़े लेवल पे काम कर रहे हैं। तो यहां पर जब भी मैं आपको पूरा एक्ट सिखाऊंगा तो ये लोग ने Competition Act में कंपनी, पार्टनरशिप फर्म, एलएलपी ऐसा कुछ नहीं बोला है। ये लोग ने कौन सा वर्ड यूज किया है? ये लोग ने वर्ड यूज किया है एंटरप्राइज। वर्ड क्या यूज किया है? एंटरप्राइज। अब एंटरप्राइज में क्या आता है? एंटरप्राइज में पर्सन आता है या तो डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट आता है, जो कौन से एक्टिविटी में एंगेज्ड है, जो प्रोडक्शन करता है, I repeat, जो क्या करता है, प्रोडक्शन करता है, एक्विजिशन करता है, storage, supply, distribution, acquisition, control, article of goods, ये सारी चीजें करते हैं ये लोग। या फिर प्रोविजन ऑफ सर्विसेज, या फिर they are in the business of holding, underwriting और डीलिंग शेयर्स, डिबेंचर्स और अदर थिंग्स। तो अगर आप ये सारी एक्टिविटीज कर रहे हो तो आपको एंटरप्राइज बुलाया जाता है। बट अगर आप लोग ये तीन चार एक्टिविटी कर रहे हो जिसका नाम है atomic energy, currency, defence, space, जो भी गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है, I repeat, government का department dealing with A C D S, A C D S, A C D S क्या होता है? ए से आ जाएगा एटॉमिक एनर्जी, सी से आ जाएगा करेंसी, डी से आ जाएगा डिफेंस और एस से आ जाएगा स्पेस। तो ये सारी एक्टिविटीज के पास तो गवर्नमेंट का मोनोपोली है भाई, ये सारी एक्टिविटीज के लिए गवर्नमेंट का मोनोपोली है। कल को मैं पहुंच जाऊं बॉर्डर पे, मैं बोलूं गवर्नमेंट को कि आपका डिफेंस का इक्विपमेंट बराबर नहीं है, लाओ मैं बना के देता हूं। हाँ, आपको आता नहीं है गन बनाने के लिए, आपको आता नहीं है राफेल बनाने के लिए, मैं बना के बताता हूं आपको। The answer is no. ठीक है, तो ये सारे केस में मोनोपोली तो होना ही चाहिए ना गवर्नमेंट का। ठीक है, अब नेक्स्ट is ये पर्सन वगैरह क्या होता है, एकदम सिंपल है, ये तो सेम एज टैक्स ही ऑलमोस्ट सेम एज टैक्स, लेकिन मैं फिर भी बता देता हूं। यहां पर पर्सन मतलब individual, H U F, company, firm, AOP यानी एसोसिएशन ऑफ पर्सन, या तो corporation establish under central state act. जैसे कॉर्पोरेशन क्या हो सकता है, बीएमसी है, बीएमसी बॉम्बे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, या फिर, या फिर आपका एलआईसी है, लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, जीआईसी है, जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। ठीक है, फिर body corporate incorporated by और under law of a foreign country, यानी फॉरेन कंपनी की बात हो रही है। फिर cooperative society, local authority and artificial juridical person. In short ये लोग ने पर्सन के डेफिनेशन में किसी को भी नहीं छोड़ा है, किसी को भी नहीं मतलब किसी को भी नहीं छोड़ा है। ठीक है, अब यहां पर मैं अब तक आपको सिर्फ डेफिनेशन ही बता रहा हूं, ये सारे डेफिनेशन है, हर, हर एक डेफिनेशन काम का नहीं है। वो लोग एग्जाम में तुमको जल्दी डेफिनेशन पूछते नहीं है, बट आपको सारी डेफिनेशन रीड करनी है। अब मैं मुद्दे के बात पर आता हूं, अब मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात पर आ रहा हूं, ठीक है, ध्यान देना। यहां पर यहां से जो टॉपिक्स है वो काफी इंपॉर्टेंट चलने वाले हैं आगे, ठीक है। यहां से हम लोग गियर डालने वाले हैं और चैप्टर का फ्लो पकड़ने वाले हैं। ध्यान देना, बने रहना, सब कुछ समझ आएगा तुमको, ठीक है। देखो क्या लिखा है पहले मालूम है क्या, ये Competition Act है ना, Competition Act, ठीक है, ये तो अभी आया आपका Competition Act 2002। ये कब आया बेटा? 2002 में आया। Competition Act 2002 के आने के पहले एक एक्ट हुआ करता था एमआरटीपी एक्ट 1969। यस पीपल, वो एक्ट हुआ करता था एमआरटीपी एक्ट 1969। अब एमआरटीपी एक्ट क्या है? तो वो है monopolistic and restrictive trade practices act 1969। यानी वो भी लॉ क्या बोलता था कि आप मोनोपोली मत करो, मोनोपोली मत करो, प्लीज मोनोपोली मत करो, प्लीज मोनोपोली मत करो। यानी ये क्या करता था कि मोनोपोली मत करो बेटा, मोनोपोली करने से मना करता था आपको, आपको मोनोपोली क्रिएट करने से मना करता था। लेकिन मोनोपोली मत करो ये बोलते बोलते कंपटीशन को कैसे एनकरेज करना है वो ये भूल गया था। मोनोपोली, मैं दिन भर बोलता हूं मोनोपोली मत करो, मोनोपोली मत करो, मोनोपोली मत करो, तो ये बोलते बोलते मैं ये बोलना तो भूल ही गया कि आपको कंपटीशन को एनकरेज करना है, आपको कंपटीशन लेके आना है मार्केट में, ये तो मैंने बोला ही नहीं। तो यहां पर Competition Act क्या बोलता है, आप लोग कंपटीशन करो भाई, आप लोग क्या करो, आप लोग कंपटीशन करो, मोनोपोली अपने आप खत्म हो जाएगा। आप लोग कंपटीशन करो, मोनोपोली क्या हो जाएगा बेटा, अपने आप खत्म हो जाएगा, ठीक है। अब एमआरटीपी देखो, समझो बात को, जब भी एक पुराने लॉ की जगह एक नया लॉ आता है तो उसका कोई ना कोई रीजन होता है, ठीक है। I repeat, जब भी कोई एक पुराने लॉ के बदले एक नया लॉ आ रहा है तो उसका कोई ना कोई डेफिनेटली रीजन होगा कि क्यों नया लॉ आ रहा है, ठीक है। अब 1991 में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन आया। उसके बाद से इकोनॉमी अपना बहुत चेंज हो गया, अपना इकोनॉमी क्लोज्ड इकोनॉमी से ओपन इकोनॉमी हो गया। हम चाहते थे कि बहुत सारे सेलर्स आए इंडियन मार्केट में, इंडिया के या फॉरेन के, बिजनेस किया जाए, इकोनॉमी को ओपन की जाए, जीडीपी को बढ़ाया जाए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो यहां पर, यहां पर एमआरटीपी एक्ट है ना पुराना हो गया था, ये नए अमेंडमेंट्स को, मॉडर्न बिजनेस एरिया को संभाल नहीं पा रहा था। इसके लिए एमआरटीपी एक्ट को हटा दिया गया और Competition Act 2002 को ला दिया गया। अब एग्जामिनर आपको क्या पूछेगा, examiner will ask you that how Competition Act 2002 is better, is better than MRTP Act 1969। हाँ, सीधा पूछ लेगा कि बताओ भाई Competition Act 2002 ये एमआरटीपी एक्ट 1969 से अच्छा क्यों है? तो आपको वो पता होना चाहिए, और पता कैसे होगा, तो इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा difference between MRTP and Competition Act, है ना। इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा difference between MRTP and Competition Act. ये सब तो है ही, लेकिन मैंने यहां पर ना एक अलग से टेबल बना के रखा है कि जब भी आप एग्जाम में जाओगे तो आप ये टेबल पढ़ के जाना, मजा आ जाएगा। मजा मतलब आपको पूरा 4 मार्क्स मिल जाएगा अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है तो, ठीक है। देखो क्या लिखा है अभी, ध्यान देना।
यहां पर लिखा है एमआरटीपी एक्ट और Competition Act क्या बात करता है। तो MRTP Act is the first competition law जो इंडिया में बनाया गया था, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाता था relating to unfair trade practices, यानी आप गलत काम मत करो, इसका रूल्स एंड रेगुलेशंस कौन बनाता था बेटा? एमआरटीपी एक्ट बनाता था। अब Competition Act is implemented to promote and keep up the competition in the economy. ये बोलता था आप अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस मत करो, आप मोनोपोली मत करो। Competition Act बोलता है तुम कंपटीशन करो, मोनोपोली अपने आप हट जाएगा। ये नेचर क्या था इसका? रिफॉर्मेटरी। रिफॉर्मेटरी मतलब ये आपको बताता था, इंफॉर्मेशन देता था कि यार प्लीज प्लीज मोनोपोली मत करो, प्लीज मोनोपोली मत करो। बेटा इंडिया है, इंडिया, हाँ बोलेगा तो मान लेगा तुम, द आंसर इज नो, ठीक है। तो यहां पर क्या बोला जाता था कि आप मोनोपोली मत करो, लेकिन Competition Act पनिश करता है आपको। अगर आप मोनोपोली करोगे तो क्या करेगा आपको? पनिश करेगा। देखा ना कितना बड़ा पेनल्टी लगा दिया, 6000 करोड़, 2600 करोड़। अरे इनफैक्ट ये लोगों ने तो बीसीसीआई पर भी 50 करोड़ का पेनल्टी लगा दिया था यार, ये लोग किसी को नहीं छोड़ते, ठीक है। फिर डोमिनेंस क्या होता है? डोमिनेंस क्या होता है ध्यान देना, आगे आएगा आपको सेक्शन 4 में, आपको सेक्शन 4 में आएगा डोमिनेंस, ठीक है। डोमिनेंस मतलब आप अपने मार्केट लीडर हो, आप अपने इंडस्ट्री में मार्केट लीडर हो। अब देखो किसको लीडर बनना नहीं पसंद। अगर मैं मेरे इंडस्ट्री में हूं तो मुझे तो मेरे इंडस्ट्री में लीडर ही बनना है ना, मुझे तो मेरे इंडस्ट्री में लीडर ही बनना है। तो एमआरटीपी एक्ट बोलता था आप लीडर नहीं बन सकते, आप लीडर नहीं बन सकते। लेकिन Competition Act बोलता है कि आप लीडर बन सकते हो, बट आप अपने पोजीशन का गलत फायदा मत उठाओ। यस पीपल, आप लीडर बन सकते हो लेकिन आप अपने पोजीशन का गलत फायदा मत उठाना बेटा, ठीक है। अब डोमिनेंस कैसे पता किया जाता था? फर्म के साइज से। यानी पहले बोला जाता था कि अगर आप बहुत बड़े हो, अगर आप बहुत बड़े हो तो आप डोमिनेंट हो, बट ऐसा हर बार नहीं होता, कभी-कभी छोटा पैकेट बड़ा धमाका भी होता है। तो आजकल हम लोग कैसे डोमिनेंस को मेजर करते हैं? फर्म के स्ट्रक्चर्स, ठीक है। फिर ये कंज्यूमर्स के इंटरेस्ट पर फोकस करता था, ये कंज्यूमर नहीं, ये पूरे पब्लिक के इंटरेस्ट पर फोकस करता है, मैक्रो लेवल पर, बड़े लेवल पर। फिर पेनल्टी यहां पर नहीं थी ऑफेंस के लिए, बट Competition Act में आओ तुम, सिर्फ आने का रास्ता, जाने का रास्ता तो है ही नहीं। अगर जाओगे तो फिर हैवी पेनल्टीज के साथ जाओगे। अच्छा, यहां पर ऑब्जेक्टिव क्या था? To control monopoly. Yes people, objective क्या था? टू कंट्रोल मोनोपोली, कि बोलते थे मोनोपोली नहीं होना चाहिए। लेकिन यहां पर ऑब्जेक्टिव क्या है? Promote competition. अगर कंपटीशन को प्रमोट किया तो अपने आप क्या हो जाएगा? अपने आप मोनोपोली खत्म हो जाएगा। स्मार्ट, ठीक है। फिर यहां पर अग्रीमेंट क्या था? देखो अग्रीमेंट यहां पर रजिस्टर्ड होना पड़ता था। जैसे अगर आप हम कार्टेल बना रहे, आप और हमने कार्टेल बनाया तो हमारे बीच में एक रजिस्टर्ड एग्रीमेंट चाहिए था, तो ही ऐसा प्रूव होता था कि आप लोग ने क्या किया है, अग्रीमेंट किया है। अब आज के तारीख में तो अग्रीमेंट चाहे रजिस्टर्ड हो या ना हो, राइटिंग में हो या ओरल में हो, फर्क पड़ता नहीं है।
Next is appointment of chairman. CCI का चेयरमैन है ना, अभी एक कमेटी अपॉइंट करती है, पहले सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करता था। ये डिस्टिंग्विशन है जो लास्ट वाला पॉइंट, ये लास्ट वाला और ये वाला, ये आपको नीचे क्लियर हो जाएगा जब मैं मेन चैप्टर चालू करूंगा तो। तो yes, examiner may ask you that what is difference between MRTP Act and what is difference between Competition Act. तो आपको ये पता होना चाहिए कि एमआरटीपी एक्ट थोड़ा बुढ़ा हो गया था, है ना, थोड़ा कम स्ट्रिक्ट था, कोई भाव नहीं देता था। जैसे एमआरटीपी एक्ट आता था, बोलता था प्लीज प्लीज मोनोपोली मत करो, मोनोपोली मत करो। इंडियंस बोलते थे हाँ हाँ मोनोपोली नहीं करेंगे। जैसे एमआरटीपी एक्ट बोल के चला गया तो ये लोग मोनोपोली क्रिएट करना चालू कर देते थे। बट Competition Act अगर आएगा आपको तो आपको प्लीज प्लीज बोलेगा, हाँ, द आंसर इज नो। अगर आप मोनोपोली क्रिएट कर रहे हो तो आपका कॉलर पकड़ा जाएगा, आपको उठा के सीधा बाहर फेंक दिया जाएगा, वो भी ऐसा वैसा बाहर नहीं, हैवी पेनल्टी लगा के। ठीक है, आओ आगे। Now I am talking about the base of the Competition Act. The base of the Competition Act 2002. अगर ये सेक्शन 3, सेक्शन 4 और सेक्शन 5 नहीं है तो Competition Act नहीं है। Yes, these three sections are most important sections under Competition Act 2002. ध्यान से समझना, ये मेरा बहुत टाइम लेगा डिस्कशन के लिए, तो आपको इसको एकदम ध्यान से समझना है कि ये बोलना क्या चाहता है। ये these three sections are basically pillars of Competition Act. Yes people, these three sections are what? Pillars of Competition Act. Section 3 which talks about prohibition of anti-competitive agreement. Section 4 which talks about prohibition of abuse of dominant position. And section 5 which talks about regulation of combination. अगर ये तीन सेक्शन पढ़ लिया ना तो समझ लेना आपका Competition Act हो चुका। यस पीपल, अगर ये तीन सेक्शन पढ़ लिया तो समझ लेना आपका Competition Act क्या हो चुका है, ऑलमोस्ट हो चुका है। फिर इसके बाद जो भी हो पूरा प्रोसीजर ही है। ठीक है, आओ यहां पर सी, मैं ये तीन के बारे में इन डिटेल डिस्कस करने वाला हूं कि क्योंकि बच्चों को इसमें डाउट होता है। बाकी वो सीसीआई में चेयरमैन होता है, मेंबर्स होते हैं, बच्चों को उसमें बिल्कुल भी डाउट नहीं होता। जो भी डाउट होता है बच्चों को वो सिर्फ और सिर्फ यहां होता है। तो आप लोग यहां पर फोकस करना, ये तीन सेक्शन समझ लेना, फिर एक दो सेक्शन और इंपॉर्टेंट है वो मैं कवर करवा दूंगा, तो अल्टीमेटली आपका पूरा Competition Act revise हो जाएगा। ठीक है, अब यहां पर देखना, ध्यान देना, गौर फरमाइएगा, क्या लिखा है, prohibition of anti competitive agreement, prohibition of abuse of dominant position and regulation of combination. क्या लिखा है, रेगुलेशन ऑफ कॉम्बिनेशन। यानी सेक्शन 3 सेक्शन 4 में वर्ड्स यूज किए हैं प्रोहिबिशन, एंड सेक्शन 5 में वर्ड्स क्या यूज किया है, रेगुलेशन। आई रिपीट, सेक्शन 3 में वर्ड क्या यूज किया है, प्रोहिबिशन, सेक्शन 4 में वर्ड क्या यूज किया है, प्रोहिबिशन, एंड सेक्शन 5 में वर्ड यूज किया है, रेगुलेशन। अब क्या बोला गया है पता है क्या, एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट। क्या बोला बेटा, एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट बोला है।
यानी आप ऐसा अग्रीमेंट नहीं कर सकते जिससे मार्केट में कंपटीशन खत्म हो जाए। आप कोई ऐसा अग्रीमेंट नहीं कर सकते जिससे मार्केट में क्या हो जाए बेटा, कंपटीशन खत्म हो जाए। और अगर आप कोई ऐसा अग्रीमेंट करते हो तो उस पर प्रोहिबिशन है, उस पर क्या है, प्रोहिबिशन। हम आपको बिल्कुल भी अलाउ नहीं करेंगे। या फिर आप लोग अपने डोमिनेंट पोजीशन का गलत फायदा उठाते हो, अब्यूज कर रहे हो, आप अपने डोमिनेंट पोजीशन का गलत फायदा उठा रहे हो, अब्यूज कर रहे हो, तो वो भी प्रोहिबिटेड है, वो भी अलाउ नहीं किया जाएगा। अब ये कॉम्बिनेशन क्या होता है? कॉम्बिनेशन मतलब मर्जर, अमालगमेशन, टेक ओवर, ठीक है, ये क्या होता है, ये आपका कॉम्बिनेशन होता है। अब मर्जर अमालगमेशन होना बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम उसको रेगुलेट करेंगे। यानी मर्जर अमालगमेशन को रोका नहीं गया है, हम क्या करेंगे इसको रेगुलेट। अभी क्या चीज कैसे कर रहे हैं डिस्कस करते हैं, आ जाओ, ठीक है। अब सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं सेक्शन 3 का। सबसे पहले मैं क्या बात कर रहा हूं, सेक्शन 3 का। याद रखना मैंने क्या बोला, तीन सेक्शन इस चैप्टर के बेस है, section number 3, section number 4 and section number 5। I repeat, section number 3, section number 4, section number 5। Section 3 talks about prohibition of anti-competitive agreements. Section 4 talks about prohibition of abuse of dominant position, and section 5 talks about regulation of combination. ठीक है, तो अपने को ये तीनों चीज पर क्या करना है, एकदम फोकस रखना है, एकदम ध्यान रखना है। ठीक है, उसमें से मैं आपका सबसे पहला एक सेक्शन सिखाने जा रहा हूं जिसका नाम है anti competitive agreements given under section 3। Anti competitive agreements given under section 3। ध्यान देना अभी। सपोज यहां पर एक सेलर है, यहां पर दूसरा सेलर है और यहां पर तीन सेलर है। मैं टेलीकॉम इंडस्ट्री का एग्जांपल ले लेता हूं, ठीक है, ठीक है। ये क्या है, ये है वोडा आइडिया, इनका मर्जर हुआ ना, ठीक है। फिर ये है रिलायंस जियो और ये है वो बॉबकट वाली लड़की आती है ना, हम्म, एयरटेल, ठीक है। अब ये लोग ने क्या किया पता है क्या, ये लोग ने आपस में अग्रीमेंट कर लिया। ये लोग ने क्या किया, आपस में अग्रीमेंट कर लिया और ये लोग ने बोला that we three will charge same price, we three will charge same price. हम लोग सर्विस भी सेम देंगे, सर्विस भी क्या करेंगे, सेम देंगे। हम लोग कंज्यूमर्स को ऑप्शन ही नहीं देंगे, हम लोग कंज्यूमर्स को ऑप्शन ही नहीं देंगे। In short we will create monopoly. तीनों आए, बोले देखो यार आपस में क्यों झगड़ा करना, लास्ट में मार्केट में तो हम तीन ही जने ना, लास्ट में बेटा मार्केट में तो हम तीन ही जने, तो आपस में झगड़ा करके क्या मतलब है। So what we can do is we will make an agreement. हम लोग तीनों क्या करेंगे, मोनोपोली क्रिएट करेंगे। तो इन्होंने जो ये अग्रीमेंट एंटर किया है, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने जो ये अग्रीमेंट एंटर किया है इसको बुलाया जाएगा एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट। क्या बुलाया जाएगा, एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट। यानी ये लोग कंपटीशन को खत्म करने का बात कर रहे हैं।
ये लोग है ना कंपटीशन खत्म करने का बात कर रहे हैं, ये चलेगा नहीं। Anti competitive agreements are void, anti competitive agreements are what, void. Now आपको पता है कि नहीं पता नहीं, लेकिन मैं बता देता हूं आपको, there are two types of anti competitive agreements. Yes people, there are two types of anti competitive agreement. Yes yes yes, two types of anti competitive agreement, ठीक है। एक होता है हॉरिजॉन्टल और एक होता है वर्टिकल। एक क्या होता है, हॉरिजॉन्टल एग्रीमेंट होता है, और एक क्या होता है, वर्टिकल एग्रीमेंट होता है। अब हॉरिजॉन्टल एग्रीमेंट मतलब सेम लेवल के प्लेयर्स पे होता है, और वर्टिकल एग्रीमेंट मतलब डिफरेंट लेवल्स के प्लेयर पे होता है, डिफरेंट लेवल्स के प्लेयर पे होता है। जैसे अगर मैं तुमको हॉरिजॉन्टल का एग्जांपल दूं, अगर मैं तुमको हॉरिजॉन्टल का एग्जांपल दूं तो ये एक हॉरिजॉन्टल एग्रीमेंट का एग्जांपल है। ये जो है वो एक हॉरिजॉन्टल अग्रीमेंट का एग्जांपल है, यस और नो। अब ये क्यों हॉरिजॉन्टल एग्रीमेंट का एग्जांपल है? बिकॉज यहां पर सेम लेवल का प्लेयर है ना। वोडाफोन आइडिया भी सर्विस प्रोवाइडर, मतलब प्रोड्यूस करता है, वो सर्विस बनाता है, देता है आपको। रिलायंस जियो भी सेम एंड एयरटेल भी सेम। तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हॉरिजॉन्टल एग्रीमेंट। ये क्या हो जाएगा? हॉरिजॉन्टल एग्रीमेंट हो जाएगा। फिर मैंने आपको सीमेंट कार्टेल का एग्जांपल दिया, सीमेंट कार्टेल का, तो वहां पर भी तो थर्टीन सीमेंट कंपनीज आई थी साथ में, है ना, वहां पर भी थर्टीन सीमेंट कंपनीज आई थी साथ में। ये भी क्या हो जाएगा बेटा? हॉरिजॉन्टल एग्रीमेंट का एग्जाम्पल हो जाएगा, है ना। ये भी क्या हो जाएगा? हॉरिजॉन्टल एग्रीमेंट का एग्जाम्पल हो जाएगा। अच्छा, वर्टिकल का एग्जाम्पल क्या हो सकता है, देखते हैं, ध्यान से देखते हैं, ठीक है, ध्यान से देखते हैं क्या है। अब वर्टिकल का एक एग्जाम्पल है, वर्टिकल का एग्जाम्पल है, मैं एक नाम ले रहा हूं, ध्यान देना, ठीक है। मैंने क्या किया है, आप लोग ने मैकडोनल्ड्स सुना, मैकडोनल्ड्स, मैकडोनल्ड्स सुना है, ठीक है। अब मैकडोनल्ड्स में जब भी आप जाओगे, आप कोई भी मैकडोनल्ड्स के फ्रेंचाइज में चले जाओ, क्या वहां पर आपको केएफसी का बर्गर मिलेगा? नहीं। क्या वहां पर आपको सबवे का मिलेगा? नहीं। क्या वहां पर आपको बर्गर किंग का बर्गर मिलेगा? The answer is no. यानी मैकडोनल्ड्स वाला जब अपनी फ्रेंचाइज देता है तो जो भी उसका फ्रेंचाइज को ले रहा है वो सिर्फ उसके ही प्रोडक्ट्स बेचेगा, वो सिर्फ उसके ही प्रोडक्ट्स बेचेगा। अभी देखो मैकडोनल्ड्स जो कंपनी है उसका फ्रेंचाइज लिया, उसका फ्रेंचाइज, अभी मैकडोनल्ड्स क्या है, मैकडोनल्ड्स इज ओनर, ठीक है। अब उससे फ्रेंचाइज लिया, फ्रेंचाइज किसने लिया? सपोज मैंने फ्रेंचाइज लिया उससे, अब मैं क्या बन जाऊंगा इनका, मैं इनका डिस्ट्रीब्यूटर बन जाऊंगा। मैं क्या बन जाऊंगा, इनका डिस्ट्रीब्यूटर बन जाऊंगा। और मैं क्या कर रहा हूं, बर्गर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूं, यस, मैं क्या कर रहा हूं बेटा, मैं बर्गर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूं। तो अब मेरे को बताओ, यहां पर जो भी मेरे पास आएगा प्रोडक्ट लेने के लिए, जो भी मेरे स्टोर में आएगा, जो मेरे फ्रेंचाइज में आएगा मैकडोनल्ड्स के, क्या उसको मैं मैकडोनल्ड्स के अलावा, मैकडोनल्ड्स के बर्गर के अलावा कोई और बर्गर दे सकता हूं क्या? क्या मैं उसको केएफसी का चिकन दे दूं? हाँ, क्या मैं उसको केएफसी का चिकन दे दूं? क्या मैं उसको सबवे दे दूं? The answer is no. मैं दूंगा तो कौन सा दूंगा भाई? ओनली मैकडोनल्ड्स। तो यहां पर तो एक ओनर अपने डिस्ट्रीब्यूटर को रेस्ट्रिक्ट कर रहा है ना कि किसी और के प्रोडक्ट में डील करने के लिए। तो ये क्या हो जाएगा? ये वर्टिकल लेवल पर हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा? ये वर्टिकल लेवल पे हो जाएगा और इसको बुलाया जाएगा वर्टिकल एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट, है ना। क्या बुलाया जाएगा इसको? Vertical anti competitive agreement. अब तुम्हारे सबके दिमाग में एक सवाल आया होगा, सबके दिमाग में एक सवाल आया होगा कि सर ये तो होता ही है, ये तो मार्केट में प्रैक्टिस चलता ही है। जैसे सर अगर हम जारा गए, हम जारा गए तो वहां पर जारा के ही कपड़े मिलेंगे। सर हम अगर नाइकी गए तो वहां पर नाइकी के शूज ही मिलेंगे, नाइकी के टी शर्ट्स ही मिलेंगे। तो ये तो होता ही है, ये तो नॉर्मल है। तो इसमें, तो इसमें आप अलग क्या बता रहे हो सर, इसमें आप अलग क्या बता रहे हो? तो इसमें मैं कुछ अलग नहीं बता रहा हूं, ध्यान देना, ये मार्केट में प्रैक्टिस चलता ही है, ये मार्केट में प्रैक्टिस चलता ही है, ठीक है। ये कोई गलत बात नहीं है, ये कोई गलत बात नहीं है। लेकिन अगर इससे, अगर इससे कंपटीशन पर, अगर इससे कंपटीशन पर क्या हो रहा है, कंपटीशन पर एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट हो रहा है। क्या बोला मैंने? कंपटीशन पर क्या हो रहा है? Appreciable adverse effect on competition. क्या बोल रहा है मैंने बोला? Appreciable adverse effect on competition हो रहा है तो ये नहीं चलेगा। अगर इससे appreciable adverse effect on competition हो रहा है तो ये बिल्कुल भी नहीं चलेगा। अब ये एप्रिशिएबल क्या होता है? एप्रिशिएबल मतलब लार्ज, बहुत ज्यादा, एडवर्स मतलब खराब, negative, negative impact on what? On competition. तो यार अगर आप कोई अग्रीमेंट कर रहे हो तो हम उसको डायरेक्टली रोकेंगे नहीं, हम उसको डायरेक्टली रोकेंगे नहीं। जैसे मैकडोनल्ड्स वाला अपने फ्रेंचाइज से एग्रीमेंट कर रहा है, जारा वाला अपने फ्रेंचाइज से एग्रीमेंट कर रहा है, नाइकी वाला अपने फ्रेंचाइज से एग्रीमेंट कर रहा है, तो हम इसको रोकेंगे नहीं, चलने दो इसको, चलने दो, चलने दो। बट अगर इससे कंपटीशन पर एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट हो रहा है, I repeat, अगर कंपटीशन पे एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट हो रहा है तो ये चलेगा नहीं, ये चलेगा नहीं। मतलब मैं बात क्या कर रहा हूं आपसे, अभी अभी मैंने क्या बोल दिया आपको, मैंने बोला कि कोई भी इंसान एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट नहीं कर सकता, ये फर्स्ट पॉइंट में लिखा है। और जो भी एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट करेगा उसको वॉइड बुलाया जाएगा।
जो भी एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट करेगा उसको क्या बुलाएंगे हम? वॉइड बुलाएंगे। अच्छा, ये लोग ने एग्जांपल दिया है, cartel is an example of anti competitive agreement. But बेटा कार्टेल कौन से लेवल पे है? कार्टेल हॉरिजॉन्टल है या वर्टिकल है? हाँ, कार्टेल हॉरिजॉन्टल है या वर्टिकल है? Obviously cartel is horizontal. Vertical क्या होता है बेटा? वर्टिकल तो डिफरेंट लेवल पर होता है ना। वर्टिकल क्या होता है? वर्टिकल तो डिफरेंट लेवल पे होता है। कार्टेल जो हॉरिजॉन्टल है वो सेम लेवल पर होता है, ठीक है। अब देखो मैंने यहां पर लिख दिया है, कल कोई अगर एग्जामिनर तुमको पूछता है कि कितने टाइप के एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट होते हैं तो तुमको मालूम होना चाहिए there are two types of anti competitive agreement, one is horizontal agreement, another is vertical agreement. Now horizontal agreements are arrangement between enterprise at the same stage, जो सेम लेवल पर कर रहे हैं काम, और वर्टिकल मतलब at different levels of production. Verticals मतलब क्या होता है? At different levels of production. अब जैसे कि हॉरिजॉन्टल का एग्जांपल दिया यहां पर, कार्टेल, कार्टेल मतलब एसोसिएशन जो सेम लेवल वालों ने बनाया है। अब कार्टेल एंगेज्ड इन आइडेंटिकल और सिमिलर ट्रेड ऑफ गुड्स और provision of services which directly और इनडायरेक्टली डिटरमाइंस परचेज और सेल प्राइस। जैसे सीमेंट वाले क्या कर रहे थे, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सीमेंट का प्राइस डिटरमाइन कर रहे थे, या फिर लिमिट्स और कंट्रोल्स प्रोडक्शन और सप्लाई, यानी हम प्रोडक्शन को कंट्रोल कर रहे हैं, सप्लाई को कंट्रोल कर रहे हैं। तो अगर हमने प्रोडक्शन या सप्लाई को कंट्रोल किया तो ऑटोमेटिकली मार्केट में प्राइस बढ़ जाएगा। या फिर वो लोग मार्केट में शेयर करते प्रोडक्शन कि आप, हम इतना प्रोडक्शन करेंगे, आप इतना प्रोडक्शन करना, या फिर वो लोग बिड रिगिंग या कलुसिव बिडिंग करते। क्या कर रहे हैं ये लोग? बिड रिगिंग या तो कलुसिव बिडिंग। अब ये क्या है ये मैं बताऊंगा आपको आगे चल के, don't worry, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएगा? हॉरिजॉन्टल अग्रीमेंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा? ये सब हॉरिजॉन्टल अग्रीमेंट हो जाएगा। और वर्टिकल अग्रीमेंट का एग्जांपल क्या दिया आपने सर? तो वर्टिकल एग्रीमेंट का पांच एग्जांपल है, पांच। एक है टाई इन अग्रीमेंट, किधर गया? हाँ, टाई इन अग्रीमेंट, फिर रीसेल प्राइस मेंटेनेंस, फिर exclusive supply agreement and refusal to deal and exclusive distribution agreement. ऐसा पांच चीज बोल के रखा है। ये सब सेक्शन थ्री में दिया है। ये सब सेक्शन कहां पे दिया है? थ्री में दिया है। अब horizontal agreement is presumed to have appreciable adverse effect on competition, यानी यहां पर लॉ ऑफ प्रिजम्पशन चलता है। यहां पर क्या चलता है बेटा? Law of presumption. जैसे ही हॉरिजॉन्टल अग्रीमेंट हो रहा है ना, हम ये मान के चलेंगे कि उससे मार्केट में, कंपटीशन में एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट हो रहा है, यानी बहुत बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट हो रहा है कंपटीशन पर। लेकिन अगर आप लोग वर्टिकल अग्रीमेंट करते हो, अगर आप लोग वर्टिकल अग्रीमेंट करते हो तो यहां पर माना नहीं जाता, यहां पर लॉ ऑफ एविडेंस लगता है। क्या लगता है बेटा? लॉ ऑफ एविडेंस। यानी जो भी बोल रहा है कि वर्टिकल एग्रीमेंट होने के वजह से, जो भी ये बोल रहा है कि वर्टिकल अग्रीमेंट होने के वजह से मार्केट में एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट हो रहा है तो उसको प्रूफ करना पड़ेगा कि एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट क्या हो रहा है, ठीक है। तो समझना बात को, अगर आपसे एग्जामिनर पूछ ले, है ना, आपसे अगर एग्जामिनर पूछ ले, if they ask you that what are the types of anti competitive agreement, तो उनको बोलना sir ji there are two types of anti competitive agreement, one is horizontal and other is vertical. Sir horizontal क्या होता है? तो हॉरिजॉन्टल सेम लेवल पर होता है, और वर्टिकल क्या होता है? तो सर जी वर्टिकल डिफरेंट लेवल पर होता है। अगर सेम लेवल पर प्रोड्यूसर, सेम लेवल पर प्रोड्यूसर आपस में झोल करने का कोशिश करते हैं, मोनोपोली क्रिएट करने का कोशिश करते हैं, तो उसको बोला जाता है हॉरिजॉन्टल अग्रीमेंट। और डिफरेंट लेवल जैसे प्रोड्यूसर, डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर, रिटेलर, तो इनको क्या बोला जाएगा? Vertical agreement. सर जी अगर हॉरिजॉन्टल हो रहा है तो यहां पर हम प्रिज्यूम करके चलेंगे गलत हो रहा है। अगर हॉरिजॉन्टल हो रहा है तो हम इसको प्रिज्यूम करके चलेंगे कि ये गलत हो रहा है, नहीं होना चाहिए, लॉ ऑफ प्रिजम्पशन। लेकिन अगर वर्टिकल हो रहा है तो आप एविडेंस दो भाई, आप बताओ कि कैसे गलत हो रहा है, क्यों गलत हो रहा है, कहां गलत हो रहा है, आपको बताना पड़ेगा। क्लियर है इतना मैं क्या बोलना चाह रहा हूं तुम लोग को, ठीक है। अब ये मैंने जितने भी नाम लिए तुम लोग को, जैसे यहां पर मैंने बिड रिगिंग बताया या कोलुसिव बिडिंग बताया, या फिर tie in agreement, refusal to deal, exclusive supply, exclusive distribution, resale price maintenance, ये सब चीज अभी मैं नीचे इन डिटेल डिस्कस करने वाला हूं। एक एक चीज पूरा खोल डालूंगा, एक एक चीज पूरा खोल डालूंगा, बस थोड़ा ध्यान रखने का जरूरत है, थोड़ा आपको फोकस करना पड़ेगा यहां पर, ठीक है। चलो सबसे पहला आता है ये बिड रिगिंग क्या है सर, ये बिड रिगिंग क्या है, ये कोलुसिव बिडिंग क्या है। बिड रिगिंग या कोलुसिव बिडिंग मतलब बिडर्स आपस में ऐसा अरेंजमेंट कर लेते हैं, ऐसा अग्रीमेंट कर लेते हैं जिससे कि पूरा बिडिंग प्रोसेस ही नलीफाई हो जाता है, जिससे कि पूरा बिडिंग प्रोसेस ही एकदम बेकार हो जाता है, मतलब ही नहीं बिडिंग का। सर कैसे, एग्जाम्पल दो, एग्जाम्पल दो सर, ध्यान देते हैं, इधर आओ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट ने ना, गवर्नमेंट ने एक टेंडर लाया है। गवर्नमेंट ने क्या किया बेटा, एक टेंडर लाया है, ठीक है। सपोज यहां पर एक गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने एक टेंडर लाया है और टेंडर के लिए बिड्स इनवाइट किए। टेंडर के लिए क्या इनवाइट किया बेटा, बिड्स इनवाइट किया। अब वो बिड्स कौन कौन लेके आया, ध्यान देना, ठीक है। अब टोटल जो पार्टिसिपेट करना वाला बिडिंग प्रोसेस में, टोटल जो पार्टिसिपेट करने वाले बिडिंग प्रोसेस में, यानी जो आके बिड करेंगे ऑक्शन में, ठीक है, those, those are 30 bidders. कितना है, 30 लोग आने वाला है टेंडर में पार्टिसिपेट करने के लिए। वो लोग पूछेगा गवर्नमेंट को, वो लोग गवर्नमेंट को अपना कोटेशन देगा और गवर्नमेंट प्रोजेक्ट उसको ही देगा जिसका पोट-, अ, कोटेशन सबसे कम होता है, ठीक है। अब 30 बिडर्स आए, लेकिन इन 30 को मालूम है जीतने वाले सिर्फ 4 ही है, bidder 1, bidder 2, bidder 3 and bidder 4। जीतने वाले 4 ही है, bidder 1, bidder 2, bidder 3, bidder 4, ठीक है। अब आ रहे तो थर्टी बिडर्स है, आ तो कितने रहे, थर्टी बिडर्स है, लेकिन जीतने कितने वाले, ओनली फोर। अब वो फोर में से bidder one, bidder two, bidder three, bidder four, ठीक है, ये समझा, इतना समझा। अब होगा क्या पता है क्या, यहां पर, यहां पर होगा क्या, ध्यान देना, एकदम ध्यान देना क्या बोल रहा हूं, ठीक है। जब बिडर वन, बिडर टू और बिडर थ्री, बिडर फोर आए तो ये लोग बोले कि यार देख, ये लोग चारों मिले, ये लोग बोले कि thirty bidders are participating but we don't care because we four are the market leaders and we four are the only person जिनके पास क्या है, जिनके पास ये प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने का राइट्स है, जिनको ये प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने का कैपेबिलिटी है, पोटेंशियल है। तो यार हम लोग आपस में क्यों लफड़ा करें, हम लोग आपस में क्यों लफड़ा करें, हम लोग आपस में क्यों झगड़े करें, हम लोग आपस में क्यों भिड़े, हम लोग आपस में क्यों कंपटीशन करें। What we can do is, government ने आज ये टेंडर लाया, आज ये टेंडर ना बी तू लेके जा, बी टेंडर वन तू लेके जा, फिर गवर्नमेंट कल कोई दूसरा टेंडर लाएगा तो बी टू तू लेके जाना, फिर गवर्नमेंट कल कोई तीसरा टेंडर लाएगा बी थ्री तू लेके जाना, या फिर गवर्नमेंट कल कोई चौथा टेंडर लाएगा तो बी फोर तू लेके जाना। और ऐसा ही हम लोग रोटेशनल बेसिस पर डिसाइड करेंगे। ऐसे हम लोग क्या करेंगे, रोटेशनल बेसिस पर क्या करेंगे, डिसाइड करेंगे कि हर एक टेंडर कौन लेके जाएगा, हर एक टेंडर कौन लेके जाएगा। ऐसे हम क्या करेंगे बेटा, रोटेशनल बेसिस पर डिसाइड करेंगे। अब यहां तो गवर्नमेंट बन गया ना, गवर्नमेंट बन गया, या फिर जो भी बिडिंग करवा रहा है वो तो बन गया, कुछ मतलब ही नहीं है बिडिंग करवा के, because bidder कौन जीतने वाला है ये एडवांस में डिसाइडेड है। कौन सा बिडर बेटा जीतने वाला है ये क्या है, ये एडवांस में डिसाइडेड है। तो जहां पर, जहां पर bidders, bidders decide in advance, decide in advance that who will be the winner, who will be the winner, ऐसे चीज को बुलाया जाता है बिड रिगिंग या कोलुसिव बिडिंग, बिड रिगिंग या कोलुसिव बिडिंग। जैसे हम देखते हैं, सपोज ये चारों क्या करते हैं मालूम है क्या, ये चारों क्या करते हैं, हम लोग सेम बिड करेंगे, सेम बिड, सेम बिड करेंगे, यानी सबमिटिंग आइडेंटिकल बिड्स। तो ये भी क्या हो जाता है, ये भी बिड रिगिंग या कोलुसिव बिडिंग हो जाएगा। या फिर वो लोग बोलते हैं, वो लोग आपस में डिसाइड करते हैं कि हम चारों एक दूसरे के अगेंस्ट बिड नहीं करेंगे, हम चारों एक दूसरे के अगेंस्ट क्या नहीं करेंगे बेटा, बिड नहीं करेंगे। तो ये भी क्या हो जाएगा, ये भी कोलुसिव बिडिंग हो जाएगा या बिड रिगिंग हो जाएगा, ठीक है। तो कोलुसिव बिडिंग और बिड रिगिंग ये दो अलग-अलग नाम है, कंसेप्ट सेम ही है। कोलुसिव बिडिंग या तो बिड रिगिंग। समझा मैं क्या बताने का कोशिश कर रहा हूं तुम लोग को, ठीक है। आओ इधर क्या लिखा देखो, कोलुसिव बिडिंग और bid rigging means any agreement between enterprises, और persons which has the effect of eliminating और रिड्यूसिंग कंपटीशन फॉर बिड्स। यानी अगर 2 3 4 5 6 7 8 10 जन के बीच में 10 बिडर है, जो भी बिडर है, अगर वो लोग आपस में अग्रीमेंट कर ले, वो लोग पहले ही डिसाइड कर ले कि विनर कौन होने वाला है, तो उसको क्या बुलाया जाएगा? बिड रिगिंग या कोलुसिव बिडिंग बुलाया जाएगा। फिर यहां पर bidders act together to manipulate the bid and therefore it results in anti competitive agreement. But again collusive bidding या बिड रिगिंग कौन से टाइप का होगा बेटा? ये हॉरिजॉन्टल टाइप का होगा, बिकॉज सेम लेवल वाले करेंगे ना, डिफरेंट लेवल वाले नहीं करेंगे। करेगा कौन? सेम लेवल वाले करेंगे, ठीक है। अब यहां पर, यहां पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए बिड रिगिंग के एग्जाम्पल्स क्या है, जैसे सेम बिड यानी आइडेंटिकल बिड सबमिट करना, या फिर पहले से डिसाइडेड है कौन लोवेस्ट बिड सबमिट करने वाला है, कौन हाईएस्ट बिड सबमिट करने वाला है, हम लोग एक दूसरे के अगेंस्ट बिड नहीं करेंगे, समझ रहे हैं? These are the examples of what? Bid rigging या कोलुसिव बिडिंग। फिर आता है आपका वर्टिकल अग्रीमेंट। फिर क्या आता है आपका वर्टिकल अग्रीमेंट? एक होता है टाई इन, याद, याद कर लो ना, ये याद ही कर लो, याद ही कर लो, ठीक है, समझो बात को। सेंटर में आप क्या सोच रहे हो अभी, आपके दिमाग में क्या है? Anti competitive agreement. Sir ji anti competitive agreement कौन से सेक्शन में दिया है? सर जी दिया है सेक्शन 3 में। अब एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट क्या होता है? वॉइड होता है। एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट नहीं होना चाहिए। एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट दो टाइप का होता है, एक होता है हॉरिजॉन्टल, एक होता है वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल मतलब सेम लेवल, वर्टिकल मतलब डिफरेंट लेवल। हॉरिजॉन्टल मतलब सेम लेवल, वर्टिकल मतलब क्या होता है? डिफरेंट लेवल होता है। अगर मैं सर हॉरिजॉन्टल का एग्जांपल दूं तो कार्टेल होता है, कोलुसिव बिडिंग या बिड रिगिंग होता है। बट अगर सर अगर, अगर हम वर्टिकल का बात करें, अगर हम वर्टिकल का बात करें तो वर्टिकल के 5 टाइप होते हैं। यस, वर्टिकल के कितने टाइप होते हैं? 5 टाइप होते हैं। पहला टाइप क्या बात करता है? टाई इन अग्रीमेंट। फिर होता है एक्सक्लूसिव सप्लाई अग्रीमेंट, फिर होता है एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन अग्रीमेंट, फिर होता है रिफ्यूजल टू डील, और फिर होता है रीसेल प्राइस मेंटेनेंस। ये 5 आपको याद कर लेना है और मैं सारी चीज बता दूंगा एक एक चीज एक्सप्लेन करके, ठीक है। पहला देखो क्या लिखा है, टाई इन अग्रीमेंट्स या टाई इन अरेंजमेंट। हो रहा है क्या, ध्यान देना। सपोज एक सेलर है, ठीक है, एक सेलर है, इसने दो प्रोडक्ट बनाए। क्या बनाया? दो प्रोडक्ट बनाए, ठीक है। एक बनाया प्रोडक्ट 1 और एक बनाया प्रोडक्ट 2। एक बनाया प्रोडक्ट 1, एक बनाया क्या? प्रोडक्ट 2, ठीक है। अच्छा, एक और बात याद रखना, हॉरिजॉन्टल अग्रीमेंट में लॉ ऑफ प्रिजम्पशन चलता है, यानी हम पहले से ही मान के चलेंगे कि ये एंटी कॉम्पिटिटिव होने वाला है। बट वर्टिकल में लॉ ऑफ प्रिजम्पशन नहीं, लॉ ऑफ एविडेंस लगता है, यानी आपको प्रूफ करना पड़ेगा कि अग्रीमेंट क्या कर रहा है, it is having appreciable adverse effect on competition. I repeat, it is having what? Appreciable adverse effect on competition. See, एक बात आप याद रखना हमेशा कि जब भी बात हो रही है एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट की, तो उन्हीं एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट को प्रोहिबिट किया जाएगा जो appreciable adverse effect on competition कर रहे हैं। अगर आपने अग्रीमेंट किया उससे कंपटीशन पर एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट नहीं हो रहा है तो कोई भी फर्क पड़ने वाला नहीं है, ठीक है। अब सेलर है, सेलर ने दो प्रोडक्ट बनाया, P1 and P2, ठीक है। अब उसका P1 के लिए ना बहुत डिमांड है, उसके P1 के लिए क्या है बेटा, बहुत डिमांड है, बहुत ज्यादा डिमांड है, बहुत ज्यादा मतलब बहुत ज्यादा, कचरे जैसा डिमांड है। लेकिन P2 के लिए ना, P2 के लिए डिमांड ही नहीं है। P2 के लिए क्या है, डिमांड ही नहीं है, ठीक है। अच्छा, यहां पर मैं सेलर लिख दिया था, मैं इसको ना मैन्युफैक्चरर लिख देता हूं, ठीक है। अब मैन्युफैक्चरर है, उसने दो प्रोडक्ट बनाया, P1 and P2। P1 के लिए जबरदस्त डिमांड, P2 के लिए डिमांड ही नहीं, कोई खरीद रहा ही नहीं है। बट उसको कुछ भी करके P2 तो बेचना ही है, है ना, उसको कुछ भी करके क्या करना है, P2 तो बेचना ही है, क्योंकि उसने बना दिया है, नहीं तो उसको पूरा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन वेस्ट हो जाएगा। तो अब ये देखो क्या दिमाग लगाता है मैन्युफैक्चरर ना, मैन्युफैक्चरर मैन्युफैक्चरर बोलता है अगर तुमको मेरा P1 चाहिए तो तुमको मेरा P2 भी खरीदना पड़ेगा, अगर तुमको मेरा प्रोडक्ट 1 चाहिए तो तुमको मेरा प्रोडक्ट 2 भी कंपलसरी खरीदना पड़ेगा। अगर तुम मेरा प्रोडक्ट 2 कंपलसरी नहीं खरीदोगे तो मैं P1 भी नहीं दूंगा, अगर तुम मेरा प्रोडक्ट 2 नहीं खरीदोगे तो मैं आपको मेरा प्रोडक्ट 1 भी नहीं दूंगा। अब ये किसको बोलेगा मैन्युफैक्चरर ये बात? मैन्युफैक्चरर बोलेगा डिस्ट्रीब्यूटर को, है ना। मैन्युफैक्चरर किसको बोलेगा? डिस्ट्रीब्यूटर को। मैन्युफैक्चरर डिस्ट्रीब्यूटर को ये बोलेगा कि अगर आपको मेरा P1 चाहिए तो आपको P2 भी लेना पड़ेगा। तो अभी डिस्ट्रीब्यूटर बोलता है मैन्युफैक्चरर को कि यार तेरा P2 का तो डिमांड ही नहीं है, क्या करूंगा मैं लेके। तो मैन्युफैक्चरर बोलता है that is not my lookout, तुमको मेरा P1 चाहिए? तो मैंने, अ, डिस्ट्रीब्यूटर बोलता है हाँ जी चाहिए, डिमांड बहुत है, प्रॉफिट मार्जिन अच्छा है। तो बोलता है तुमको मेरा P2 भी कंपलसरी लेना पड़ेगा। तो जब मैं एक प्रोडक्ट के साथ दूसरा प्रोडक्ट टाई करके देता हूं, इसको बुलाया जाता है टाई इन अरेंजमेंट। क्या बुलाया जाता है? Tie in arrangement. अच्छा, इसको टाई इन अरेंजमेंट बुलाया जाएगा और अगर इसके वजह से मार्केट में कंपटीशन पर एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट हो रहा है, क्या हो रहा है? Appreciable adverse effect on competition हो रहा है, तो इसको प्रोहिबिट कर दिया जाएगा और इसको वॉइड बुलाया जाएगा। क्या कर दिया जाएगा? प्रोहिबिट कर दिया जाएगा और इसको बुलाया जाएगा वॉइड। क्लियर है? ठीक है, ये था टाई इन अग्रीमेंट। ये क्या था? टाई इन अग्रीमेंट। ठीक है, या अरेंजमेंट। फिर ये समझा, पहला था टाई इन अरेंजमेंट, एक प्रोडक्ट के साथ दूसरा प्रोडक्ट बांध के दे दो। अगेन देखना बात किसके बीच में हो रहा था, मैन्युफैक्चरर एंड डिस्ट्रीब्यूटर्स, यानी डिफरेंट लेवल्स, यानी व्हाट, डिफरेंट लेवल्स। तो उसको क्या बुलाऊंगा मैं, वर्टिकल। फिर होता है एक्सक्लूसिव सप्लाई अग्रीमेंट। क्या बोला मैंने, एक्सक्लूसिव सप्लाई अग्रीमेंट, ठीक है। अच्छा, अब ये एक्सक्लूसिव सप्लाई अग्रीमेंट क्या होता है, ध्यान देना, ठीक है। ए, हर एक चीज का एग्जांपल दे दूंगा ताकि समझ जाएगा तुम लोगों को, कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अच्छा, अब ये एक्सक्लूसिव सप्लाई अग्रीमेंट क्या होता है, ध्यान देना, ठीक है। अब यहां पर एक मैन्युफैक्चरर है, ठीक है। अब ये मैन्युफैक्चरर है। अब मैन्युफैक्चरर क्या क्या मालूम है क्या, मैन्युफैक्चरर गया, ठीक है, किधर है रे, आना नीचे, आ, आओ नीचे आओ, हाँ इधर पे, ठीक है। अब ये मैन्युफैक्चरर है ना, मैन्युफैक्चरर, ओ शिट, ये कौन सा कलर है, ठीक है। अब ये मैन्युफैक्चरर है ना, ये गया किसके पास, ये गया डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास, और डिस्ट्रीब्यूटर को बोला कि तू सिर्फ मेरा ही प्रोडक्ट बेचेगा। यस, डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाके क्या बोला कि तू सिर्फ और सिर्फ मेरा ही प्रोडक्ट बेचेगा, तू किसी और का प्रोडक्ट नहीं बेचेगा, तू किसी और का प्रोडक्ट नहीं बेचेगा। I repeat, manufacturer distributor के पास जाके बोलता है that you will supply, supply only my products, only my products and you will not supply any one other, any other products, any other products of other distributors. तो इसको क्या बुलाया जाएगा भाई, इसको बुलाया जाएगा एक्सक्लूसिव सप्लाई अग्रीमेंट। क्या बुलाया जाएगा बेटा इसको, इसको बुलाया जाएगा एक्सक्लूसिव सप्लाई अग्रीमेंट। यानी जहां पर मैन्युफैक्चरर डिस्ट्रीब्यूटर को बोलता है कि तू सिर्फ मेरे ही प्रोडक्ट्स को सप्लाई करेगा मार्केट में, उसको एक्सक्लूसिव सप्लाई बुलाया जाता है। अब ध्यान से देखना, मार्केट में तो ऐसा होता ही है, फ्रेंचाइज वगैरह तो यही करती है। तो यार इसको रोका कब जाएगा, जब इसके वजह से कंपटीशन पर क्या हो रहा है, ए ए ई सी। इसकी वजह से कंपटीशन पर क्या हो रहा है बेटा, इसके वजह से कंपटीशन पर हो रहा है ए ए ई सी, यानी appreciable adverse effect on competition. क्या हो रहा है, appreciable adverse effect on competition हो रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट इज अगेन देखना बात किसके बीच में हो रहा है, मैन्युफैक्चरर एंड डिस्ट्रीब्यूटर, यानी different level, that is vertical agreement, ठीक है। फिर एक होता है एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन एग्रीमेंट। क्या होता है, एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन अग्रीमेंट। अब ये क्या, ध्यान देना, इसमें ही बच्चों को कंफ्यूजन होता है।
ठीक है, अब ये एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन अग्रीमेंट क्या हो रहा है, ध्यान देना, ठीक है। अब मैं ना, मैं, मैं एक मैन्युफैक्चरर हूं, ठीक है, मैं क्या हूं, एक मैन्युफैक्चरर हूं। अच्छा, मैं क्या मैन्युफैक्चर करता हूं, मैं कुछ भी मैन्युफैक्चर कर सकता हूं, कुछ भी, ठीक है। Let us for, let us say for example, हम लोग टप्परवेयर है, हम लोग क्या है, टप्परवेयर है। अब हम बात कर रहे हैं इंडिया का, तो हमने क्या किया पता है क्या, इंडिया को चार पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब देखो टप्परवेयर तो मैन्युफैक्चरर है, प्रोडक्ट तो वो नहीं बेचेगा। टप्परवेयर क्या करता है, प्रोडक्ट्स बेचने के लिए डिस्ट्रीब्यूटर्स अपॉइंट करता है। अब हमने क्या किया है, एक डिस्ट्रीब्यूटर को ईस्ट में लोकेट कर दिया है, एक डिस्ट्रीब्यूटर को वेस्ट में लोकेट कर दिया है, एक को नॉर्थ में लोकेट कर दिया है और एक को साउथ में लोकेट कर दिया है, ठीक है, ऐसा कर दिया। एक को ईस्ट में रखा है, एक को वेस्ट, एक को नॉर्थ, एक को साउथ। ऐसा रीजन वाइज मैंने क्या कर दिया है, डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया है। अब मैंने बोला जो मेरा यहां पर डिस्ट्रीब्यूटर डी वन, ये डी टू, ये डी थ्री और डी फोर, मैंने बोला डी वन है ना, डी वन, ये डी वन तो सुन रहा है, तो डी टू के पास नहीं जाएगा, डी टू तो डी थ्री के इसमें नहीं जाएगा, डी थ्री तो डी फोर में नहीं जाएगा। यानी कोई भी इंसान अपना टेरिटरी क्रॉस नहीं करेगा। आपको जितना टेरिटरी आपका दिया गया है आपको उसके अंदर ही रहकर काम करना है। तो इसको क्या बुलाया जाएगा, इसको बुलाया जाएगा एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन अग्रीमेंट। क्या बुलाया जाएगा इसको, एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन अग्रीमेंट बुलाया जाएगा। देखो ना, कोई भी लॉजिक नहीं बनता। अगर मैं इनको सपोज मैं ईस्ट में ही अपने चार डी वन से लेकर डी फोर तक सबको अलाउ कर देता हूं, तो ये लोग क्या करेंगे, मेरे प्रोडक्ट्स में ही मेरे साथ ही मारामारी करेंगे, मेरे प्रोडक्ट्स में ही मेरा, मेरा ही मारामारी करेंगे प्राइस को लेके। तो अल्टीमेटली मेरे को फर्क पड़ेगा ना। जैसे डिस्ट्रीब्यूटर वन भी ईस्ट में है, डिस्ट्रीब्यूटर टू भी ईस्ट जोन में है, थ्री भी ईस्ट जोन में है, फोर्थ भी ईस्ट जोन में। अब ये लोग वो जोन में आ रहे हैं और वहां पे आके क्या कर रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं। टाइम पास यानी मेरे प्रोडक्ट में ही मारामारी कर रहे हैं। अरे भाई चिल मारो, थोड़ा चिल मारो, मेरा ही प्रोडक्ट है ना, प्रोडक्ट तो मेरा ही है, तो एक काम करो ना, मैं एरिया डिस्ट्रीब्यूट कर देता हूं आपको, वो एरिया में जाके काम करो। तो ये क्या हो जाएगा, एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन अग्रीमेंट हो जाएगा। And it is perfectly valid, it is perfectly valid. हाँ, लेकिन अगर इससे appreciable adverse effect on competition हो रहा है तो इसको प्रोहिबिट यानी रोका जाएगा, ठीक है। फिर देखना, फिर क्या होता है, रिफ्यूजल टू डील। क्या होता है, रिफ्यूजल टू डील। अब ये क्या है, ध्यान देना।
ठीक है, अब ये क्या है, ध्यान देना, रिफ्यूजल टू डील क्या होता है, ठीक है। आगे देखना, गौर फरमाइएगा, अभी तक मैं जितना भी सिखा रहा हूं ना आपको ये पांच चीज, जैसे मैंने अभी तक सिखाया tie in arrangement, exclusive supply and exclusive distribution. Exclusive supply में क्या बोला जाता है कि आप मेरा ही प्रोडक्ट बेचोगे, एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन में आपको एरिया बांट दिया गया, ठीक है। अब जो मैं आपको सिखाने जा रहा हूं वो है रिफ्यूजल टू डील। क्या बेटा, वो है रिफ्यूजल टू डील। ध्यान देना, ये थोड़ा अलग कंसेप्ट है, ये थोड़ा अलग कंसेप्ट है, ठीक है। अब यहां पर मैं मैन्युफैक्चरर हूं, मैं क्या हूं, मैन्युफैक्चरर हूं। अब ये मैन्युफैक्चरर क्या करता है, वो अपना गुड्स देता है डिस्ट्रीब्यूटर को, ठीक है। मैन्युफैक्चरर ने क्या किया, गुड्स किसको दे दिया, डिस्ट्रीब्यूटर को। अब डिस्ट्रीब्यूटर के तीन रिटेलर है, ठीक है, रिटेलर वन, रिटेलर टू, रिटेलर थ्री। अब मैन्युफैक्चरर डिस्ट्रीब्यूटर को अपना प्रोडक्ट्स बेचता है, ठीक है, अपना क्या बेचता है, प्रोडक्ट्स। और डिस्ट्रीब्यूटर वो प्रोडक्ट्स थोड़ा इसको दे देगा, थोड़ा इसको दे देगा, थोड़ा इसको दे देगा। अब मेरे को ऐसा सुनने में आया, मैं मैन्युफैक्चरर हूं, मैं मैन्युफैक्चरर हूं, मेरे को ऐसा सुनने में आया कि जो रिटेलर वन है ना, ये हम लोग से प्रोडक्ट तो लेता है लेकिन मार्केट में हमारे प्रोडक्ट्स बेचता नहीं है, एकदम अंदर छुपा के रखता है अपने शोरूम में, और कोई भी अगर मांगे तो बोलता है नहीं नहीं वो खराब प्रोडक्ट है, वो मत लो आप, किसी कोई दूसरा प्रोडक्ट ले लो, वो मत लो, कोई दूसरा प्रोडक्ट। यानी मेरे थाली में ही खाया और उसमें ही छेद कर दिया, यानी पूरा प्रोडक्ट वगैरह लेगा मेरे से और मेरे प्रोडक्ट की बुराई कर रहा है, कॉम्पिटिटर्स के प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर रहा है और मेरे प्रोडक्ट्स की बुराई कर रहा है। तो मैं अपने डिस्ट्रीब्यूटर को क्या बोलता मालूम है क्या, तू are to के साथ डील कर, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, तू आर थ्री के साथ डील कर, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन तू आर वन से डील नहीं करेगा, तू आर वन से डील नहीं करेगा। ये क्या हो जाएगा, ये रिफ्यूजल टू डील हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, रिफ्यूजल टू डील हो जाएगा। और इसको क्या बुलाया जाएगा, इसको भी एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट बुलाया जाएगा। It's a type of what, it's a type of anti competitive agreement. लेकिन इसको रोका कब जाएगा, जब appreciable adverse effect on competition हो रहा है। जब क्या हो रहा है, जब appreciable adverse effect on competition हो रहा है तब इसको रोका जाएगा, अदरवाइज इसको रोका नहीं जाएगा, ठीक है। फिर last but not the least, it is resale price maintenance. ये बहुत सिंपल है, ठीक है। क्या बोला मैंने, रीसेल प्राइस मेंटेनेंस।
अगेन सेम एग्जांपल ना, सेम एग्जांपल, ज्यादा ट्विस्ट नहीं करूंगा, एग्जांपल सिंपल रखेंगे, ठीक है। यहां पर मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, वो अपने गुड्स किसको देता है? डिस्ट्रीब्यूटर को, और डिस्ट्रीब्यूटर को बोलता है, डिस्ट्रीब्यूटर किसको देगा? Retailer 1, retailer 2, retailer 3। अब मैन्युफैक्चरर डिस्ट्रीब्यूटर को क्या बोल रहा है कि मेरे प्रोडक्ट्स 1000 रुपए में बिकने चाहिए, तो सबको बोल दे मेरे प्रोडक्ट्स 1000 में बिकने चाहिए, 1000 से कम में कोई नहीं बेचेगा। तो ये क्या हो जाएगा? ये रीसेल प्राइस मेंटेनेंस हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा? रीसेल। देखो जब मैन्युफैक्चरर ने डिस्ट्रीब्यूटर को दिया तो वो सेल हो जाएगा, तो ये तो प्राइस मैन्युफैक्चरर ही कंट्रोल करेगा। फिर जब डिस्ट्रीब्यूटर रिटेलर्स को दे रहा है तो ये तो रीसेल हो जाएगा ना, ये क्या हो जाएगा? रीसेल हो जाएगा। तो रीसेल का प्राइस भी कितना होगा, ये कौन कंट्रोल कर रहा है? मैन्युफैक्चरर कंट्रोल कर रहा है, और इसको बुलाया जाएगा रीसेल प्राइस मेंटेनेंस। क्या बुलाया जाएगा बेटा? रीसेल प्राइस मेंटेनेंस बुलाया जाएगा। अगेन ये भी एक टाइप का एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट है, और अगर वो कंपटीशन पर एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट कर रहा है तो उसको भी रोका जाएगा। सिंपल है, सिंपल है, पांचों याद करा दिया मैं तुम लोग को, ठीक है। अगर मैं पूरा समरी बोलूं, अगर मैं पूरा समरी बोलूं, ठीक है, अग्रीमेंट्स का, तो ध्यान देना कुछ ऐसे बनेगा, ठीक है। आ जाओ, बात हो रहा है एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट का। अभी कितने टाइप के होते हैं, पहले सेक्शन बता दो। सेक्शन क्या है? 3। हमने एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट को प्रोहिबिट कर रखा है। अच्छा, कौन से एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट को? जो अग्रीमेंट से appreciable adverse effect on competition हो रहा है। क्या हो रहा है भाई? एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट ऑन क्या हो रहा है? कंपटीशन। अब दो टाइप का होता है, एक होता है हॉरिजॉन्टल, एक होता है वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल में क्या है? लॉ ऑफ प्रिजम्पशन, यानी मान के चलेंगे गलत है। वर्टिकल में लॉ ऑफ एविडेंस, यानी आपको प्रूव करना पड़ेगा कैसे गलत है। फिर एग्जाम्पल दे दूं तो कार्टेल है, बिड रिगिंग है, कोलोसिव बिडिंग है। यहां पर एग्जाम्पल 5 है बेटा, 5 एग्जाम्पल है। पहला है टाई इन, एक के साथ दूसरा लेना ही पड़ेगा, टाई इन अरेंजमेंट। फिर होता है एक्सक्लूसिव सप्लाई, यानी सिर्फ मेरा ही बेचेगा। फिर होता है एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन, यानी मैंने एरिया दे दिया है। या फिर रिफ्यूजल टू डील, यानी उसके साथ डील नहीं करने का। या फिर third is resale price maintenance. Clear? Clear? ये पूरा क्या है अपना, ये पूरा समरी है किसका? एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट्स का। सिंपल, आओ इधर। तो यहां पर फिर आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा है देखो, एक इंपॉर्टेंट नोट है जहां से केस लॉ बनने का पूरा पूरा चांसेस है। बच्चा पार्टी एक बात ध्यान देना तुम लोग, आज तक जब से तुम लोग का ये पुराना, ये नया सिलेबस आया है, 4 अटेम्प्ट हो चुके हैं, चारों अटेम्प्ट में वो लोग ने Competition Act से सिर्फ और सिर्फ डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है।
तो इसका मतलब ये नहीं कि आगे भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेंगे, they may ask you case laws, right, ठीक है। तो वो केस में आपको एक इंपॉर्टेंट नोट है यहाँ पर, एक इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर जो आपको ध्यान देनी है, ठीक है। क्या देखना है, देखो अगर मेरे पास कॉपीराइट है या मेरे पास पेटेंट्स है, डिजाइन है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है, ट्रेडमार्क्स है, या फिर और एक अलग एक्ट होता है जिसको बुलाया जाता है semiconductor integrated circuits layout design act 2000, एक अलग से एक्ट है, ठीक है। अगर ये सब एक्ट के अंदर मेरे पास कोई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स है बेटा, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, और वो सिर्फ मैं मेरे पास ही रखता हूं या फिर मैं किसी को यूज करने का कम परमिशन देता हूं, तो वो एंटी कॉम्पिटिटिव नहीं होता। जैसे मैंने क्या किया, मैंने कोविड की वैक्सीन बना ली, मैंने कोविड की वैक्सीन बना ली, अब मैंने वो कोविड की वैक्सीन का पेटेंट करवा लिया, अब वो पेटेंट मेरे पास है, अब मेरी मर्जी मैं जिसको चाहूँ उसको दूं, तो वो एंटी कॉम्पिटिटिव थोड़ी है, वो तो मेरा मेहनत है, समझ रहे हो। आ जाओ, अब सवाल ये होता है, कब से मैं आपको चिल्ला रहा हूं कि sir appreciable adverse effect, appreciable adverse effect, कब से मैं आपको बता रहा हूं कि appreciable adverse effect, appreciable adverse effect, appreciable adverse effect. अरे भाई ये appreciable adverse effect on competition होता क्या है, ये किस चिड़िया का नाम है? तो आओ, अगर, अगर कोई एग्रीमेंट, सर अग्रीमेंट, अग्रीमेंट कितने टाइप का होता है? दो टाइप का, एक होता है वर्टिकल, एक होता है हॉरिजॉन्टल। वर्टिकल मतलब डिफरेंट लेवल, हॉरिजॉन्टल मतलब सेम लेवल। हॉरिजॉन्टल में लॉ ऑफ प्रिजम्पशन, वर्टिकल में लॉ ऑफ एविडेंस, ये याद आ रहा है तुम लोग को, ठीक है। तो अब मैंने आपको वहां पर बहुत सारी एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट्स बताई थी। अब ये एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट्स ऐसा कब माना जाएगा कि appreciable adverse effect on competition कर रहे, यानी कब वो लोग ए ए ई सी कर रहे, है ना जी, कब वो लोग ए ए ई सी कर रहे हैं, है ना। तो अब यहां पर टोटल ये सारे फैक्टर्स दिए गए हैं, ओह सॉरी, तो यहां पर ए ए ई सी के लिए ये नहीं है, ये नहीं, ये नीचे, ठीक है। तो ए ए ई सी के लिए क्या दिया बेटा, ये टोटल सारे सिक्स फैक्टर्स दिए गए हैं। कितने फैक्टर्स बोला मैंने? सिक्स फैक्टर्स। यानी सीसीआई कोई भी एग्रीमेंट को ऐसे नहीं रोक देगा भाई, कोई भी एग्रीमेंट को ऐसे नहीं रोक देगा। अग्रीमेंट को रोकने के लिए they will see whether agreement is having appreciable adverse effect on competition और नॉट। और अगर agreement appreciable adverse effect on competition कर रहा है तो फिर उसको अलाउ नहीं करेंगे, तो फिर उसको अलाउ नहीं करेंगे। अब वो कैसे करेगा, ध्यान देना यहां पर, कैसे करेगा ध्यान देना। कौन से छह फैक्टर्स है बेटा? जब मैं छह फैक्टर्स की बात करता हूं ना, तो इनमें से तीन गुड फैक्टर्स है, और तीन बैड फैक्टर्स है। तीन गुड फैक्टर्स है और तीन क्या है बेटा, बैड फैक्टर्स है। ये सारे फैक्टर्स को देखने के बाद सीसीआई डिसाइड करेगा that whether an agreement has anti competitive elements, that means whether an agreement constitutes appreciable adverse effect on competition और नॉट। ठीक है, अब वो छह फैक्टर क्या है, ध्यान देना। लिखा है पहला, creation of barriers to new entrance into the market, यानी हम लोग ने एक ऐसा अग्रीमेंट कर लिया है, ऐसा अग्रीमेंट कर लिया है जिससे हम लोग नए पार्टिसिपेंट्स को मार्केट में आने ही नहीं देते। हम लोग नए पार्टिसिपेंट्स को मार्केट में आने ही नहीं देते, जो है हमें, हम नए लोग को आने नहीं देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, ये फैक्टर्स ध्यान दिया जाएगा। फिर driving existing competitors out of the market, यानी जो एक्चु-, अभी भी मार्केट में उनको हटा दिए जाएँगे, मार्केट से निकाल दिया जाएगा उनको। या फिर foreclosure of competition by hindering entry into market. Hindering means making difficult, hindering means making difficult, यानी फोरक्लोजर मतलब कंपटीशन खत्म कर दिया हम लोग ने, हम लोग ने कंपटीशन खत्म कर दिया। कैसे? हम लोग ने मार्केट में नए लोगों का एंट्री है ना जो वो डिफिकल्ट कर दिया। अब देखो बेटा, थर्ड और फर्स्ट पॉइंट सेम ही है, ये लोगों ने सिर्फ दो अलग-अलग तरीके से लिखा है। फिर एक है accrual of benefits to consumers, यानी अग्रीमेंट से कंज्यूमर्स को कितना बेनिफिट हो रहा है, ये गुड फैक्टर्स है, यहाँ से गुड फैक्टर्स चालू होते हैं। फिर इंप्रूवमेंट्स इन प्रोडक्शन और distribution of goods and services, यानी अग्रीमेंट के वजह से क्या प्रोडक्शन इंप्रूव हो रहा है, क्या डिस्ट्रीब्यूशन इंप्रूव हो रहा है, या फिर, या फिर, या फिर third one is, third, third good factor is promotion of technical, scientific and economic development. Promotion of technical, scientific and economic development, यानी अच्छा खासा कंट्री का इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है। तो ये तीन चीजें गुड फैक्टर्स होती है और ऊपर की तीन चीजें बैड फैक्टर्स होती है। अगर good factors is greater than bad factors तो आपके एग्रीमेंट को रोका नहीं जाएगा, बट अगर bad factor is greater than good factors तो आपके एग्रीमेंट को रोक दिया जाएगा। ऐसा माना जाएगा कि appreciable adverse effect on competition है। तो एग्जामिनर अगर पूछे कि कौन से फैक्टर्स को ध्यान दिया जाएगा डिटरमाइन करने के लिए कि appreciable adverse effect on competition हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो आपको याद रखना है। पहले क्या बोला, मेकिंग एंट्री डिफिकल्ट, सेकंड बोला driving existing competitors out of the market, third बोल रहा है हिंडरिंग, डिफिकल्ट कर देगा एंट्री, वो बस फर्स्ट थर्ड सेम। फिर फोर्थ बोलता है कंज्यूमर्स को कितना बेनिफिट हो रहा है, फिफ्थ बोलता है टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट कितना हो रहा है, सिक्स बोलता है इकोनॉमिक डेवलपमेंट कितना हो रहा है, प्रोडक्शन कैसे इंप्रूव हो रहा है, समझ रहे हो। तो ये चेक, छह फैक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट छह। ये छह का छह फैक्टर आपको याद होना चाहिए कि कौन से फैक्टर्स कंपटीशन पर एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट करते हैं, ठीक है। अब यहां पर ऊपर देखो, ये मैंने आपको बता दिया, समरी है, समरी एप्री, ये एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट्स का। एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट्स का क्या बेटा, समरी है, ठीक है। तो ये सारे क्या हो जाते हैं, ये सारे वर्टिकल हॉरिजॉन्टल सबको मिला के मैंने इधर पे क्लब करके दे दिया है तुम लोग को। देखो वही चीज है ना, refusal to deal, resale price maintenance, exclusive supply, tie in arrangement, bid rigging, agreement to fix price, allocate markets, limit production, ठीक है। अब हमारा सेक्शन थ्री हो गया, सेक्शन थ्री हो गया। देखो मैं ध्यान देना, मैं सेक्शन थ्री फोर फाइव पे बहुत टाइम इन्वेस्ट करूंगा, बाकी तो तुम लोग कर ही लोगे। सेक्शन थ्री फोर फाइव बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो वापस से एक बार रिवीजन करेंगे फटाफट, बहुत ही फास्ट, बहुत ही फास्ट, मतलब ऐसा लगेगा तुम लोग को मैं दो के दो के स्पीड से चल रहा हूं। बात हो रही है एग्रीमेंट की। एग्रीमेंट कितने टाइप का होता है बेटा? अच्छा सुनो, नॉर्मल एग्रीमेंट का बात नहीं हो रहा है, बात हो रहा है एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट का। अब एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के सर, एक होता है हॉरिजॉन्टल, एक होता है वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल में लॉ ऑफ प्रिजम्पशन, वर्टिकल में लॉ ऑफ अजम्पशन, एविडेंस, ठीक है। अब हॉरिजॉन्टल सेम लेवल पे होता है, वर्टिकल डिफरेंट लेवल पर होता है। हॉरिजॉन्टल एग्जांपल कार्टेल है, बिड रिगिंग है, कोलुसिव बिडिंग है। और वर्टिकल का example tie in arrangement, exclusive supply, exclusive distribution, refusal to deal and resale price maintenance, ठीक है। अच्छा, अब ये सारे अग्रीमेंट्स तो होते ही रहते हैं वर्टिकल वाले, लेकिन ऐसा कब माना जाएगा उन लोग खराब है? When they are having appreciable adverse effect on competition. जब appreciable adverse effect on competition है तो इनको रोका जाएगा। अब ये appreciable adverse effect on competition कैसे माना जाएगा? ये appreciable adverse effect on competition बेटा कैसे माना जाएगा? तो छह फैक्टर्स है, तीन अच्छे तीन बुरे। क्या बोला? तीन अच्छे तीन बुरे। पहला क्या है? ड्राइविंग, सॉरी, पहला क्या है? Making entry difficult. Second is driving existing competitors out of the market. Third वो हिंडरिंग वाला पॉइंट। फोर्थ बोल रहा है कंज्यूमर्स को कितना बेनिफिट हो रहा है। फिफ्थ बोल रहा है प्रोडक्शन लेवल कैसे इंप्रूव हो रहा है। सिक्स बोल रहा है टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट कैसे हो रहा है, ठीक है। ये सारे चीज क्या हो जाते हैं आपके सेक्शन थ्री यानी prohibition of anti competitive agreement. अब मैं जो आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं वो है section four which talks about prohibition of abuse of dominant position. अब एक बात समझो, किसको डोमिनेंट पोजीशन पर रहना पसंद नहीं है? किसको डोमिनेंट पोजीशन पर रहना पसंद नहीं है? जैसे कि अगर मैं दस बारह साल से मेरे इंडस्ट्री में हूं, अगर मैं दस बारह साल से मेरे इंडस्ट्री में हूं और मैं अभी भी अगर मार्केट का लीडर नहीं बना तो मैं तो पागल हूं, मैं तो गधा हूं फिर। यार हर एक इंसान को क्या बनना है? मार्केट लीडर बनना है। I repeat, हर एक इंसान को क्या बनना है? मार्केट लीडर बनना है, ठीक है। तो आप रहो डोमिनेंट पोजीशन पर, आपको मना नहीं किया गया। I repeat, आप डोमिनेंट पोजीशन पर रहो, आपको कोई भी मना नहीं करेगा, बट आप डोमिनेंट पोजीशन पर रहकर उसको अब्यूज मत करो। आप डोमिनेंट पोजीशन पर रहकर उसका गलत फायदा मत उठाओ। रहना है डोमिनेंट पे, डोमिनेंट पे रहना है तेरे को, रह तू रह भाई, रोकेंगे नहीं, बट तू गलत फायदा मत उठा।
तो उसका गलत फायदा मत उठा। अब देखो क्या लिखा है, डोमिनेंट पोजीशन मतलब क्या होता है, एक ऐसा पोजीशन एट द टॉप, आप मार्केट में सबसे ऊपर हो, and has strength in the market, मेरे पास ताकत है मार्केट में सर्वाइव करने का। अब prohibition of abuse of dominant position means that a group is restricted from abusing its dominant position. यानी जब हम बोलते हैं prohibition of abuse of dominant position, यानी हम डोमिनेंट पोजीशन को प्रोहिबिट नहीं कर रहे, जो डोमिनेंट पोजीशन का गलत फायदा उठा रहा है ना, हम उनको प्रोहिबिट कर रहे हैं। समझ रहे हैं क्या बोलना चाह रहा हूं? फिर यहां पर a group is said to be in dominant position when it can operate independently, that means the competition cannot affect its market. यानी मैं, मैं, मैं कॉम्पिटिटर्स मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, कॉम्पिटिटर्स मेरे को हाथ भी नहीं लगा सकता है, तो मैं डोमिनेंट पोजीशन पर हूं। या फिर मेरे पास इतना पावर है कि मुझे, मैं पूरे कंज्यूमर्स को, पूरे मार्केट को अपने फेवर में ला सकता हूं। मैं पूरे कंज्यूमर्स को, पूरे मार्केट को क्या कर सकता हूं, अपने फेवर में ला सकता हूं। रिलायंस जियो, रिलायंस जियो। अच्छा बेटा, तुम सबको डाउट आया रहेगा कि सर रिलायंस जियो कैसा बच गया कंपटीशन के रडार से, है ना? डिस्कस कर ले दो मिनट, ठीक है। तुम सबको डाउट आया रहेगा कि रिलायंस जियो कैसे बच गया, बिकॉज रिलायंस जियो भी क्या किया था, रिलायंस जियो भी मार्केट में आया था और मार्केट में आके क्या किया था उसने, गलत शलत प्रैक्टिस चालू कर दिया था। मार्केट में आके गलत शलत प्रैक्टिस चालू कर दिया था। यानी देखो जब जियो आया तो उसने क्या किया, फ्री में इंटरनेट बांट दिया, फ्री में, फ्री में, फ्री में। मतलब इंडिया के भूखे लोग ने कभी इतना इंटरनेट फ्री में देखा ही नहीं था। पहले याद करना, हमारा एक एक जीबी पूरा दिन चल जाता था, पूरा दिन बोल रहा हूं, पूरा महीना चल जाता था। लेकिन आज 1.5 जीबी दिन का भी कम पड़ता है। समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? तुम लोग कहां यूज कर रहे हो ये तुमको मालूम है। लेकिन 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 जब रिलायंस जियो आया तो क्या उसने मोनोपोली क्रिएट करने का कोशिश किया? क्या उसने मोनोपोली, क्या उसने अपने यू नो, uh, पोजीशन का फायदा उठाने की कोशिश किया? The answer is yes. और इससे गुस्सा होके एयरटेल ने केस फाइल कर दिया, ये बाकी टेलीकॉम ऑपरेटर ने केस फाइल कर दिया कि रिलायंस एंटी कॉम्पिटिटिव चीज कर रहा है, रिलायंस अपने डोमिनेंट पोजीशन का एडवांटेज उठा रहा है। रिलायंस क्या कर रहा है, अपने डोमिनेंट पोजीशन का एडवांटेज उठा रहा है। ऐसा केस किस पर फाइल किया गया? रिलायंस पर। अब रिलायंस के लॉयर थे, रिलायंस के लॉयर गए, अ, कोर्ट में। कोर्ट में जाने के बाद जब सामने वाले के लॉयर ने, ऑपोजिट पार्टी के लॉयर ने, अ, इल्जाम लगाया कि रिलायंस जियो डोमिनेटिंग पोजीशन पर है, जिसका वो अब्यूज कर रहे हैं, जिसका वो गलत फायदा उठा रहे हैं, तो रिलायंस के लॉयर ने तो भाई सीधा बोल दिया ना यार, रिलायंस के लॉयर ने सीधा बोल दिया कि we are not in dominant position, we are not in dominating position. Why? Because dominant position पर आप कब बुलाओगे? जब मैं किसी इंडस्ट्री में काफी सालों से हूँ या मेरे ब-, बहुत सारे कस्टमर्स हैं। भाई रिलायंस जियो तो अभी नया नया है, वो डोमिनेंट कैसा हो सकता है? तो पहला पॉइंट ये रिजेक्ट कर दिया गया। दूसरा पॉइंट क्या बोला गया था? दूसरा बोला गया था कि ये लोग फ्री में इंटरनेट बांट रहे हैं, ये लोग फ्री में इंटरनेट बांट रहे हैं। तो जियो बोलता है सर ये हमारा डिस्काउंट ऑफर है, अगर डिस्काउंट देना एंटी कॉम्पिटिटिव होता है तो फिर बिग बाजार, डी मार्ट वगैरह सबको उठा के जेल में डाल दो, बराबर है ना। अच्छा तीसरा चीज, तीसरा चीज कोर्ट ने क्या ऑब्जर्व किया, सीसीआई ने क्या ऑब्जर्व किया? सीसीआई ने ऑब्जर्व किया कि कंज्यूमर्स को बेनिफिट कितना हो रहा है इससे। सीसीआई ने ऑब्जर्व किया कि कंज्यूमर्स को इससे कितना बेनिफिट हो रहा है। अगर कंज्यूमर्स को अच्छा खासा बेनिफिट हो रहा है तो हम इस अग्रीमेंट को, इस, अ, बिजनेस को रोकेंगे नहीं, आप बिजनेस कंटिन्यू कर सकते हो। और इसके लिए रिलायंस जियो पर कोई एक्शन नहीं लिया गया, रिलायंस जियो बच गया। ठीक है, अब यहां पर आ जाओ, क्या लिखा है? अब्यूज ऑफ डोमिनेंस पोजीशन कब होता है? अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन कब होता है? ध्यान देना, जब आप अनफेयर कंडीशंस और प्राइस लगाते हो, जब आप अनफेयर कंडीशंस और प्राइस लगाते हो। जैसे मैं कुछ भी प्राइस चार्ज कर रहा हूं तुमसे, एक जीबी का एक करोड़ रुपए चार्ज कर रहा हूं, ये क्या है भाई, ये क्या है, गलत है ये, ठीक है। या फिर प्रीडेटरी प्राइसिंग, प्रीडेटरी प्राइसिंग मतलब selling product at a cost which is less than cost of production, which is less than cost of production. यानी मुझे प्रोडक्ट बनाने का खर्चा लगता है सौ रुपया, मैं बेच रहा हूं इसको एटी रुपीज में, तो ये क्या हो जाएगा, प्रीडेटरी प्राइसिंग हो जाएगा। तो आप ये करो तो भी आप अपने डोमिनेंट पोजीशन का अब्यूज कर रहे हो। अब आप फिर बोलोगे सर रिलायंस जियो तो फ्री में नेट दे रहा था। अरे भाई लेकिन वो डोमिनेंट पोजीशन पर नहीं था, वो डोमिनेंट पोजीशन पर नहीं था। फिर लिमिटिंग प्रोडक्शन मार्केट और technical development, limiting production market और टेक्निकल डेवलपमेंट। तो क्या रिलायंस जियो ने, रिलायंस जियो ने किसी का टेक्निकल डेवलपमेंट रोका या मार्केट में ऐसा सबको, सबके सर पर गन रखा क्या, बोला क्या कि मेरे से ही लेना सिर्फ SIM card? The answer is no. फिर क्रिएटिंग बैरियर्स टू एंट्री, यानी हम नए लोग को नहीं आने दे रहे, हम नए लोग को नहीं आने दे रहे। जैसे एग्जाम्पल ले लो, फॉर एग्जाम्पल एक बहुत ही बड़ा कंपनी है, बहुत ही बड़ा कंपनी है, ठीक है, आ, से आईटीसी, क्या है आईटीसी। अब आईटीसी क्या बनाता है, से फॉर एग्जांपल आईटीसी बिस्किट्स भी बनाता है, ठीक है। अब आईटीसी क्या बना रहा है, बिस्किट्स बना रहा है। अब एक नया कॉम्पिटिटर है से एक्सवाईजेड बिस्किट के इंडस्ट्री में, अब आईटीसी को उसको आने नहीं देना है, तो एक्सवाईजेड अपना बिस्किट बेच रहा है पांच रुपए में, आईटीसी अपना प्राइस गिरा देगा तीन रुपया। तो बस ऑब्वियस इंडिया में पब्लिक कहां से खरीदेगा? तीन रुपए वाले से। तो यहां पर ये आईटीसी ऐसा क्यों कर रहा है? ताकि एक्सवाईजेड का एंट्री डिफिकल्ट हो जाए, या फिर applying dissimilar condition to similar transaction, यानी एक ही ट्रांजैक्शन आप अलग अलग कंडीशन लगा रहे हो, तो ये भी गलत बात है। या फिर डिनाइंग मार्केट एक्सेस, आप लोगों को मार्केट में आने ही नहीं दे रहे हो। या फिर using dominant position in one market to gain advantage in another market, यानी आप अगर एक मार्केट का पोजीशन दूसरे मार्केट में यूज कर रहे हो, मतलब अगर आप एक जगह पर डोमिनेंट हो और वो डोमिनेंट पोजीशन यूज करके आप दूसरे जगह पर डोमिनेंट बनने की कोशिश कर रहे हो, तो हम आपको बोलेंगे कि आप अपना डोमिनेंट पोजीशन का अब्यूज कर रहे हो। अब आप बोलोगे सर रिलायंस भी तो एक साइड डोमिनेट था, ऑयल इंडस्ट्री में डोमिनेटिंग है, इतने सारे इंडस्ट्री में डोमिनेटिंग है, तो वो वहां का फ-, अ, पैसा यूज करके यहाँ पर डोमिनेट क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है। The answer is yes, but क्या इससे कंज्यूमर्स का फायदा हो रहा है? क्या इससे अपना इकोनॉमी का डेवलपमेंट हो रहा है? हाँ, याद करो पहले, पहले याद करो ये जियो के आने के पहले कोई था क्या मार्केट में इतना इंटरनेट देने वाला? क्या डिजिटल इंडिया तब प्रमोट हो रहा था क्या? नहीं। बट अभी क्या अब डिजिटल इंडिया प्रमोट हो रहा है? The answer is yes. तो रिलायंस जियो के केस में जो आंसर्स दिए गए थे, जो कोर्ट ने जजमेंट दिए गए थे, वो काफी सारे फैक्टर्स पर बेस्ड थे। ठीक है, अब आ जाओ नेक्स्ट इज, ऐसा कब माना जाएगा कि एक एंटरप्राइज डोमिनेंट पोजीशन पर है? अब देखो एक छोटा सा ट्रेडर है, वो खुद को चिल्ला रहा है मैं डोमिनेंट पोजीशन पर हूं, मैं डोमिनेंट पोजीशन पर हूं, तो वो थोड़ी डोमिनेंट पोजीशन पर आ जाएगा। डोमिनेंट पोजीशन के लिए आपके पास बहुत सारा मार्केट शेयर होना चाहिए, आपका रिसोर्सेज वगैरह का साइज बड़ा होना चाहिए, आपके कॉम्पिटिटर्स का साइज देखना पड़ेगा, आपके पास कितना इकोनॉमिक पावर है ये देखना पड़ेगा। फिर आपका वर्टिकल इंटीग्रेशन, वर्टिकल इंटीग्रेशन मतलब अगर आप मैन्युफैक्चरिंग से लेकर डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूशन तक सब आप करते हो, सब पूरा का पूरा चीज आप कर रहे हो, तो वो कहां पर आ जाएगा? वर्टिकल इंटीग्रेशन में आ जाएगा। या फिर कंज्यूमर्स कितना डिपेंड है आपके प्रोडक्ट्स पर, या आपने कितना मोनोपोली क्रिएट करने की कोशिश की है, आपने कितना एंट्री बैरियर्स क्रिएट करने की कोशिश की है, समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? ठीक है। या फिर आपका काउंटर वेलिंग बाइंग पावर कितना है, आपका काउंटर वेलिंग बाइंग पावर कितना है। काउंटर वेलिंग बाइंग पावर मतलब लार्ज परचेज लेस प्राइस, यानी जितना ज्यादा क्वांटिटी में खरीदेगा उतना कम प्राइस में मिलेगा। ये तो रूल है मार्केट का। अगर मैं एक प्रोडक्ट खरीदने जाऊं एक क्वांटिटी, तो मेरे को मार्केट भाव पे मिलेगा, लेकिन अगर यही मैं सौ क्वांटिटी खरीदने जाऊं तो मेरे को डिस्काउंट देगा। समझ रहे? That is what countervailing power. तो अगर मैं मार्केट से एक ही साथ बहुत सारा रॉ मटेरियल सस्ते दाम पे उठाता हूं तो मतलब मैं डोमिनेटिंग पोजीशन पर होऊंगा ना, तभी तो कर रहा हूं ये सब।
फिर लिखा है मार्केट स्ट्रक्चर, यानी आपका साइज कितना है मार्केट में, ठीक है। फिर social obligation, social cost, relative, relative advantage या फिर any other factor as may be necessary, ठीक है। तो अब ऊपर देखो मैंने आपको क्या बताया था, वो छह फैक्टर बताया था ना, गुड फैक्टर बैड फैक्टर। वो मैंने बताया था कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया कब वो छह फैक्टर्स पर ध्यान देगा, क्या करने के लिए छह फैक्टर्स पर ध्यान देगा, to determine whether they are having AEC on competition not. अभी मैंने आपको क्या बताया कि अब्यूज कब बोला जाता है, जब आप ये सारी चीज करो तो आपको अभी, आप अब्यूज कर रहे हो ऐसा माना जाएगा। और अभी मैंने आपको क्या बताया कि एंटरप्राइज के पास डोमिनेंट पोजीशन कब होगा, जब उनका मार्केट शेयर ज्यादा है, जब उनका रिसोर्सेज ज्यादा है, कॉम्पिटिटर्स का साइज छोटा है, कंज्यूमर्स बहुत डिपेंड है मेरे प्रोडक्ट पर, मैं मार्केटिंग एक्सेस नहीं देता उनको। ये सारे फैक्टर्स कहां पर आ जाएंगे देखने के लिए कि आपके पास डोमिनेंट पोजीशन है या नहीं है। अब बापों का बाप, सेक्शंस का बाप, सेक्शन नंबर फाइव, क्या नाम है? कॉम्बिनेशन। सेक्शन नंबर फाइव नाम क्या बेटा? कॉम्बिनेशन। जबरदस्त सेक्शन, जबरदस्त सेक्शन, ठीक है। मैं इसको तुम्हारे सामने पूरा खोल डालूंगा और ये लास्ट सेक्शन होगा जिसका मैं इन डिटेल बात करूंगा, बिकॉज बच्चों को इन सब चीजों में ही डाउट होता है। बाकी फिर जो सेक्शन है वो मैं बता दूंगा तुम लोग को कि आपको क्या रीड करना है। और पहली बात तो Competition Act 2002 में कोई भी चीज ऑप्शन में नहीं छोड़ना है। I repeat, Competition Act 2002 में आपको कोई भी मतलब कोई भी चीज ऑप्शन में नहीं छोड़ना है। एम आई क्लियर? ठीक है। अब यहां पर कॉम्बिनेशन, क्या बोला बेटा? कॉम्बिनेशन। अब ये कॉम्बिनेशन क्या होता है? कॉम्बिनेशन क्या होता है सर? जब एक बाउल में राइस और नूडल्स को डाल दे और उसमें शेजवान चटनी डाल दे, उसको मस्त कॉम्बिनेशन राइस या कॉम्बिनेशन नूडल्स बोलते। इतना मारूंगा ना पकड़ के, ठीक है। यहां पर कॉम्बिनेशन मतलब ये सब फालतूगिरी नहीं है, ठीक है। यहां पर कॉम्बिनेशन मतलब क्या होता है? कॉम्बिनेशन मतलब दो जिस्म एक जान हो रहे, मर्जर हो रहा है या इनका अमालगमेशन हो रहा है। क्या हो रहा है बेटा? मर्जर हो रहा है या इनका क्या हो रहा है? अमालगमेशन हो रहा है। या तो, या तो मर्जर अमालगमेशन से पेट नहीं भर रहा है तो एक कंपनी दूसरे कंपनी का टेक ओवर कर रहा है। मर्जर अमालगमेशन से पेट नहीं भर रहा है तो क्या कर रहा है? एक कंपनी दूसरे कंपनी का टेक ओवर कर रहा है। भाई एक कंपनी दूसरे कंपनी से मर्ज हो रहा है या एक कंपनी दूसरे कंपनी को टेक ओवर कर रहा है, उसको हम क्या बुलाएंगे? कॉम्बिनेशन बुलाएंगे। और अगर आपको याद होगा, मैंने आपका Competition Act जब चालू किया तो मैंने आपको बताया तीन पिलर का बात कर रहा हूं मैं। एक बात कर रहा हूं मैं Competition Act, prohibition of anti competitive agreement section three.
अब prohibition of abuse of dominant position section 4। और अब मैं किसका बात कर रहा हूं? Regulation of combination section 5। Prohibition of combination नहीं बोला, मर्जर होना चाहिए, it is very important for the economy, take over होना चाहिए, it is very important for the economy, but अगर आपके मर्जर करने के वजह से, अगर आपके टेक ओवर करने के वजह से मार्केट में मोनोपोली क्रिएट हो रहा है तो आपके मर्जर्स को अलाउ नहीं किया जाएगा, आपके टेक ओवर्स को अलाउ नहीं किया जाएगा, आपके किसी भी ट्रांजैक्शंस को अलाउ नहीं किया जाएगा। सर नहीं समझ रहा है, सर नहीं समझ रहा, प्लीज बताओ, ध्यान दो, ध्यान दो, ठीक है, ध्यान दो। पहले कॉम्बिनेशन मतलब समझ ले, फिर मैं बताऊं आपको कॉम्बिनेशन मतलब समझ ले, ठीक है। क्या लिखा है देखो, combination means acquisition of control, shares, voting rights और assets, acquisition of control by person over an enterprise. यानी अगर एक इंसान दूसरे एंटरप्राइज का शेयर्स, वोटिंग राइट्स या कंट्रोल ले रहा है तो उसको कॉम्बिनेशन बुलाया जाता है। इन शॉर्ट टेक ओवर का बात हो रहा है, टेक ओवर का। मैं एक पर्सन हूं, ठीक है, मैं एक पर्सन हूं, सपोज मैं हूं रिलायंस, मैंने टाटा ग्रुप का शेयर ले लिया या टाटा ग्रुप का कंट्रोल ले लिया, तो क्या बुलाया जाएगा इसको? कॉम्बिनेशन बुलाया जाएगा। या फिर where such person has direct और indirect control over another enterprise engaged in competing business, यानी मैं इनडायरेक्ट एक्विजिशन का बात कर रहा हूं। किसका बात कर रहा हूं बेटा? इनडायरेक्ट एक्विजिशन, यानी मैंने डायरेक्ट नहीं खरीदा, इनडायरेक्ट नहीं खरीदा। फॉर एग्जांपल सपोज रिलायंस है, रिलायंस, अब रिलायंस को एक्वायर करना है ओयो को, रिलायंस को एक्वायर किसको करना है? ओयो को, ठीक है। अब ओयो की, ओयो में शेयर होल्डिंग किसका है? ओयो में share holding for example X limited का, किसका है? एक्स लिमिटेड का। अब क्योंकि रिलायंस को ओयो को एक्वायर करना है, रिलायंस क्या करता है पता है क्या? रिलायंस जाके एक्स लिमिटेड को एक्वायर कर लेता है और एक्स लिमिटेड ओयो को होल्ड करती है, तो इनडायरेक्टली रिलायंस को क्या मिल गया? ओयो मिल गया। तो ये भी क्या है भाई? ये भी एक कॉम्बिनेशन का एग्जाम्पल है। या फिर मर्जर्स एंड अमालगमेशंस, क्या हो रहा है बेटा? मर्जर्स हो रहा है, mergers and amalgamation between और amongst enterprise, enterprise when the combining parties exceeds the thresholds. Thresholds मतलब लिमिट्स, थ्रेशोल्ड्स मतलब limit set in the act, thresholds मतलब limit set in the act. अच्छा, अब अगर तुम लोगों ने इतना पढ़ लिया होगा, इतना पढ़ लिया होगा तो तुम्हारा घंटी बज गया होगा कि कॉम्बिनेशन मतलब sir take over, sir combination मतलब क्या होता है? Take over. Sir combination मतलब इनडायरेक्ट टेक ओवर, या फिर सर कॉम्बिनेशन मतलब मर्जर या अमालगमेशन, या फिर सर कॉम्बिनेशन मतलब क्या होता है? मर्जर या अमालगमेशन होता है, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, यही होता है जो आप समझ रहे हो, सही बोल रहे हो सर। लेकिन हम लोग को ये बात नहीं समझ रहा है कि कॉम्बिनेशन को क्यों रोका जा रहा है।
कॉम्बिनेशन को रोकने का रीजन क्या है? मर्जर तो अच्छी बात है यार, अमालगमेशन तो अच्छी बात है, क्यों रोका जा रहा है इनको? तो समझना बात को, ठीक है। अगेन टेलीकॉम इंडस्ट्री का एग्जांपल लूंगा, ध्यान देना, ठीक है। इंडिया की तीन फेमस टेलीकॉम इंडस्ट्री, तीन फेमस क्या, तीन ही बची हुई है, <laughs> ठीक है। अब एक है रिलायंस जियो, एक है Vodafone Idea, sorry Vodafone Idea, साथ में आ रहे हैं ना, साथ में नेटवर्क बेकार दे रहे हैं इन लोग, ठीक है। फिर एक है आपका एयरटेल, वो बॉबकट वाली लड़की आती है ना, एयरटेल ओखला सबसे फास्ट नेटवर्क, हाँ चलता ही नहीं है, ठीक है। अब सपोज ये तीनों लोगों ने मर्जर कर लिया, ये तीनों लोगों ने क्या कर लिया, मर्जर कर लिया, या फिर रिलायंस ने इन दोनों को खरीद लिया, तो क्या अपना सीसीआई ये ट्रांजैक्शन होने देगा? क्या अपना कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ये ट्रांजैक्शन होने देगा? The answer is no, never, ये ट्रांजैक्शन होने नहीं दिया जाएगा। वाई? बिकॉज अगर ये ट्रांजैक्शन हो जाए तो अब टेलीकॉम इंडस्ट्री में एक ही प्लेयर बचेगा जो है रिलायंस जियो, या फिर इनका मर्जर हो जाए तो कंज्यूमर्स के पास कोई ऑप्शन ही नहीं रहेगा यार। और मैंने आपको क्या बोला था कि जब भी कंपटीशन मार्केट में है या नहीं ये आपको देखना है, तो आपको देखना है कि कंज्यूमर्स के पास ऑप्शन है कि नहीं। अगर कंज्यूमर्स के पास ऑप्शन है तो मोनोपोली नहीं हो रहा है, अगर कंज्यूमर्स के पास ऑप्शन नहीं है तो मोनोपोली हो रहा है। समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? तो क्या दो बड़ा बड़ा कंपनी मर्ज होएगा, I repeat, क्या बड़ा बड़ा कंपनी मर्ज होएगा तो क्या ये लोग मोनोपोली क्रिएट कर सकता है? हाँ जी सर, अगर दो बड़ा कंपनी मर्ज हो रहा है तो बिल्कुल मोनोपोली क्रिएट हो सकता है, और इनको अलाउ नहीं करने का, इनको अलाउ नहीं करने का। I repeat, दो बड़ा कंपनी अगर मर्ज हो रहा है और मोनोपोली क्रिएट कर रहा है तो वो मर्जर को अलाउ नहीं किया जाएगा। देखो यहां पर क्या लिखा है, अब एक्ट में कुछ लिमिट बताया गया है, अगर आप उस लिमिट के ऊपर जाते हो और आपके मर्जर से appreciable adverse effect on competition हो रहा है, आपके मर्जर से क्या हो रहा है, appreciable adverse effect on competition हो रहा है। बेटा appreciable adverse effect on competition मतलब छह फैक्टर, तीन गुड फैक्टर, तीन बैड फैक्टर, तीन गुड फैक्टर, तीन बैड फैक्टर अगर हो रहा है, अच्छा, और उसको क्या किया जाएगा, प्रोहिबिट किया जाएगा और कॉम्बिनेशन को वॉइड बुलाया जाएगा। सीधा सीधा प्रोहिबिट नहीं कर रहे आपको, अगर आप लिमिट्स के ऊपर जा रहे हो, अगर आप क्या कर रहे हो, लिमिट्स के ऊपर जा रहे हो और उसके वजह से क्या हो रहा है, appreciable adverse effect on competition हो रहा है, उसकी वजह से क्या हो रहा है, appreciable adverse effect on competition हो रहा है, तो आपको रोका जाएगा। तो आपको क्या किया जाएगा, रोका जाएगा। अब बच्चों का सबसे भयंकर डाउट, बच्चों का सबसे भयंकर डाउट, इतने मैसेजेस आते हैं ना, सर सेक्शन फाइव नहीं समझा, सर सेक्शन फाइव नहीं समझा। अभी तक तुम लोग को इतना समझा कि सेक्शन फाइव में बोला क्या गया है। सेक्शन फाइव में they are talking about combinations. Sir combination मतलब take over, indirect take over, merger, amalgamation, ठीक है, इन सब का बात हो रहा है। अब मेरे को एक बात बताना, एक सिंपल सा बात बताना, एक चिंटू है, और एक मिंटू है, ठीक है। अच्छा, इसका एक दुकान है, एक शॉप है, एक होटल है, ठीक है, एक होटल है। ओयो होटल नहीं रे पापी लोग, नॉर्मल होटल है, ठीक है। अच्छा, मिंटू का भी क्या है, एक होटल है। मिंटू का भी क्या है, एक होटल। अब ये लोग ने क्या किया, चिंटू मिंटू ने ना मर्जर कर लिया, मर्जर, मर्जर कर लिया। क्या पूरे इंडिया के होटल इंडस्ट्री में मोनोपोली क्रिएट हो जाएगा क्या? बोलो बोलो, क्या पूरे इंडिया के होटल इंडस्ट्री में मोनोपोली क्रिएट हो जाएगा? या फिर एक सैड है और एक बैड है, इसका एक ग्रोसरी का दुकान है, इसका एक ग्रोसरी का दुकान है, अब सैड बैड एक हो गए, सैड बैड एक हो गए, तो क्या इससे पूरे इंडिया में ग्रोसरी, ग्रोसरी के चेन में मोनोपोली क्रिएट हो जाएगा? हाँ नहीं। घंटी बजा क्या, घंटी बजा क्या? सीसीआई बिग फिश को टारगेट करेगा, स्मॉल फिश को टारगेट करेगा? ऑब्वियसली बिग फिश को रे। समझो यार बात को तुम लोग। अरे भाई मोनोपोली कब क्रिएट होगा? जब बड़े प्लेयर्स का मर्जर हो रहा है, छोटे प्लेयर्स का मर्जर हो रहा है? बड़े प्लेयर्स का मर्जर हो रहा है, यस और नो? ठीक है, वापस से सुनना मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ध्यान देना मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, तुम लोग को समझ रहा नहीं है। अगर सेक्शन 5 नहीं समझा ना तो कुछ मतलब नहीं Competition Act पढ़ के, ठीक है। क्या बोल रहा हूँ देखो, यहाँ पर सीसीआई जो है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, ये कॉम्बिनेशन को रेगुलेट तो करेगा, लेकिन भाई बड़े कॉम्बिनेशन को रेगुलेट करना है या छोटे कॉम्बिनेशन को रेगुलेट करना है? बड़े कॉम्बिनेशन को, क्योंकि मोनोपोली भी किससे होगा भाई? बड़े कॉम्बिनेशन से, छोटे कॉम्बिनेशन से मोनोपोली होने वाला नहीं है। समझ रहे हो मैं क्या बोलने का कोशिश कर रहा हूं तुमको? ठीक है, अब, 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 अब ध्यान देना, ध्यान देना, ध्यान देना, ठीक है। अगर देखो आपको पता होगा रिसेंटली वोडाफोन और आइडिया का मर्जर हुआ था, है ना बच्ची? रिसेंटली क्या हुआ था, वोडाफोन और आइडिया का क्या हुआ था, मर्जर हुआ था। तो ये वोडाफोन आइडिया का जो मर्जर हुआ है, क्या ये लोग ने भी सीसीआई का अप्रूवल लिया रहेगा क्या? द आंसर इज यस, क्योंकि बड़ा मर्जर है, क्योंकि है बड़ा बड़ा बहुत बड़ा मर्जर, ठीक है। अब सर बड़ा मर्जर मतलब क्या? बड़ा मर्जर मतलब क्या? कब बड़ा मर्जर बोला जाएगा उसको? तो बड़ा मर्जर बोलने के लिए दो चीजें, एक है असेट्स या तो टर्नओवर। क्या बोलते हैं क्या? या तो असेट्स या तो टर्नओवर। अगर आपका असेट्स एक लिमिट क्रॉस करता है या आपका टर्नओवर एक लिमिट क्रॉस करता है तो उसको क्या बुलाया जाएगा? उसको बुलाया जाएगा बड़ा मर्जर, बड़ा कॉम्बिनेशन। और बड़ा कॉम्बिनेशन बिना सीसीआई के अप्रूवल के पूरा नहीं हो सकता। आई रिपीट, बड़ा कॉम्बिनेशन बिना सीसीआई के अप्रूवल के पूरा नहीं हो सकता। अगर आप लोग बड़ा कॉम्बिनेशन का बात कर रहे हो बेटा, तो वापस बोल रहा हूं कि अगर आपका कॉम्बिनेशन बड़ा किस बेसिस पर बताया लोग ने, बड़ा किसके बेसिस पर क्लासिफाई कर रहे हैं? दो बेसिस पर, एक एसेट्स और एक टर्नओवर। अगर आपका एसेट्स एक लिमिट के ऊपर जाता है या तो आपका टर्नओवर एक लिमिट के ऊपर जाता है, तो आपको कंपलसरी सीसीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा।
क्या बोल दिया गया? कंपलसरी क्या लेना पड़ेगा बेटा? सीसीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा, ठीक है। अब यहां पर सर क्या है लिमिट, क्या है लिमिट देखना, पहले देखना क्या बोल रहा हूं। पर्टिकुलर्स में लिखा है इंडिया, यानी कॉम्बिनेशन कहां पर हो रहा है? इंडिया में। फिर लिखा है in India and outside India, मतलब कॉम्बिनेशन में एक पार्टी बाहर का है। क्या बोला मैंने? इंडिया मतलब देखो कॉम्बिनेशन दो पार्टी के बीच में होगा ना, तो दोनों पार्टी, दोनों पार्टी कहां का है? इंडिया का। अच्छा, in India and outside India मतलब एक इंडिया का है और एक फॉरेन का है, एक इंडिया का और एक क्या है? फॉरेन का। सब बताऊंगा, सब बताऊंगा, मेरे साथ रुकना, ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा देखो क्या लिखा है अभी, लिखा है नो ग्रुप यानी एंटरप्राइज लेवल, या लिखा है ग्रुप, नो ग्रुप या नो ग्रुप, नो ग्रुप या group level, sorry no group या ग्रुप। अब ध्यान देना, अगर वोडाफोन का मर्जर हो रहा है आइडिया से, तो ये कंपनी टू कंपनी का मर्जर है। ये किसका मर्जर है? कंपनी टू कंपनी का मर्जर है। तो कहना है कि एंटरप्राइज लेवल है, ये क्या है बेटा? एंटरप्राइज लेवल है। और ये मर्जर दोनों कंपनी कहाँ की है? इंडिया की, तो ये इन इंडिया का बात हो रहा है। क्या हो रहा है बेटा? इन इंडिया का बात हो रहा है। I repeat, किसका बात हो रहा है? इन इंडिया का, ठीक है। अच्छा, तुम लोगों को दिखता होगा यहाँ पर, या शायद मैंने मेरे पीछे लिख दिया है, मैं वापस से लिख देता हूँ, मैं वापस से लिख देता हूँ, ठीक है। एंटरप्राइज मतलब क्या होता है, ध्यान देना, ठीक है। एंटरप्राइज, एंटरप्राइज लेवल यानी नो ग्रुप लेवल क्या होता है, ध्यान देना। अगर वोडाफोन या आइडिया का जो मर्जर हुआ है, ठीक है, ये भी एक कंपनी है, ये भी एक कंपनी है, that means ये लोग एंटरप्राइज लेवल पर है ना, ये लोग क्या है बेटा? एंटरप्राइज लेवल पर है, ठीक है। अब एंटरप्राइज लेवल पे है और ये दोनों का मर्जर कहां पर हो रहा है? इंडिया में। दोनों इंडिया के ना भाई, दोनों क्या है? इंडिया के। तो इनको सीसीआई से अप्रूवल कब चाहिए? जब ये लोग लिमिट क्रॉस कर दे। अब बड़ा किस बेसिस पर बोला गया है? या तो असेट्स या तो टर्नओवर, है ना। आपको बड़ा किस बेसिस पर बोला गया है? या तो आपका असेट ज्यादा है या तो आपका टर्नओवर ज्यादा है, ठीक है। अब ध्यान देना मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, ठीक है। आओ इधर लिखा है अगर आपका असेट 2000 करोड़ से ज्यादा है या अगर आपका टर्नओवर 6000 करोड़ से ज्यादा है, I repeat, if your assets is more than 2000 crore और your turnover is more than 6000 crore, तो आपको सीसीआई का कंपलसरी अप्रूवल लेना पड़ेगा मर्जर करने के पहले। मर्जर करने के पहले आपको सीसीआई का कंपलसरी अप्रूवल लेना पड़ेगा। ध्यान से सुनना। अब ये जो 2000 करोड़ और 6000 करोड़ है, ये आफ्टर मर्जर देखना है, क्या देखना है? आफ्टर, मतलब वोडाफोन आइडिया का मिला के, I repeat, Vodafone, Vodafone Idea का मिला के अगर असेट 2000 करोड़ के ऊपर जाता है या टर्नओवर 6000 करोड़ के ऊपर जाता है, तब हमें सीसीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा। यानी ये जो 2000 करोड़ या 6000 करोड़ है, ये मैं इंडिविजुअली देखने वाला हूं या अग्रीगेट देखने वाला हूं? ये अग्रीगेट देखने वाला हूं। अग्रीगेट मतलब जो भी पार्टीज है कॉम्बिनेशन में, सपोज तीन चार कंपनी का मर्जर हो रहा है, सपोज तीन चार कंपनी का मर्जर हो रहा है, तो तीन चार कंपनी का मिला के देखना है कि 2000 करोड़ क्रॉस हो रहा है या 6000 करोड़ क्रॉस हो रहा है या नहीं। ये मैंने एंटरप्राइज लेवल का बात किया। अब बात हो रहा है ग्रुप लेवल का। क्या बात हो रहा है? ग्रुप। अब ग्रुप लेवल में क्या होता है मालूम है क्या? दोनों में से कोई एक पार्टी ग्रुप है। जैसे अगर Reliance group is acquiring Tata group, तो ये ग्रुप, ग्रुप लेवल में आ जाएगा। ये किधर आ जाएगा? ग्रुप लेवल में। या फिर Reliance group is acquiring Tata Motors, पूरा टाटा ग्रुप नहीं, सिर्फ टाटा मोटर्स, तो ये भी कहां आ जाएगा? ग्रुप लेवल में आ जाएगा। मतलब या तो दोनों पार्टी ग्रुप है या तो दोनों में से कोई एक पार्टी ग्रुप है, बराबर बोला ना? या तो दोनों पार्टी ग्रुप है या तो दोनों में से कोई एक पार्टी ग्रुप है, तो ग्रुप लेवल पे आ जाएगा। अब बात समझो, अगर एक इंडिविजुअल कंपनी का दूसरे इंडिविजुअल कंपनी से मर्जर हो रहा है, अमालगमेशन हो रहा है, टेक ओवर हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो वहां पर लिमिट्स कितना देखना है अपने को? मोर देन 2000 करोड़ या मोर देन 6000 करोड़। 2000 crore is for assets, 6000 crore is for turnover. अच्छा, लेकिन अगर ग्रुप इन्वॉल्व है तो ग्रुप का जो टर्नओवर वो और जो असेट्स है वो कम होगा या ज्यादा होगा बेटा? ग्रुप समझता है? ग्रुप, ग्रुप मतलब एक कंपनी नहीं, बहुत सारी कंपनी होगी उसके अंदर। ग्रुप का मतलब एक कंपनी नहीं बेटा, बहुत सारी कंपनी होगी उसमें, तो लिमिट भी बढ़ना चाहिए ना बेटा, है ना, लिमिट भी बढ़ना चाहिए। तो ग्रुप लेवल पे क्या बोल दिया गया है? ग्रुप लेवल पे बोला है आपका asset should be greater than 8000 crore या turnover should be more than 24,000 crore. Turnover should be more than what? 24,000 crore. ये किसका बता रहे हैं ये लोग? ये लोग इंडिया का बता रहे हैं। ये लोग किसका बता रहे हैं बेटा? इंडिया का बता रहे हैं, ठीक है। अब ध्यान देना क्या बोला है, जब आप लेफ्ट से राइट में जाओगे तो इंटू थ्री करना है, और जब आप ऊपर से नीचे आओगे तो आपको इंटू फोर करना है। देखो two into three six, two into four eight, समझ रहा है? फिर six into four twenty four, clear है? अभी मैंने क्या बोला, याद कैसे रखना, ध्यान देना। कॉम्बिनेशन हो रहा है, अब कॉम्बिनेशन हो सकता है या तो इन इंडिया या तो आउटसाइड इंडिया। अब तक मैंने आपको क्या सिखाया? इन इंडिया वाला, है ना। अब तक मैंने आपको क्या सिखाया? In India. In India में दो तरीके होते हैं, या तो individual company to individual company, या तो फिर दोनों में से कोई एक पार्टी ग्रुप है। दिमाग में इतना बिठा के रखना कि इंडिविजुअल का लिमिट कम होगा, ग्रुप का ऑब्वियसली ज्यादा होगा, because group company तो बहुत सारी कंपनी इंक्लूड करती है ना।
ग्रुप कंपनी जो है बेटा वो बहुत सारी कंपनी इंक्लूड करती है, ठीक है। अब इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल है तो लिमिट क्या है, मोर देन 2000 करोड़ असेट्स और मोर देन 6000 करोड़ टर्नओवर। दोनों में से कोई एक भी लिमिट ज्यादा है तो आपको सीसीआई का अप्रूवल पहले लेना पड़ेगा। और लिखा है ना बीच में और, ठीक है। अच्छा ग्रुप लेवल है तो मोर देन, नीचे आने के टाइम कितना है, इंटू फोर ना, तो मोर देन 8000 करोड़ और मोर देन 24,000 करोड़। क्लियर है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं तुम लोग को? इंडिया में कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब लिखा है in India and outside India, क्या लिखा है? In India and outside India. मतलब समझो बात को, अभी हो रहा क्या है, जैसे अभी रिसेंटली मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल लूंगा, ये तो रिवीजन लेक्चर है, नहीं तो अपने पास केस लॉस का भंडार है, एक लेक्चर में सिर्फ केस लॉस डिस्कस करता हूँ, प्रैक्टिकल जो हो चुके, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। अ, आपको पता है वॉलमार्ट ने फ्लिपकार्ट को खरीदा, पता है ना? वॉलमार्ट ने क्या किया बेटा, फ्लिपकार्ट को खरीदा। अब वॉलमार्ट कहाँ का पार्टी है? यूएसए का। और फ्लिपकार्ट कहाँ का है बेटा? इंडिया का, है ना। Binny Bansal, Sachin Bansal, in the year 2005-6 उन्होंने कंपनी बनाई थी फ्लिपकार्ट, फिर बेच दिया इसको वॉलमार्ट को। ये वॉलमार्ट को ही बेचा ना, ये वॉलमार्ट को ही बेचा, बराबर ना, वॉलमार्ट को ही बेचा, ठीक है। अब वॉलमार्ट यूएसए का है, फ्लिपकार्ट इंडिया का है। वॉलमार्ट का पूरा वर्ल्ड में बिजनेस है, फ्लिपकार्ट का सिर्फ इंडिया में बिजनेस है। समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं अभी? तो अगर वॉलमार्ट ने फ्लिपकार्ट को खरीदा, वॉलमार्ट ने फ्लिपकार्ट को खरीदा, तो क्या इंडिया में भी मोनोपोली हो सकता है? हाँ, अगर बड़ा बड़ा कंपनी तो बिल्कुल मोनोपोली हो सकता है। तो अब अगर, अगर, अगर एक फॉरेन वाला इंडियन वाले को एक्वायर कर रहा है या इंडियन वाला फॉरेन वाले को एक्वायर कर रहा है, सी एक बात समझना, Competition Act का ज्यूरिसडिक्शन सिर्फ इंडिया में ही नहीं फॉरेन में भी होता है। मतलब क्या होता है, सी अगर इंडिया में कोई अग्रीमेंट से एंटी कॉम्पिटिटिव चीजें हो रही है तो, तो सीसीआई बीच में आएगा ही आएगा। बट अगर आप इंडिया के बाहर कोई एग्रीमेंट कर रहे हो जिसकी वजह से इंडिया में एंटी कॉम्पिटिटिव चीजें हो रही है, तो इंडिया का सीसीआई के पास ये भी अथॉरिटी है कि बाहर वालों का भी तबला बजा सकता है, इतना अथॉरिटी है, ठीक है। अब यहां पर वॉलमार्ट और फ्लिपकार्ट का मर्जर हो रहा है, वॉलमार्ट का और फ्लिपकार्ट का मर्जर हो रहा है, तो अब हम रुपीज में नहीं देखेंगे भाई, हम रुपीज में नहीं, हम डॉलर्स में देखेंगे। हम किस में देखेंगे? डॉलर्स में। अगेन मर्जर दो लेवल पे हो सकता है, या तो कंपनी टू कंपनी, या तो ग्रुप टू कंपनी, या तो ग्रुप टू ग्रुप। अगर ग्रुप टू ग्रुप है तो, और या, और या तो ग्रुप टू ग्रुप है या तो ग्रुप टू कंपनी है, तो ये कहां पे आ जाएगा? ग्रुप लेवल पे। अच्छा कंपनी टू कंपनी तो क्या आ जाएगा? नो ग्रुप, यानी एंटरप्राइज लेवल पर। क्लियर है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? ठीक है। अब क्या लिखा है देखो, in India and outside India. क्या लिखा है? In India and outside India. अगर आप नो ग्रुप हो, नो ग्रुप मतलब आप इंडिविजुअल लेवल पे हो, तो आपका asset should be greater than US dollar 1 billion.
जिसमें से कम से कम 1000 करोड़, जिसमें से एटलीस्ट ग्रेटर देन 1000 करोड़, यानी कम से कम 1000 करोड़ से ज्यादा इंडिया से होना चाहिए। या फिर टर्नओवर यूएस डॉलर 3 बिलियन, जिसमें से कम से कम 3000 करोड़ से ज्यादा इंडिया से होना चाहिए। इंडिया से जितना होना चाहिए ना वो रुपीज में दिया, इंडिया से जितना होना चाहिए वो किसमें दिया है, रुपीज में दिया। या फिर ग्रुप है ना ग्रुप, तो ग्रुप में यूएस डॉलर कितना हो गया ये 4 बिलियन, जिसमें से 1000 करोड़ इंडिया का होना चाहिए। या फिर उधर जाओगे तो 12 बिलियन, जिसमें से 3000 करोड़ इंडिया का होना चाहिए। इन शॉर्ट ये 1000 करोड़ 3000 करोड़ ये सेम है यहाँ पर इंडिया वाला। नहीं समझेगा तुम लोग को, ध्यान देना यहाँ पर, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, ध्यान देना, एकदम ध्यान देना, ठीक है। फ्लिपकार्ट और वॉलमार्ट का मर्जर हुआ, फ्लिपकार्ट का और वॉलमार्ट का क्या हुआ बेटा, मर्जर हुआ, ठीक है ना। फ्लिपकार्ट का असेट्स है ना, असेट्स, फ्लिपकार्ट का असेट्स इज 800 करोड़, कितना है 800 करोड़। वॉलमार्ट का, वॉलमार्ट का असेट्स इज 3 बिलियन यूएस डॉलर, कितना है 3 बिलियन यूएस डॉलर। अच्छा मर्जर के बाद कितना हो जाएगा, 3 बिलियन यूएस डॉलर प्लस 800 करोड़, और अपना लिमिट कितना है यहां पर अभी एंटरप्राइज लेवल पे 1 बिलियन एसेट्स का, लेकिन वॉलमार्ट का ऑलरेडी कितना है 3 बिलियन यूएस डॉलर, और एसेट्स कितना है इंडिया वाला फ्लिपकार्ट का 800 करोड़। तो यहां पर सीसीआई का अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है, बिकॉज इंडिया से कम से कम 1000 करोड़ से ज्यादा नहीं है, ठीक है। समझो बात को, समझो बात को। सी मोनोपोली तभी क्रिएट होगा जब वॉलमार्ट का इंडिया में बिजनेस है और जिसको वो इंडिया में एक्वायर कर रहा है वो बड़ा है। जैसे फ्लिपकार्ट इंडिया में बड़ा है लेकिन उसका असेट्स कितना हो रहा है 800 करोड़, यहाँ पर लिमिट कितना दिया गया है मोर देन 1000 करोड़ का लिमिट दिया। कितना दिया बेटा, मोर देन 1000 करोड़ का लिमिट। समझो बात को, समझो बात को। अब ये वॉलमार्ट 3 बिलियन यूएसडी कमाता है, ठीक है। अब मर्जर होने के बाद कितना होने वाला है, 3 बिलियन प्लस 800 करोड़। लेकिन वॉलमार्ट जो 3 बिलियन का एसेट्स है ना उसका, उसमें से, उसमें से 300 करोड़ का एसेट्स कहां से कमाता है वो, इंडिया से। तो अब उसका इंडिया से कितना निकल रहा है 1100 करोड़, और ओवरऑल कितना हो रहा है 3 बिलियन यूएसडी हो रहा है। तो ये तो 1 बिलियन से ज्यादा ही है, प्लस इंडिया से भी 1000 करोड़ से ज्यादा है। तो क्या अब यहां पर सीसीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा? The answer is yes sir, अब सीसीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा, ठीक है। समझ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं तुम लोग को? तो ध्यान देना, अगर नो ग्रुप का बात हो रहा है तो यहां तो पहले डॉलर्स में बात हो, बिलियन ना, बिलियन डॉलर्स, बिलियन डॉलर्स, समझ रहा है, फट जाएगा तुम लोग का कैलकुलेटर, बिलियन डॉलर्स का बात हो रहा है, ठीक है। तो अगर आप इंडिविजुअल लेवल पर हो, एंटरप्राइज लेवल पर हो, तो मोर देन 1 बिलियन डॉलर, या तो टर्नओवर मोर देन 3 बिलियन डॉलर्स। अच्छा, एसेट्स में कम से कम 1000 करोड़ से ज्यादा इंडिया से होना चाहिए, या तो टर्नओवर कम से कम 3000 करोड़ से ज्यादा इंडिया से होना चाहिए, यानी इंडिया से कमाया रहना चाहिए। अच्छा, अगर यही आप ग्रुप में चले जाते हो तो इंटू फोर कर देना, नीचे आने के टाइम इंटू फोर कर देना, तो 1 का कितना हो जाएगा 4 और 3 का कितना हो जाएगा 12। लेकिन याद रखना इंडिया से जितना कमाना है वो सब जगह सेम ही है, इंडिया से जितना कमाना है वो क्या है, सब जगह सेम ही है, 1000 करोड़, 3000 करोड़, 1000 करोड़, 3000 करोड़। यानी आपको सिर्फ ग्लोबल नहीं देखना है, आपको इंडिया से भी कितना निकल रहा है वो भी देखना है। और एक एग्जाम्पल, और एक एग्जाम्पल ध्यान देना, और एक एग्जाम्पल, ठीक है। सी फॉर एग्जाम्पल एक्स कंपनी, ये कहाँ का है, इंडिया का, एंड वाई कंपनी ये कहाँ का है, से यूएसए का, ठीक है। एक्स कंपनी और वाई कंपनी, एक इंडिया का है एक यूएसए का है, ठीक है। अब इनका क्या हो रहा है बेटा, मर्जर हो रहा है। क्या हो रहा है, मर्जर हो रहा है। अच्छा, एक्स कंपनी इंडिया से कितना कमाता है मालूम है, 0.3 बिलियन यूएस डॉलर। मतलब इंडिया में असेट्स है इनका, A is for assets and T is for turnover. Turnover कितना है इनका, सो फॉर एग्जांपल 1.5 बिलियन यूएसडी, कितना है, 1.5 बिलियन यूएसडी, ठीक है। अच्छा, अब वाई कंपनी कितना कमाता है, वाई कंपनी का एसेट इज, uh, से फॉर एग्जांपल 1.2 बिलियन यूएसडी और टर्नओवर कितना है इनका, फॉर एग्जांपल 2.5 बिलियन यूएसडी। अब अगर इनका मर्जर हो रहा है तो पोस्ट मर्जर क्या सीन है भाई, पोस्ट मर्जर यानी मर्जर के बाद क्या सीन है, सो 1.2 प्लस 0.3 is equal to 1.5 billion USD, correct. 1.5 plus 2.5 is equal to 4 billion USD. तो क्या ये लोग लिमिट क्रॉस कर रहे हैं, क्या इनको अप्रूवल लेना पड़ेगा? हाँ भाई, क्योंकि लिमिट क्या है सर, मोर देन 1 बिलियन या मोर देन 3 बिलियन। तो मोर देन 1 बिलियन भी क्रॉस हो रहा है, मोर देन 3 बिलियन भी क्रॉस हो रहा है। बट अगर ये लोग इंडिया से अगर 1000 करोड़ से ज़्यादा असेट नहीं कमाते या 3000 करोड़ से ज़्यादा टर्नओवर नहीं कमाते तो ये लोग को अप्रूवल लेने का ज़रूरत नहीं। तो इन शॉर्ट अगर ग्लोबल लेवल पे भी मर्जर हो रहा है, ग्लोबल लेवल पे भी मर्जर हो रहा है, तो आपको देखना है कि इंडिया से कितना कमाया जा रहा है। आपको देखना है कि इंडिया से, अगर इंडिया से ज्यादा कमाया जा रहा है, ग्लोबल तो देखना ही देखना है भाई साहब, ये ग्लोबल तो देखना ही देखना है ना आपको, लेकिन साथ ही साथ आपको इंडिया से कितना कमाया जा रहा है ये भी ध्यान देना होगा। समझ रहे हो कितना जबरदस्त लिमिट बनाया, ठीक है, एकदम इजी, याद हो गया अपने को, मुंह पे रहना चाहिए अपने, ठीक है। ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ, ये हटा देता हूँ सब, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा, है ना। अच्छा ध्यान देते हैं, अरे एकदम सिंपल है रे, कोई टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा मैंने क्या बोला, कॉम्बिनेशन हो रहा है। अब आपको तो ये पता चल गया ना कि दो बड़े बड़े लोग का कॉम्बिनेशन होगा तो अप्रूवल लेना पड़ता है सीसीआई के पास जाके, ठीक है। अब कॉम्बिनेशन के दो तरीके, एक इन इंडिया, एक आउटसाइड इंडिया। आई रिपीट, ठीक है, क्या बोल रहा हूं मैं, कॉम्बिनेशन के, अरे क्यों जूम हो रहा है, हाँ ठीक है। अब कॉम्बिनेशन के दो तरीके हैं, कॉम्बिनेशन के बेटा दो तरीके हैं, एक है बेटा इन इंडिया और एक है, एक है ग्लोबल लेवल पर, ठीक है। ग्लोबल लेवल पर हम लोग डॉलर्स में देखेंगे, इंडिया में कैसे देखेंगे, रुपीस में देखेंगे। अच्छा, इन इंडिया में भी दो तरीका होता है, एक इंडिविजुअल कंपनी लेवल, एक ग्रुप लेवल। इधर भी इंडिविजुअल कंपनी लेवल और ग्रुप लेवल। अच्छा, आपको देखना किसके बेसिस पर है, असेट्स या टर्नओवर, असेट्स या टर्नओवर। तो इंडिविजुअल में असेट्स कितना होना चाहिए, ग्रेटर देन 2000 करोड़, है ना, 2000 करोड़ से ज्यादा होना चाहिए, या फिर टर्नओवर, टर्नओवर, टर्नओवर कितना होना चाहिए, 6000 करोड़ से ज्यादा होना चाहिए। बट ये आप ग्रुप का देखोगे तो 8000 करोड़ से ज्यादा होना चाहिए और 24000 करोड़ से ज्यादा होना चाहिए। और यहां पर लिमिट कितना है, इंडिविजुअली 1 बिलियन यूएसडी या तो 3 बिलियन यूएसडी, और यहां पर कितना हो जाएगा 4 बिलियन या तो 12 बिलियन, जिसमें से ये चारों जगह पर इंडिया से कितना आना चाहिए कम से कम मोर देन 1000 करोड़ रुपीस या तो more than 3000 crore rupees, 3000 in case of turnover and 1000 in case of assets. Simple. तो यहां पर आ जाओ, लिमिट कितना है, कैसे याद रखना है, 2 6 8 24, 2 6 8 24, 1 billion, 3 billion, 4 billion, 12 billion, out of which 1000 crore should be in India और more than 3000 crore should be in India. समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ तुम लोग को? इजी है लिमिट, एकदम इजी लिमिट है, एकदम इजी लिमिट है। सिर्फ आपको याद रखना है पहले तो कैसे क्लासीफाई करना है, combination, India level, global level. India में भी individual level, group level, global भी individual level, group level. Group के लिए हमेशा लिमिट ज्यादा होगा और याद रखना टर्नओवर का लिमिट हमेशा ज्यादा होता है, बिकॉज टर्नओवर क्या होता है आपका, सेल्स होता है ना, और सेल्स हमेशा कंपनी ज्यादा ही करती है। क्लियर है मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? और ये जो भी आपको अमाउंट देखना है वो एक कंपनी का, सिर्फ एक कंपनी का है, सिर्फ दूसरे कंपनी का नहीं, ये दोनों कंपनी का मर्ज करके देखना, दोनों कंपनी का कितना, सॉरी दोनों कंपनी का कितना हो रहा है आपको ये देखना है। क्लियर है मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ तुम लोग को अभी? यस और नो? ठीक है, तो और एक बार, और एक बार, मर्जर हो रहा है, मर्जर या तो इंडिया लेवल पर हो रहा है या तो ग्लोबल लेवल पर है। इंडिया लेवल में दो तरीके हैं, या तो ग्रुप या तो इंडिविजुअल। अगर इंडिविजुअल है तो 2000, 6000, ग्रुप है तो 8000, 24000। सिर्फ फॉरेन में डॉलर्स में देखना है 1 बिलियन यूएसडी या 3 बिलियन यूएसडी, या तो 4 बिलियन यूएसडी या तो 24 बिलियन यूएसडी, सॉरी 12 बिलियन यूएसडी, जिसमें से 1000 करोड़ से ज्यादा इंडिया से होना चाहिए या तो 3000 करोड़ से ज्यादा इंडिया से होना चाहिए। डन। अब इतना ही नहीं, अगर इतने से काम हो जाता तो तुम लोग को मेरा जरूरत नहीं पड़ता, ठीक है, तुम लोग को मेरा जरूरत नहीं पड़ता। नहीं, इतना नहीं, गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन लाया, क्या लाया गवर्नमेंट ने? एक नोटिफिकेशन। कब लाया? मार्च 2017, टू बी प्रिसाइज 27 मार्च 2017 को लाया बेटा। कब लाया? 27 मार्च 2017 को एक नोटिफिकेशन लाया और बोला गया कि हम लोग आप पर इतना जुल्म नहीं करेंगे, हम लोग आपके साथ इतना स्ट्रिक्टनेस मेंटेन नहीं करेंगे, हम थोड़ा आपको एग्जेम्पशन देंगे, हम थोड़ा आपको लिबर्टी देंगे, ठीक है। सपोज सी, अगर एक्स कंपनी वाई कंपनी को खरीद रही है तो एक्स को बुलाया जाता है एक्वायरर और वाई कंपनी को बुलाया जाता है टारगेट कंपनी। वाई कंपनी को क्या बुलाया जाएगा? टारगेट कंपनी बुलाया जाएगा और एक्स को क्या बुलाया जाएगा? एक्वायरर बुलाया जाएगा। I hope इतना क्लियर है तुम लोग को, ठीक है। अब, अब ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान देना, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, एकदम इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर टारगेट कंपनी का assets is up to 350 crore या फिर टारगेट कंपनी का टर्नओवर इज अप टू 1000 करोड़, तो आपको सीसीआई का अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है, तो आपको सीसीआई का अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है। I repeat, अगर, अगर, अगर टारगेट कंपनी का असेट, टारगेट कंपनी मतलब कौन? जिसको खरीदा जा रहा है। टारगेट कंपनी मतलब कौन? जिसको खरीदा जा रहा है, ठीक है। जैसे अगर मैं आपके कंपनी को खरीद रहा हूं तो मैं एक्वायरर, आपकी कंपनी टारगेट कंपनी, मैं एक्वायरर, आपकी कंपनी का बेटा टारगेट कंपनी। तो तुम्हारा टारगेट कंपनी का बेटा, तुम्हारा, तुम्हारा टारगेट कंपनी का अगर असेट 350 करोड़ तक है या टर्नओवर 1000 करोड़ तक है तो आपको अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है। I repeat, आपको क्या है? आपको अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है। समझो बात को, ठीक है। जब दोनों बड़ा कंपनी मर्ज होएगा ना तब मोनोपोली होता है। अब जो आपको खरीद रहा है वो बहुत बड़ा है, लेकिन आप एकदम चिंदी कंपनी हो, आप एकदम छोटे कंपनी हो, आपका असेट 350 करोड़ तक ही है या आपका टर्नओवर सिर्फ 1000 करोड़ तक ही है, तो फिर अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है। कैसे? ध्यान देना, ध्यान देना इधर पे। अरे सब बता दूंगा, अरे तुम लोग को टेंशन मत लो तुम लोग, ठीक है। अच्छा यहाँ पे ध्यान दो, ठीक है। आ, से वोडाफोन आइडिया का एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। वोडाफोन का असेट्स कितना है? असेट्स वोडाफोन का असेट्स है से, आ, 4000 करोड़ का, और इनका टर्नओवर कितना है? इनका टर्नओवर है 6000 करोड़ का। कितना है? 6000 करोड़ का, ठीक है। 6000 नहीं, चलो 7000 करोड़ का। कितना है भाई? अरे आजा आजा इरेजर आजा, हाँ कितना है बेटा? सेवन थाउजेंड करोड़ का। अच्छा, आइडिया का क्या है? आइडिया का क्या सीन है बेटा? आइडिया का असेट इज 200 करोड़ का और टर्नओवर इज 800 करोड़ का। टर्नओवर इज व्हाट? 800 करोड़ का, ठीक है। अब अगर इनका मर्जर हो जाए तो पोस्ट मर्जर सिचुएशन क्या रहेगी बेटा? पोस्ट मर्जर सिचुएशन क्या रहेगी? Assets is equal to 4200 crore. Post merger मतलब वोडाफोन प्लस आइडिया कितना जाएगा? 4200 करोड़ और टर्नओवर कितना हो जाएगा? 7800 करोड़। अब याद रखना, मैंने आपको बताया था इंडिया लेवल पर अगर इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल मर्जर हो रहा है तो लिमिट क्या है? मोर देन 2000, मोर देन 6000। क्या ये 2000 6000 को क्रॉस कर रहा है? हाँ। अब आप चालू हो जाओगे चिल्लाना, सीसीआई का अप्रूवल लो, सीसीआई का अप्रूवल लो। द आंसर इज सीसीआई का अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है। सीसीआई का अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है, क्योंकि टारगेट कंपनी है ना, उसका असेट 2000 करोड़, 200 करोड़, 800 करोड़ है, यानी it is less than 350 crore and it is less than 100 crore. समझ रहा मैं क्या बोल रहा हूं? एग्जेम्पशन जो आपको दिया जा रहा है, आई रिपीट, आपको जो एग्जेम्पशन दिया जा रहा है वो कब दिया जाएगा? जब टारगेट कंपनी छोटा है। जब क्या है? टारगेट कंपनी छोटा है। समझ रहे हो? आओ अच्छा, फिर यहां पर देखना कितने साल के लिए एग्जेम्पशन दिया जा रहा है? 5 इयर्स के लिए। यानी 27 मार्च 2017 से 5 इयर्स काउंट कर लूं तो इट विल बी 27 मार्च 2022। तो यहां तक आपको एग्जेम्पशन मिलने वाला है। और अभी आप लोग जो एग्जाम दे रहे हो जून 21 या दिसंबर 21 या जो भी दोगे अभी आने वाला एग्जाम, तो उसमें तो आप कवर्ड हो, ये एग्जेम्पशन आपके एग्जाम के लिए भी एप्लीकेबल है, ठीक है। फिर ग्रुप कब माना जाता है? सी, ग्रुप क्या होता है मालूम है क्या? जब एक कंपनी, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है, जब एक्स कंपनी वाई कंपनी में 26% या उससे ज्यादा होल्ड करती है, 26% या उससे ज्यादा होल्ड करती है, तो एक्स और वाई कंपनी को ग्रुप कंपनी माना जाएगा। क्या माना जाएगा? ग्रुप कंपनी। यानी एक कंपनी अगर दूसरे कंपनी में 26% से ज्यादा होल्ड करती है तो उसको ग्रुप कंपनी माना जाता है। या फिर मेरी company for example Reliance, Reliance Industries, वो 10 कंपनी में 26, 26, 26 होल्ड करती है, तो 10 कंपनी को मिला के क्या बुलाया जाएगा? ग्रुप कंपनी बुलाया जाएगा। बट यहां पर ग्रुप को भी एग्जेम्पशन दिया, बोला अगर एक कंपनी दूसरे कंपनी में लेस देन 50% तक एक्वायर करती है तो उसको हम लोग सेक्शन 5 के लिए ग्रुप नहीं मानेंगे, उसको हम लोग सेक्शन 5 के लिए ग्रुप नहीं मानेंगे। सर बहुत डिफिकल्ट लग रहा है ये, बहुत डिफिकल्ट लग रहा है। अरे चिंदी है यार, एकदम इजी है, ठीक है, ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं। नॉर्मली ग्रुप कब माना जाता है? नॉर्मली ग्रुप कब माना जाता है? जब मेरी कंपनी आपके कंपनी में 26% होल्ड कर रही है।
या उससे ज्यादा होल्ड कर रही है तो ग्रुप माना जाएगा। बट यहां पर एग्जेम्पशन क्या दे दिया है, अगर एक्स कंपनी वाई कंपनी में 26% होल्ड कर रही है तो वो ग्रुप नहीं है, 37 होल्ड कर रही है 37% वो ग्रुप नहीं है, 48% होल्ड कर रही है वो ग्रुप नहीं है, 49% होल्ड कर रही है वो ग्रुप नहीं है, 49.99% होल्ड कर रही है वो ग्रुप नहीं है। अगर वो 50% होल्ड कर रही है तब वो ग्रुप है। ये एग्जेम्पशन कहाँ दिया है? सेक्शन 5 में एक नोटिफिकेशन आया था 27 मार्च 2017 को। बोला देखो अगर ग्रुप सी, अगर आप ग्रुप हो गए ना तो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर आपको ज्यादा वाला लिमिट देखना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ज्यादा वाला लिमिट देखना पड़ेगा। तो आप ग्रुप हो कि नहीं ये कैसे पता चलता है? नॉर्मली कि आप एक कंपनी में, एक कंपनी दूसरे कंपनी में 26% ज्यादा होल्ड कर रही है। नॉर्मली, नॉर्मली ग्रुप का मतलब ये होता है कि एक कंपनी दूसरे कंपनी में 26% या उससे ज्यादा होल्ड कर रही है। बट Competition Act में यहां पर जो एग्जेम्पशन दिया है वहां पर ग्रुप का लिमिट 26% से बढ़ाकर कितना कर दिया है, 49.99%। यानी 49.99 तक करोगे तो आप ग्रुप नहीं माने जाओगे सेक्शन 5 के एग्जेम्पशन के लिए। सेक्शन 5 के एग्जेम्पशन के लिए आप ग्रुप नहीं माने जाओगे। लेकिन अगर आप, अगर आप 49.99 के ऊपर यानी 50% या उसके ऊपर होल्ड कर रहे हो तो फिर आपको ग्रुप माना जाएगा। क्लियर है? इसके लिए मैंने ना एक चार्ट दे दिया आपको। इसके लिए मैंने क्या दे दिया, एक चार्ट दे दिया, बहुत सिंपल चार्ट बनाया, ठीक है। देखो क्या लिखा है, मैंने ना सब कवर नहीं किया लेकिन कुछ एग्जाम्पल्स कवर किए, ठीक है। क्या लिखा है, वैल्यू ऑफ असेट्स। असेट्स याद करना, असेट्स के पहले लिमिट याद रखना। आपको लिमिट याद है 2000 करोड़, 6000 करोड़, 8000 करोड़, 24000 करोड़, 1 बिलियन, 3 बिलियन, 4 बिलियन, 12 बिलियन, मुंह पे होना चाहिए। Out of which 1000 crore should be greater than 1000 crore should be in India और ग्रेटर देन 3000, uh, 3000 करोड़ शुड बी इन इंडिया। मुंह पे होना चाहिए ना लिमिट्स, ठीक है। अब तो असेट्स कितना है, देखो एक्वायरर प्लस टारगेट, यानी वोडाफोन एक्वायर कर रहा है, आइडिया को एक्वायर कर रहा है, तो एक्वायरर प्लस टारगेट, अगर उनका असेट्स अप टू 2000 करोड़ है, दोनों का मिला के 2000 करोड़ के नीचे है या 2000 करोड़ तक है, तो वैसे भी उनको सेक्शन 5 एप्लीकेबल नहीं होता, तो उनको सीसीआई का अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है। बट अगर उनका, अगर उनका असेट्स 2000 करोड़ के ऊपर जा रहा है, और अपना लॉ क्या बोलता है, ग्रेटर देन 2000 करोड़ इंडिविजुअल लेवल पर इंडिया में, तो अगर 2000 करोड़ के ऊपर जा रहा है तो उनको अप्रूवल लेना पड़ेगा। बट एक एग्जेम्पशन ला दिया है, अगर value of assets of target company is less than equal to यानी अप टू 350 करोड़, तो आपको अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है। लेकिन अगर value of assets of target company is greater than 350 crore तब आपको सेक्शन 5 एप्लीकेबल होगा। यानी मेरे पर सेक्शन 5 एप्लीकेबल है या नहीं, तो मैं पहले क्या देख रहा हूं, एसेट्स। अब अगर एसेट्स 2000 करोड़ तक है तो फिर देखने आगे बढ़ने का जरूरत ही नहीं है, मेरे को अप्रूवल नहीं लेना है। लेकिन फॉर एग्जाम्पल अगर मेरा एसेट्स कंबाइंड ना वैल्यू एक्वायरर और टारगेट का मिला के अगर 2000 करोड़ के ऊपर है तो अब मुझे दो ऑप्शन है। मेरे को पहले देखना है कि टारगेट कंपनी का कितना है। अगर टारगेट कंपनी का कम है, छोटा है, 350 करोड़ तक है, तो मैं एग्जेम्प्टेड हूं, मेरे को अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है, 5 साल के लिए एग्जेम्प्टेड हूं 27 मार्च से। लेकिन अगर मैं 350 करोड़ से ज्यादा है टारगेट कंपनी का, तो फिर मुझे अप्रूवल लेना पड़ेगा। सिंपल। नाउ नेक्स्ट, फिर देखो यहां पर टर्नओवर लिखा है। अगर टर्नओवर अप टू 6000 करोड़ तक है, टर्नओवर अप टू 6000, तो अप्रूवल लेने का बात ही नहीं आता है। लेकिन अगर 6000 करोड़ के ऊपर है तो मुझे देखना है टारगेट कंपनी का कितना है। समझो बात को, अगर 6000 करोड़ के ऊपर है तो मुझे क्या देखना है, टारगेट कंपनी का कितना है। अगर टारगेट कंपनी का टर्नओवर इज अप टू 1000 करोड़ तो अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है, but it is above 1000 crore तो फिर अप्रूवल लेना पड़ेगा। समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर पास आओ, पास आओ, मेरी सांसों में समाओ, पास आओ ना, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। एसेट्स और टर्नओवर अगर 2000 करोड़ के ऊपर जाएगा तो अप्रूवल कंपलसरी लेना पड़ता है, या तो 6000 करोड़ के ऊपर जाएगा तो कंपलसरी अप्रूवल लेना पड़ता है। हाँ जी बेटा, ठीक है। अब अगर 2000 करोड़ के नीचे है तो मुझे देखना ही नहीं है कुछ, मेरे को अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है। लेकिन 2000 करोड़ के ऊपर है तो मुझे देखना है कि मुझे एग्जेम्पशन एप्लीकेबल है या नहीं। और मुझे एग्जेम्पशन एप्लीकेबल कब होगा? जब मेरा टारगेट कंपनी का, दोनों का नहीं। देखो ये जो 6000 करोड़ है ना, ये मैं दोनों का देखता हूं, लेकिन एग्जेम्पशन के लिए सिर्फ किसका देखा जाएगा? टारगेट कंपनी का। तो अगर टारगेट कंपनी का एसेट्स इज अप टू 350 करोड़ तो मेरे को अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है, लेकिन उससे ज्यादा है तब मेरे को अप्रूवल लेना पड़ेगा। सेम विद टर्नओवर, अगर 6000 तक है तो सेक्शन 5 एप्लीकेबल ही नहीं है, अप्रूवल लो ही मत। लेकिन अगर 6000 करोड़ के ऊपर है तो फिर देखो टारगेट का कितना है। अगर टारगेट का 1000 करोड़ तक है तो बच गए, अप्रूवल लेने का जरूरत नहीं है। लेकिन 1000 करोड़ के ऊपर है तो सेक्शन 5 क्या हो जाएगा? एप्लीकेबल हो जाएगा। क्लियर है? आओ, अरे हट हट हट। सेम मैंने आपको ग्रुप का भी आ, मतलब बता दिया। यहां पर ग्रुप क्या होता है, अगर लेस देन 26 परसेंट है, यानी कंपनी 1 कंपनी 2 में 26% से कम होल्ड करता है तो, तो वो ग्रुप वैसे भी नहीं है। लेकिन यहां पर एग्जेम्पशन के लिए अगर 26% के ऊपर हो तो आपको ग्रुप बुलाया जाता है। लेकिन यहां पर एग्जेम्पशन क्या दिया है, 26% से लेके 49.99 तक है तो आप ग्रुप नहीं हो, आप 5 साल के लिए एग्जेम्प्टेड हो। और अगर आप 50% या उसके ऊपर हो तो तब आपको ग्रुप माना जाता है। So this is section 5 for you, this is section 5 for you. ध्यान से सुनना, पूरा सेक्शन 5 अभी रिवाइज करा दूंगा, एकदम ध्यान से सुनना, ठीक है। अब section 5 talks about combination. I repeat, section 5 talks about what? Section 5 talks about combination.
कॉम्बिनेशन क्या होता है? Take over, indirect take over, merger, amalgamation, ठीक है। जब दो कंपनीज बड़ा बड़ा मर्ज होएगा तो मोनोपोली क्रिएट होने का चांस हो सकता है और इनको सीसीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा, कंपलसरी है, ठीक है। बट सर बड़ा कंपनी आप किस बेसिस पर क्लासीफाई करते हो? तो सर जी हम बड़ा कंपनी क्लासीफाई करते हैं on the basis of assets and on the basis of turnover. Sir ji assets अगर एक लिमिट से ज्यादा होगा या टर्नओवर एक लिमिट से ज्यादा होगा तो इनको कंपलसरी सीसीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा। सर जी मर्जर है ना, या तो इंडिया लेवल पे होता है तो ग्लोबल लेवल पे होता है। इंडिया लेवल में भी दो लेवल होता है, एक एंटरप्राइज लेवल एक ग्रुप लेवल। वहां पर भी एक एंटरप्राइज लेवल एक ग्रुप लेवल, ठीक है। याद रखना limit more than 2000, more than 6000, more than 8000, more than 24000, more than 1 billion, more than 3 billion, more than 4 billion, more than 12 billion, जिसमें से एटलीस्ट 1000 crore should be in India, more than 1000 crore should be in India और at least more than 3000 crore should be in India. याद आ रहा है? फिर ये जो 1000, 2000, 6000, 24000, ये जो, जो भी मैंने बताया, ये एक्वायरर प्लस टारगेट दोनों का देखना है, यानी दोनों कंपनी का मिला के देखना है। अच्छा, एग्जेम्पशन आपको मिलेगा जो वो दोनों कंपनी का देख के मिलता है या सिर्फ टारगेट कंपनी का देख के मिलता है? सिर्फ टारगेट कंपनी का। और एग्जेम्पशन कब मिलेगा? जब उनका टारगेट कंपनी का असेट्स 350 करोड़ तक है या तो टर्नओवर 1000 करोड़ तक है, तो आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। हाँ जी, तो आपको क्या मिलेगा बेटा? एग्जेम्पशन मिलेगा। सही बोल रहा हूं, एकदम सही जा रहा हूं, ठीक है। अच्छा, फिर ग्रुप से एग्जेम्पशन कब मिलेगा? जब आप सामने वाले कंपनी में 49.99 तक होल्ड करते हो तो एग्जेम्पशन, उसके ऊपर आप ग्रुप माने जाओगे सेक्शन 5 के लिए। क्लियर है तुम लोग को अभी मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? ये पूरा सेक्शन 5 हो गया, पूरा सेक्शन 5 हो गया, ठीक है। अब यहां पर आगे, अब सब छोटे छोटे कंसेप्ट है, सब छोटे छोटे छोटा छोटा कंसेप्ट है, ये तुम लोग हैंडल करने वाले हो। जो मेन क्रक्स था वो मैंने बता दिया, ठीक है। क्या लिखा है? रेगुलेशन ऑफ कॉम्बिनेशन। यार जब भी तुम्हारा, अच्छा एक आउट ऑफ द बॉक्स चीज बताऊं, एक आउट ऑफ द बॉक्स चीज बताऊं, यहां पर सीसीआई के पास कौन से मर्जर को जाना है? छोटे मर्जर को जाना है, बड़े मर्जर को जाना है? बड़े मर्जर को जाना है, छोटे मर्जर को जाना नहीं है। लेकिन <laughs> इसका मतलब ये है कि छोटे मर्जर अप्रूवल नहीं लेंगे सीसीआई से, लेंगे, लेकिन वो यहां नहीं, Competition Act के अंदर नहीं लेंगे। There is a section in Companies Act called as section number 230 subsection 5 of Companies Act 2013, जहां पर बोला गया है कि every company doing merger, amalgamation etcetera, they should make an application to Competition Commission of India for their approval. Clear है? आ जाओ। अब क्या लिखा है? रेगुलेशन ऑफ कॉम्बिनेशन। अब ये रेगुलेशन ऑफ कॉम्बिनेशन क्या होता है कि भाई जब भी तुम कॉम्बिनेशन कर रहे हो ना, सीसीआई को एप्लीकेशन दो यार। किसको एप्लीकेशन देगा? सीसीआई को। सीसीआई को एप्लीकेशन कितने दिन में देना है? 30 डेज में। 30 डेज कब से? जब आपको पता चल गया, आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने अप्रूव कर दिया कि अब अमालगमेशन होगा।
सपोज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने एक्स डे पर अप्रूव किया कि चलो चलो अमालगमेशन करते हैं, तो एक्स प्लस थर्टी डेज के अंदर सीसीआई को बता दो, या फिर आपने सामने वाले कंट्री के साथ, कंट्री बोल रहा हूं सॉरी, आपने सामने वाले कंपनी के साथ, फॉर एग्जांपल कंपनी ए ने कंपनी बी के साथ अग्रीमेंट किया साइन खरीदने का, कंपनी खरीदने का, तो सपोज ये भी एक्स डे पे हुआ, तो एक्स प्लस थर्टी डेज के अंदर किसको बता देना है? सीसीआई को बता देना है कि हम लोग टेक ओवर, हम लोग मर्जर, हम लोग अमालगमेशन करने जा रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि सीसीआई कितने टाइम में रिप्लाई देगा? सीसीआई रिप्लाई देगा 210 डेज में। <laughs> गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट टाइम लेता है। कितना? 210 डेज में। मतलब आप सोच लो मर्जर या अमालगमेशन करना कितना बड़ा टास्क है, ठीक है। कितने टाइम में देगा बेटा? 210 डेज में देगा। अच्छा सपोज ऐसा भी हो सकता है ना 210 दिन में रिप्लाई आया ही नहीं, अगर 210 डेज में रिप्लाई नहीं आया तो उसको डीम्ड अप्रूवल माना जाता है बेटा। क्या माना जाता है? डीम्ड अप्रूवल। ये सब रिवाइज करा लो, पढ़ोगे तो समझ जाएगा तुम लोग को, ठीक है। अब सीसीआई क्या कर सकता है? या तो वो कॉम्बिनेशन को अप्रूव कर देगा, या तो रिजेक्ट कर देगा, या तो मॉडिफिकेशंस बताएगा कि भाई सब कुछ बराबर है, थोड़ा बहुत चेंज कर देना, सब बराबर है, थोड़ा सा थोड़ा सा चेंज कर दो, तो वो मॉडिफिकेशन है, ठीक है। अब next is public financial institution, for example LIC वगैरह, या फिर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, बाहर का बड़ा बड़ा इन्वेस्टर जिसको फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर भी बुलाया जाता है, या फिर बैंक, या तो वेंचर कैपिटल फंड। भाई ये लोग का तो काम ही है शेयर्स वगैरह खरीदना, ये लोग का तो काम ही है इन्वेस्टमेंट वगैरह करना, तो ये लोग पर सेक्शन 5 अप्लाई नहीं होता। अभी देखो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर या फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर, ये लोग कंटिन्यूसली ना बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट्स करते रहते हैं, कंपनीज में 51% 60% ले लेते हैं। तो यार ये लोग कंपनी को टेक ओवर तो कर ले रहे, बट इनका बिजनेस ही यही है, तो इन पर आप सेक्शन 5 अप्लीकेबल मत कराओ। हाँ, लेकिन ये लोग जब भी ट्रांजैक्शन करेंगे 7 बिजनेस दिन के अंदर, कितना? 7 डेज के अंदर ये लोग को क्या करना है, सीसीआई को बता देना है कि हमने इतना इतना इन्वेस्टमेंट किया है, ठीक है। अब फिर आगे चलते हुए यहां पर क्या लिखा है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। क्या बोला? Competition commission of India. बेटा ये बॉडी कॉर्पोरेट है जिसका परपेचुअल सक्सेशन होता है, जिसके पास कॉमन सील है, they can hold movable property and immovable property, they can do everything what, uh, which a company can do. अब सवाल ये आता है सर, सर इसमें कितने लोग रहते हैं? तो एक चेयरपर्सन होगा और कम से कम दो और ज्यादा से ज्यादा छह मेंबर होंगे। कम से कम दो और ज्यादा से ज्यादा कितने होंगे? छह मेंबर्स, यानी at any point of time कम से कम तीन जन होंगे। तीन जन कैसे? एक चेयरपर्सन और ये दो जन, या फिर ज्यादा से ज्यादा कितने हो सकते हैं? ये एक और ये छह, यानी सात जन, ठीक है। आ जाओ, आपके नॉलेज के लिए दिखा देता हूं, आपके नॉलेज के लिए दिखा देता हूं, साइट ओपन होगा तो दिखा दूंगा मैं। सीसीआई, कंपटीशन कमी, अच्छा मैं कनेक्टेड ही नहीं हूं तो यहां से ओपन नहीं होगा। आप लोग एक काम करना, आप लोग अपने वेबसाइट पर गूगल पर गूगल कर लेना कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, वहां पर आपको दिख जाएगा एट प्रेजेंट एक चेयरपर्सन और दो मेंबर है सीसीआई में। और जो चेयरपर्सन है, आपको क्या लगता है सीसीआई के चेयरपर्सन से कोई आलतू फालतू लोग होंगे? हाँ, रास्ते से उठाया और अपॉइंट कर दिया, बोला चलो सीसीआई का चेयरमैन बन जाओ। नहीं ना, आईएएस ऑफिसर होते हैं। कौन होते हैं? आईएएस या बड़े बड़े ऑफिसर्स, रिटायर्ड जज वगैरह होते हैं, ठीक है, खतरनाक वाले, खतरनाक वाले। और आईएएस बनना भेलपुरी खाने जितना आसान है क्या? हाँ, गए दुकान में बोला थोड़ा भेलपुरी बना दो, द आंसर इज नो, ठीक है। तो बड़े बड़े लोग होते हैं। अच्छा, इनका क्वालिफिकेशन देखो, कम से कम पंद्रह साल से ज्यादा एक्सपीरियंस होना चाहिए, कम से कम पंद्रह साल का एक्सपीरियंस, यानी सफेद बाल हो गए ना मेरे, सफेद बाल, तब मुझे लिया जाएगा वहां पर। अच्छा, एक्सपीरियंस कितना होना, किसमें होना चाहिए? International trade, economics, business, commerce, law, finance, accountant. समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? इलेवेंथ स्टैंडर्ड से जितना सब्जेक्ट लिखा है सब टाल देने का इधर पे, ठीक है। फिर क्या लिखा है देखो, selection of chairperson and members. क्या लिखा है? Selection of chairperson and members, ठीक है। अब चेयरपर्सन कितना होगा? एक। मेंबर्स कितना होता है? मिनिमम टू मैक्सिमम सिक्स, अभी पढ़ा है, ठीक है। उनको सिलेक्ट कौन करेगा? Selection committee. और सिलेक्शन कमेटी में कौन होगा? <laughs> चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। कौन होगा? ए, यहां पर एचआर डिपार्टमेंट थोड़ी होता है जो एक चेयरपर्सन और दो या छह मेंबर को सिलेक्ट कर ले। यहां पर करेगा कौन? Selection committee. और सिलेक्शन कमेटी में कौन होगा? Chief justice of India. Chief justice of India छोटा इंसान है, हाँ, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अभी अभी रिसेंटली चेंज हुआ है, आ, ऐसे बोबड़े से चेंज हो चुका है, राघवन करके कोई तो है, उनको अपॉइंट, राघवन है रमन ऐसा कुछ नाम है उनका, अच्छे से पता नहीं मुझे, उनको अपॉइंट किया गया, ठीक है। वो अगर उनके पास टाइम नहीं तो उनका कोई नॉमिनी आ जाएगा। फिर एमसीए का secretary, ministry of law and justice का सेक्रेटरी, और कम से कम दो एक्सपर्ट जिनके पास एक्सपीरियंस किसमें है, business, commerce, law, accountancy etcetera, ठीक है। तो ये लोग क्या होंगे? देखो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, उसका नॉमिनी क्या होगा? चेयरपर्सन। फिर एमसीए का सेक्रेटरी मेंबर होगा, ministry of law and justice का सेक्रेटरी मेंबर होगा, और दो एक्सपर्ट्स होंगे। फिर इनका टाइम कितना होगा? फाइव इयर्स और सिक्सटी फाइव ईयर्स, समझ रहे हो? और ये अपॉइंट भी किया जा सकता है। तो ये सब आप लोग हैंडल कर सकते हैं, ये वो वाले, वो वाले टॉपिक है, ठीक है। वैकेंसी, डेथ, रेजिग्नेशन, ये लोग सब, सब मैंने देखो देके रखा है, सब देके रखा है। हाँ, ये, ये इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग सीसीआई के चेयरपर्सन थे या आप सीसीआई के मेंबर्स थे, तो आपने सपोज आपका रिटायरमेंट हो गया 2015 में, तो नेक्स्ट टू इयर्स तक यानी 2017 तक आप किसी दूसरे जगह पर काम नहीं कर सकते।
हाँ, आप किसी दूसरे जगह पर काम नहीं कर सकते, बट क्या आप गवर्नमेंट में काम कर सकते हो, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के पास? हाँ। आप गवर्नमेंट की कंपनीज में काम कर सकते हो? हाँ। आप बाकी सब जगह काम कर सकते हो गवर्नमेंट के इसमें, लेकिन आप बाहर कहीं नहीं जा सकते। क्यों रेस्ट्रिक्शन लगाया, समझना बात को। वोडाफोन आइडिया है, ठीक है, वोडाफोन आइडिया है किसके पास? सीसीआई के चेयरमैन के पास। सीसीआई के चेयरमैन को पूछा, देखो सर आप अभी बुढ़े हो चुके हो, ठीक है, देखो हमारा ना, हमारा, हमने ना पूरा लॉ फॉलो नहीं किया, थोड़ा बहुत लॉ फॉलो करना बचा हुआ है, आप हमारे कॉम्बिनेशन को अप्रूवल दे दो, आप हमारे कॉम्बिनेशन को क्या करो, अप्रूवल दे दो, और हम आपको हमारे कंपनी में तुरंत डायरेक्टर बना देंगे और अच्छा खासा पै-, पैसा भी देंगे। तो ऐसा सब फ्रॉड होने का चांसेस हो सकता है, चेयरमैन या मेंबर्स लालच में आके हाँ बोल सकते हैं। इसके लिए उनको बोला कि भाई अगले दो साल तक तुम जॉब कर ही नहीं सकते किधर बाहर, अगले दो साल तक कहीं बाहर जॉब कर ही नहीं सकते तुम लोग, और, और दो साल के बाद जाना तो जाओ, लेकिन दो साल तक नहीं कर सकते। हाँ, लेकिन दो साल तक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में कहीं ना कहीं कर सकते हो। अब सवाल यह आएगा कि सर दो साल बाद तो डायरेक्टर बना ले उसको, हाँ बना ले, लेकिन दो साल तक तो उसका इनकम वगैरह वेस्ट हो जाएगा ना, ठीक है। आओ फिर यहां पर देखो सब चीज डाल दिया मैंने, सब चीज डाल दिया। फिर लिखा डायरेक्टर जनरल। बच्चे ये भी पूछते हैं अक्सर कि डायरेक्टर जनरल कौन होता है। तो देखो सीसीआई में जो चेयरपर्सन या मेंबर्स होंगे ना, अगर मैं आपको साइट चलती होती और दिखा देता ना, तो वहां के मेंबर्स या चेयरपर्सन है ना एकदम बुड्ढे या मतलब एक्सपीरियंस लोग रहते हैं, काफी नॉलेज लेके आते हैं वो लोग, तो वो लोग इंक्वायरी वगैरह करने नहीं जाएंगे। तो जब भी उनको डाउट होता है ना कि कोई कहीं पर एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट हो रहा है या कहीं पर सी, आ, यो अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन हो रहा है या कहीं पर कॉम्बिनेशन बराबर नहीं हो रहा है, तो वो लोग बोलते हैं छू मोती छू, यानी वो लोग बोलते हैं छू जा इंक्वायरी करके आ। अब वो इंक्वायरी कौन करेगा? Director general. I repeat, inquiry कौन करेगा? Director. See, director general is an officer, और उसका काम क्या होता है? उसका काम होता है इंक्वायरी करना। अच्छा, इंक्वायरी कहां करना, किस लिए करना? जहां पर सीसीआई बोलेगा। I repeat, director general खुद से कोई इंक्वायरी स्टार्ट नहीं कर सकता। अगर उसको किसी के खिलाफ इंक्वायरी करनी है तो सीसीआई जिसके खिलाफ बोलेगा उसके खिलाफ ही इंक्वायरी स्टार्ट कर सकता है, ठीक है। अब सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगा? वो अपॉइंट करेगा डायरेक्टर जनरल, वो अपॉइंट करेगा additional director general, joint, deputy, assistant. समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। जैसे कैसा होता है कमिश्नर, फिर joint commissioner of police, assistant commissioner of police, deputy commissioner of police, assistant commissioner of police, उसी तरीके से director general, assistant director general, etcetera etcetera. लेकिन जो भी असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल है, डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल है, ये लोग सब किसके गाइडेंस के अंदर काम करेंगे? डायरेक्टर जनरल के। देखो यहाँ पर सीसीआई क्या करेगा, वो डायरेक्टर जनरल को अपने इशारों पर नचाएगा, और डायरेक्टर जनरल किसको नचा सकता है? डेप्यूटी, जॉइंट, असिस्टेंट, समझ रहे हैं, ठीक है। अब क्या लिखा है, आगे बढ़ते हैं।
इनका पावर्स फंक्शंस क्या होगा? To eliminate practices having adverse effect on competition. जैसे कंपटीशन पर गलत इफेक्ट पड़ रहा है उसको हटा दिया जाए मार्केट से। फिर ये लोग बोलेंगे मार्केट, अ, कंपटीशन को प्रमोट करो और सस्टेन मतलब बना के रखो कंपटीशन को मार्केट में। फिर कंज्यूमर्स का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना, बट बेटा एट, एट मैक्रो लेवल। फिर ये लोग बोलेंगे कि freedom of trade and business होना चाहिए। समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ तुम लोग को? फिर यहाँ पर ड्यूटीज ऑफ डायरेक्टर जनरल क्या है वो भी यहाँ पर दिया हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सेम है सिविल कोर्ट। डायरेक्टर जनरल के पास वो सारे पावर होते हैं जो एक सिविल कोर्ट के पास होते हैं। Receiving evidence, affidavit, summoning person, taking oath, Gita पे हाथ रख के कसम खाता हूँ, जो कहूँगा सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। समझ रहे हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? अच्छा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना, बिकॉज ये आपको ईबीसीएल में कम से कम 8 से 9 जगह तो कम से कम आएगा ही, कम से कम आएगा हर एक लॉ में। हर एक लॉ में आपको पूछेंगे बताओ इनका पावर्स क्या है, और वहां पर लिखा रहता है same power as vested with civil court, यानी सिविल कोर्ट के पास जो पावर है वो सारे पावर इनके पास होंगे। ठीक है, फिर बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये एक सेक्शन 19 है, सेक्शन 26 है, सेक्शन 29 और सेक्शन 31 और सेक्शन 27, ये जो आने वाले सेक्शंस है ये मैं आपको बताने के बाद चैप्टर खत्म हो जाएगा, यानी अगले हाफ एन आवर में एक्सपेक्टेड है कि आपका ये रिवीजन पूरा खत्म हो जाएगा Competition Act का। ठीक है, देखो जो मेन मेन क्रक्स था उसको मैंने निपटा दिया। फिर सीसीआई तो यार आप खुद पढ़ सकते हैं यार, वो तो सिंपल है। सिंपल क्या होता है? सिंपल है। ठीक है, अब यहां पर क्या लिखा है देखो, inquiry into certain agreements, inquiry into certain agreements and dominant position. Agreement is given in section 3, prohibition of anti-competitive agreement and abuse of dominant position is given under section 4. तो अगर सेक्शन 3 या सेक्शन 4 में अपने को डाउट है, अपने को डाउट है, अपने को मतलब सीसीआई को डाउट है कि कुछ ना कुछ झोल है, तो क्या हो सकता है? देखो कमीशन इंक्वायरी कब करेगा? कमीशन में make enquiry into alleged contravention. Alleged मतलब आप पर इल्जाम लगाया गया है, अलेज्ड मतलब क्या हुआ है, आप पर इल्जाम लगाया हुआ है। Alleged contravention of section 3(4 on its own motion, यानी सीसीआई खुद इंक्वायरी बिठाएगा, खुद ही उसको मालूम पड़ गया कि सेक्शन 3(4 का झोल हुआ है, या फिर उसको कहीं से इंफॉर्मेशन मिला है। जैसे सीमेंट का कार्टेल बता था, सीमेंट का कार्टेल, वहां पर उनको इंफॉर्मेशन कहां से मिला था? बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया से, तो उनसे इंफॉर्मेशन मिला तो भी इंक्वायरी बिठाएंगे। या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट बोलता है, या कोई स्टैट्यूटरी अथॉरिटी बोलती है कि गलत हो रहा है, या तो कोई स्टैट्यूटरी अथॉरिटी बोलती है कि क्या हो रहा है बेटा, गलत हो रहा है, तो वहां पर भी इंक्वायरी चालू हो सकती है। अब इंक्वायरी कैसे चालू होगी वो कहां पर लिखा है? सेक्शन 26 में। आई रिपीट, इंक्वायरी कैसे चालू होगी वो कहां पर लिखा है बेटा? सेक्शन 26 में। 19 में इंक्वायरी कैसी होगी ये सेक्शन 26 में बताया।
नहीं समझ रहा है क्या बोल रहा हूं मैं? 19 में इंक्वायरी कैसे होगी, ये कहां बताया है? सेक्शन 26 में बताया है बेटा। और आपको पता है ना, वही अग्रीमेंट्स का इंक्वायरी होगा जिनका अप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट है, या वही अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन का इंक्वायरी होगा जो अपने पोजीशन का अब्यूज कर रहे हैं। याद है 6 फैक्टर, 3 गुड 3 बैड, ठीक है। अब क्या लिखा है देखो, procedure for inquiry under section 19। अगर कमीशन को इंफॉर्मेशन मिला और उनको लगता है झोल है, कमीशन को इंफॉर्मेशन मिला और उनको लगता है झोल है, तो कमीशन खुद नहीं जाएगा। कमीशन में बड़ा बड़ा लोग बैठता है, वो लोग खुद इंक्वायरी नहीं करेगा। इंक्वायरी करने भेज दिया डायरेक्टर जनरल को। किसको भेज दिया? डायरेक्टर जनरल को। डायरेक्टर जनरल को भेजा, बोला जा छू मोती इंक्वायरी करके आ और हमको रिपोर्ट बना के दे कि क्या क्या हुआ है, क्या क्या नहीं हुआ है। अब डायरेक्टर जनरल जो भी रिपोर्ट बना के आएगा ना, वो कमीशन पर बाइंडिंग नहीं है, वो कमीशन पर बाइंडिंग नहीं है, वो सिर्फ एक एडवाइजर रिपोर्ट है। कमीशन को उसके आगे क्या करना है, वो कमीशन का कॉल होता है। कमीशन बोले तो सीसीआई, ठीक है। अब जो भी रिपोर्ट आया, डायरेक्टर जनरल उसका एक कॉपी देगा, डायरेक्टर जनरल उसका एक एक कॉपी देगा, किसको देगा? पार्टीज को, सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को, स्टैट्यूटरी अथॉरिटी को, सबको देगा, सबको देगा, ठीक है। हुआ क्या देखो, हुआ क्या, क्या सीसीआई को खुद कंफर्म है या सीसीआई को टिप लगा है कि सेक्शन 3-4 का झोल हुआ है? टिप लगा है, हाँ, तो लोग खुद जाएंगे, डायरेक्टर जनरल को भेजेंगे, डायरेक्टर जनरल को। अब डायरेक्टर जनरल गया, उसने रिपोर्ट बनाया और रिपोर्ट किसको सबमिट किया? कमीशन यानी सीसीआई को। अब डायरेक्टर जनरल जो भी रिपोर्ट सीसीआई को सबमिट करेगा, क्या वो मैंडेटरी उनको मानना है? नहीं, वो उनको मैंडेटरी मानने का जरूरत नहीं है, ये बात ठीक है। बट जो भी रिपोर्ट देगा, जो भी रिपोर्ट देगा सीसीआई उसका एक कॉपी सारे पार्टीज को देगा, जो भी होगा। पार्टीज कौन कौन हो सकता है? गवर्नमेंट हो सकता है, स्टैट्यूटरी बॉडी हो सकता है, पा-, फिर कोई भी अपने जैसे नॉर्मल इंसान हो सकते हैं, तो उनको एक एक कॉपी दे देगा। फिर अगर डायरेक्टर जनरल ने रिकमेंड किया है कि देयर इज नो कॉन्ट्रवेंशन, मतलब सीसीआई को शक था या सीसीआई के पास कंप्लेन आया कि कुछ झोल हो रहा है, लेकिन डायरेक्टर जनरल क्या बोल रहा है, there is no contravention. No contravention मतलब कुछ भी गलत नहीं हुआ है। So an opportunity of being heard shall be given to the informant by the commission. Suppose Builders Association of India ने कंप्लेन किया था सीसीआई के पास और सीसीआई ने डायरेक्टर जनरल को भेजा इंक्वायरी करने के लिए, और वो इंक्वायरी करके सीसीआई को बोलता है कि कुछ भी झोल नहीं हो रहा है। अब बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया क्या बोल रहे हैं? झोल हो रहा है, कॉन्ट्रावेंशन हो रहा है, लेकिन डायरेक्टर जनरल क्या बोल रहा है? कॉन्ट्रावेंशन नहीं हो रहा है। तो अगर डायरेक्टर जनरल इंक्वायरी करने के बाद बोल रहा है कि कॉन्ट्रावेंशन नहीं हो रहा है, तो सीसीआई फिर एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड किसको देगा? बाय, यानी बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया को, और इनको बोलेगा कि भाई हमको तो इंफॉर्मेशन मिला है कि कॉन्ट्रावेंशन नहीं हो रहा है, तुम बताओ कॉन्ट्रावेंशन कैसा हो रहा है, समझ रहे हो। फिर If the commission agrees with the recommendation of DG, यानी डायरेक्टर जनरल ने बोला कॉन्ट्रावेंशन नहीं हो रहा है, कमीशन बोला हाँ सही बोलता है, तो केस को डिसमिस कर दिया जाएगा। लेकिन अगर डायरेक्टर जनरल बोला कि कॉन्ट्रावेंशन नहीं हो रहा है, सीसीआई बोलता है चुप, तूने बराबर से इंक्वायरी नहीं किया, तो मैटर्स को आगे बढ़ाया जाएगा। क्या बढ़ाया जाएगा? आगे बढ़ाया जाएगा। और आगे भी इंक्वायरी करने किसको भेजा जाएगा? डायरेक्टर जनरल को। फिर डायरेक्टर जनरल अपना रिपोर्ट बनाएगा और वो रिपोर्ट किसको देगा? कमीशन को। और कमीशन अपना ऑर्डर पास कर देगी। कमीशन क्या करेगी? अपना ऑर्डर पास कर देगी। तो समझो यहां पर सिंपल है, सिंपल है, सिंपल है। मैं क्या बोल रहा हूं, मैं क्या बोल रहा हूं, याद है अपन ने चैप्टर के स्टार्टिंग में पढ़ा था सेक्शन 3 एंड सेक्शन 4, याद आया? ठीक है। तो अब सेक्शन 3 में हमने पढ़ा था prohibition of anti competitive agreement, section 4 में पढ़ा था हमने prohibition of abuse of dominant position. बेटा तुम्हारे निब्बा निब्बी का बर्थ डेट भूल जाना, खुद का बर्थ डेट भूल जाना, एनिवर्सरीज का बर्थ डेट भूल जाना, बट ये सारे सेक्शंस भूलना नहीं। 25 मार्क्स का चैप्टर है, बिल्कुल भी हल्के में मत लेना। तुमने इस चैप्टर को हल्के में लिया, इंस्टीट्यूट तुमको हल्के में ले लेगा, याद रखना ये बात, ठीक है। फिर तो सेक्शन 3 और सेक्शन 4 में अगर इंक्वायरी बिठानी है, अगर शक आया तो इंक्वायरी कब बैठेगी, तो इंक्वायरी कैसे चालू होगी पहले ये देखते हैं। कमीशन को खुद लग रहा है कॉन्ट्रावेंशन हुआ है, या फिर कमीशन के पास इंफॉर्मेशन आया कहीं से, जैसे बिल्डर्स के केस में, सॉरी सीमेंट कार्टेल के केस में बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया से आया था, या फिर स्टेट गवर्नमेंट ने बताया, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बताया, या तो कोई स्टैट्यूटरी बॉडी ने बताया, ठीक है। अब बताने के बाद सीसीआई के पास कंप्लेन आया, सीसीआई छू मोती छू बोलेगा किसको? डायरेक्टर जनरल को। अब डायरेक्टर जनरल जाएगा, इंक्वायरी करेगा, डायरेक्टर जनरल जाएगा बेटा क्या करेगा? इंक्वायरी करेगा, रिपोर्ट बना के लाएगा किसके पास? रिपोर्ट बना के किसके पास लाएगा? कमीशन के पास। अब डायरेक्टर जनरल जो भी रिपोर्ट बना के लाएगा कमीशन के पास, वो कमीशन पर एप्लीकेबल नहीं है, कमीशन अपना डिसीजन खुद लेगा। अब डायरेक्टर जनरल ने रिपोर्ट बनाया और बोला कॉन्ट्रावेंशन नहीं हुआ है, तो सीसीआई सामने वाले को एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देगा, बोलेगा भाई वो तो बोल रहा है नहीं हुआ, तू कैसे बोल रहा है हो रहा है, साबित कर, ठीक है। फिर उसके बाद अगर डायरेक्टर जनरल बोलता है कॉन्ट्रावेंशन नहीं हुआ और कमीशन भी बोलता है नहीं हुआ, तो केस डिसमिस। अगर डायरेक्टर जनरल बोलता है कॉन्ट्रावेंशन नहीं हुआ, सीसीआई बोलता है कॉन्ट्रावेंशन हुआ है, तो केस आगे बढ़ाया जाएगा, फिर डायरेक्टर जनरल को भेजा जाएगा, फिर इंक्वायरी की जाएगी और फिर रिपोर्ट आया जाएगा। क्लियर है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? ठीक है, ये मैंने क्या बताया, सेक्शन 90, सेक्शन 19 में इन्वेस्टिगेशन कैसे होगा ये 26 में लिखा है, ठीक है। आज फिर देखना क्या लिखा है, orders by commission after inquiry into agreements और अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन। अगर आप लोगों ने एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट किया है या तो आपने अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन किया है, तो आपको बोला जाएगा आप अग्रीमेंट को डिसकंटिन्यू करो भाई, बस हो गया अब नाटक, अग्रीमेंट को डिसकंटिन्यू करो, खत्म करो, आप वापस से ऐसा अग्रीमेंट री एंटर नहीं करोगे। और अगर आप लोग अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन कर रहे हो तो उसको बोला जाएगा रुक जाओ, अब अब अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन आगे नहीं चलेगा, उसको बोला जाता है cease and desist order. Cease and desist order मतलब बस हो गया, अब आगे नहीं बढ़ने का, ठीक है। फिर आप पर पेनल्टी लगती है, कितनी? अगर नॉन कार्टेल है तो 10% of the average turnover for last 3 preceding financial year upon each of such person और enterprise which are parties to such agreement. यानी आपने पिछला 3 साल में कितना पैसा कमाया, से फॉर एग्जांपल 2017, 2018, 2019, मैंने 17 में करा, कमाया 100 करोड़, 18 में कमाया 200 करोड़ और 19 में कमाया 300 करोड़। टोटल कितना हो गया? 600 करोड़। इसका एवरेज कितना आ जाएगा? डिवाइड बाय 3 कर दूं तो 200 करोड़, और 200 करोड़ का 10% कितना हो जाएगा? 20 करोड़ आप पर पेनल्टी लगेगा। मैक्सिमम कितना पेनल्टी लग सकता है? 20 करोड़। सो बताओ, लॉ आफत है कि नहीं है? लॉ जबरदस्त है कि नहीं है? बिल्कुल, ठीक है। अब लेकिन अगर कार्टेल होगा, कार्टेल, ये तो मैंने नॉन कार्टेल का बताया, यानी आप अकेले ही गंद मचा रहे हो, आप अकेले ही प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हो। अब मैं आपको बता रहा हूं नॉन कार्टेल, सॉरी कार्टेल का। कार्टेल मतलब बहुत सारे लोग मिलके आए और तबला बजा दिया, ठीक है। कार्टेल मतलब बहुत सारे लोग आए और मिलके तबला बजा दिया। शायद आपको कैलकुलेशन नहीं दिखा होगा तो एक बार मैं साइड हट जाता हूँ एक सेकंड के लिए। दिख रहा है अभी तुम लोग को कैलकुलेशन क्या है? इजी है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ते हुए क्या लिखा हूं मैं, देखो कार्टेल में क्या है, penalty up to 3 times of its profit for each year during the continuance of such agreement. यानी हमारा 5 साल से कार्टेल चल रहा है, 5 ईयर से कार्टेल चल रहा है, तो 5 ईयर्स में हम लोग ने जितना भी पैसा कमाया उसका मैक्सिमम 3 टाइम्स हम लोग को पेनल्टी भरना पड़ सकता है, या तो 10% of turnover for each year of the continuance of such agreement. समझो बात को, समझो बात को, हम लोग का अग्रीमेंट है ना 5 साल से चल रहा है। कितने साल से चल रहा है? 5 साल से, ठीक है। से 2015, 16, 17, 18, 19, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, है ना, 1 2 3 4 5, हाँ बराबर, 5 साल से चल रहा है। अब 5 साल में, 5 साल में हमको प्रॉफिट क्या हुआ है और हमारा टर्नओवर क्या है, प्रॉफिट क्या हुआ है। से प्रॉफिट हुआ है, आ, 100 करोड़, 200 करोड़, 300 करोड़, 100 करोड़, 200 करोड़, ठीक है, ऐसा हम लोग का प्रॉफिट हुआ है। अच्छा कितना टोटल हो गया ये? 900 करोड़ का हम लोग का प्रॉफिट हुआ है पिछला 5 साल में। अच्छा टर्नओवर कितना था? टर्नओवर था बेटा 1000 करोड़, एग्जाम्पल है सब, ठीक है, 1000 करोड़, फिर था 2000 करोड़, फिर था 3000 करोड़, फिर था 1000, फिर 2000, यानी टोटल कितना हो रहा है ये? 9000 करोड़। कितना हो रहा है? 9000 करोड़। तो अब मुझ पर पेनल्टी कितनी लगेगी? 3 times the profit for each year. 3 times मतलब 900 करोड़ का 3 टाइम्स कितना हो गया? 2700 करोड़। या तो up to 10% of turnover for each year जब तक कार्टेल चल रहा था, तो 9000 करोड़ का 10% कितना हो जाएगा? 900 करोड़।
Which ever is higher बोला है। Which ever is higher मतलब कितना आ जाएगा? 2700 करोड़। एक जीरो मैंने ज्यादा लिख दिया, कितना आएगा? 2700 crore and that is the amount of penalty which CCI will levy on you. अब समझा सीसीआई से लोगों का क्यों फटता है, सीसीआई से लोग क्यों डरते हैं, यस और नो, ठीक है, बढ़ रहा हूं आगे मैं, ठीक है। फिर आपको यह भी बोला जाता है कि भाई आप क्या करो, जो भी, अ, एंटरप्राइज डोमिनेंट पोजीशन एंजॉय करो उसको डिवाइड कर दो, डिवाइड एंड रूल। मतलब आपके पास बहुत सारा एसेट्स है तो आपका आधा एसेट छीन लेंगे, आपका आधा शेयर छीन लेंगे, आपका आधा मशीनरी छीन लेंगे, तो उससे क्या हो जाएगा, आपका अकड़ निकल जाएगा। जो आप जिस दम पर डोमिनेंट पोजीशन पर थे वो अब नहीं रहेगा, वो यहां पर लिखा है। फिर देखो क्या लिखा है, inquiry into combination by commission. See ऊपर मैंने आपको सेक्शन 19 में क्या बताया, एक सेकेंड ना, यहां पर आ जाओ। यहां पर सेक्शन 19 में क्या बताया, इंक्वायरी तो हो रही है, लेकिन इंक्वायरी किसमें हो रही है, अग्रीमेंट एंड डोमिनेंट पोजीशन, यानी सेक्शन 3 सेक्शन 4, सेक्शन 5 को तो टच ही नहीं किया। और ये भी जो प्रोसीजर बताया वो किसका है, सेक्शन 3 एंड सेक्शन 4, बराबर। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि सेक्शन 5 का क्या सीन चलेगा भाई, है ना। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि सेक्शन 5 का क्या सीन है। सेक्शन 5 में क्या बोला है देखो, inquiry into combination, inquiry into combination, बेटा कॉम्बिनेशन याद करना सेक्शन 5, कॉम्बिनेशन याद करना सेक्शन 5, ठीक है। अच्छा, अगर कॉम्बिनेशन एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट कर रहा है तो क्या उनका इंक्वायरी हो सकता है? हाँ। इंक्वायरी कैसे करेगा? ऑन सुमोटो। सुमोटो मतलब ऑन इट्स ओन, यानी सीसीआई खुद से इंक्वायरी करने चला जाएगा, या तो उसको कंप्लेन मिला है, टिप मिला है, या तो मर्जर अमालगमेशन का इंफॉर्मेशन आया, ठीक है। कितने टाइम में इंक्वायरी करेंगे? एक साल के अंदर। अमालगमेशन हो गया, मर्जर हो गया, एक साल के अंदर आपको इंक्वायरी बिठाना है, उसके बाद आप इंक्वायरी नहीं बिठा सकते। फॉर एग्जाम्पल, जब, आ, हम लोग का मर्जर हो रहा था, हम लोग का मर्जर हो रहा था तो हम लोग ने अप्रूवल ले लिया, तब अप्रूवल मिल गया हम लोग को। बाद में सीसीआई को रियलाइज हुआ कि हम लोग मोनोपोली क्रिएट करना कोशिश कर रहे हैं, तो मर्जर होने के बाद भी क्या एक साल के अंदर तक इंक्वायरी हो सकता है? हाँ। फॉर एग्जांपल एक्स डेट पर मर्जर हुआ तो एक्स प्लस वन ईयर के अंदर इंक्वायरी हो सकता है, इसके बाद इंक्वायरी नहीं हो सकता, ठीक है। फिर आप लोग कौन से कौन से फैक्टर देखोगे कॉम्बिनेशन से एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट हो रहा है कि नहीं, तो ये सारे वही है जो हम लोगों ने ऊपर देख लिए हैं, ठीक है। देखो बैरियर्स कितना है, पोटेंशियल लेवल ऑफ कंपटीशन क्या है मार्केट में, डिग्री ऑफ पावर कितना है मार्केट में, लेवल ऑफ कॉम्बिनेशन क्या है आपका, फिर आपकी वजह से कितना प्राइस इंक्रीज डिक्रीज हो सकता है, फिर मार्केट में कंपटीशन बचा है कि नहीं मर्जर के बाद, समझ रहे हो। ये सारा चीज जो हम लोगों ने ऊपर ऑलरेडी देख लिया है, ठीक है। अब सवाल ये आता है सर इन्वेस्टिगेशन का प्रोसीजर क्या है?
सर इन्वेस्टिगेशन का ये सब तुम लोग को याद करना पड़ेगा भाई, ठीक है। ये जो लिखा है ना factors to be considered, any, any 8 to 9 points आपको at any point of time याद होने चाहिए, क्योंकि एग्जामिनर आपको पूछ लेगा that what are the factors to be considered for determining whether combination is having appreciable adverse effect और नॉट। जैसे agreement is having appreciable adverse effect और नॉट, उसमें 6 फैक्टर होता है, डोमिनेंट का एक अलग से है तो उसका भी एक अलग से दिया है, 3 4 5। मैंने बोला था ना जो भी चैप्टर है वो सिर्फ 3 ही सेक्शन है, section number 3, section number 4 and section number 5, ठीक है। अब प्रोसीजर क्या है, तो देखो अगर कॉम्बिनेशन से एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट होने वाला है तो इंक्वायरी बिठाई जाएगी, ठीक है। अब इंक्वायरी बिठाने के बाद, इन्वेस्टिगेशन करने के बाद क्या किया जाएगा, नोटिस दिया जाएगा। जैसे सपोज दो कंपनी का मर्जर हो रहा है, कंपनी ए कंपनी बी, तो दोनों कंपनी को क्या दिया जाएगा, नोटिस दिया जाएगा, ठीक है। अब और इंक्वायरी करने किसको भेजा जाएगा भाई, इंक्वायरी करने किसको भेजा जाएगा, डायरेक्टर जनरल को। हमेशा याद रखना, इंक्वायरी करने के लिए कौन जाता है, डायरेक्टर जनरल जाता है और कोई नहीं जाता, ठीक है। अब after receipt of response of the parties to the combination, यानी कंपनी ए और बी को नोटिस गया था, उनसे रिस्पॉन्स आया, ठीक है। Commission may call the report of the director general. देखो यहां पर सीसीआई क्या करेगा, CCI will play smart. CCI एक साइड से डीजी को बोलेगा जा इंक्वायरी कर, सीसीआई एक साइड से डीजी को बोलेगा जा इंक्वायरी कर, और सेकंड साइड बोलेगा, सेकंड साइड बोलेगा कंपनीज को नोटिस देगा। अब कंपनीज का रिस्पॉन्स आया, उतने में इनका भी इंक्वायरी हो जाएगा। तो अब सीसीआई के पास कंपनीज का रिस्पॉन्स भी है और डायरेक्टर जनरल का रिपोर्ट भी है। समझ रहे हो सीसीआई कौन से लेवल पे खेल रहा है, ठीक है। अब after response the commission may call for the report of DG, ये हो गया, ठीक है। अब यहां पर डेज याद रखना, ठीक है। Now the commission shall if decide that the combination is likely to cause appreciable adverse effect, यानी कॉम्बिनेशन से एएईसी होने वाला है तो वो 7 दिन के अंदर बोलेगा कि आप 10 दिन के अंदर डिटेल्स पब्लिश करो। मतलब क्या है, सपोज एक्स डे पे कमीशन को पता चल गया, सीसीआई श्योर कि अग्रीमेंट से एप्रिशिएबल, सॉरी कॉम्बिनेशन से एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट होने वाला है, तो वो एक्स प्लस सेवन डेज का टाइम ले सकता है। एक्स प्लस सेवन डेज में क्या बताना पड़ेगा उसको, पार्टीज को, कंपनीज को बताना पड़ेगा कि भाई तुम लोग ये डिटेल्स पब्लिश करो, तुम लोग ये डिटेल्स क्या करो, पब्लिश करो, न्यूज़पेपर में डालो कि तुम लोग ने कॉम्बिनेशन किया है जिससे मोनोपोली क्रिएट होने का चांसेस हो सकता है, ठीक है। अब एक्स प्लस सेवन डे पे कंपनी को नोटिस मिल गया, तो कंपनी पब्लिश कितने दिन में करेगा, एक्स प्लस सेवनटीन डेज।
कितने दिन में करेगा? एक्स प्लस सेवनटीन, यानी यहां से टेन डेज मिल रहा है ना, यहां से कितने डेज मिल रहा है? टेन डेज मिल रहा है। समझ रहे हो आप कैसे चल रहा है? ध्यान से सुनना, ध्यान सुनना। सबसे पहला कॉम्बिनेशन का प्रोसीजर क्या है? सीसीआई ना सीसीआई दो चीज करेगा, एक डीजी को बोलेगा छू और एक नोटिस देगा कंपनीज को। कंपनी से रिप्लाई आया, डीजी का रिपोर्ट आया। अब हम लोग देखेंगे एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट है या नहीं है। अगर एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट है तो हम सात दिन के अंदर आपको नोटिस भेजेंगे पब्लिश करने के लिए, और जब भी आपको नोटिस मिला उसके दस दिन के अंदर आपको पब्लिश करना है। तो एक्स दिन पर डिसाइड किया, एक्स प्लस सेवन में नोटिस भेजा और एक्स प्लस सेवनटीन में आप पब्लिश कर दोगे। फिर पब्लिश करने के बाद ऑब्जेक्शंस आएंगे ना, पब्लिक गुस्सा होगा, पार्टी इंडिया में बहुत सारा पब्लिक है जो आपका स्टेक होल्डर्स होगा वो गुस्सा होगा कि भाई ये लोग ऐसे कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो उस केस में एक्स प्लस थर्टी टू के अंदर ऑब्जेक्शन आएगा, एक्स प्लस थर्टी टू डेज के अंदर क्या आएगा? ऑब्जेक्शन, राइटिंग में ऑब्जेक्शन आएगा आपके पास, ठीक है। फिर एक बार ऑब्जेक्शन आना चालू हुए कमीशन के पास तो फिर the commission may within fifteen working days of filing written objection call for such additional information as it deem fit. Commission के पास ऑब्जेक्शन आया, कमीशन के पास जब भी ऑब्जेक्शन आएगा उनके पास पंद्रह दिन का टाइम है, यानी एक्स प्लस फोर्टी सेवन डेज, पंद्रह दिन के अंदर आपसे कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन मंगा सकता है अगर सीसीआई को चाहिए तो, आपसे मतलब कंपनी से, ठीक है। फिर द इंफॉर्मेशन शैल बी, अभी आपसे इंफॉर्मेशन मांगा एक्स प्लस फोर्टी सेवन पे, तो आपको इंफॉर्मेशन पंद्रह दिन के अंदर देना, यानी एक्स प्लस सिक्सटी टू डेज। फिर एक्स प्लस सिक्सटी डेज में आपने इंफॉर्मेशन दे दिया, अब उनके पास 45 डेज का टाइम है इंक्वायरी स्टार्ट करने के लिए। कितना टाइम है? 45 days from expiry of period for filing further information, the commission shall proceed to deal with the case. यानी एक्स प्लस 107 डेज के बाद से वो लोग केस को इंक्वायरी करना चालू कर देंगे, केस को, केस से डील करना चालू कर देंगे। ये था आपका second important, sorry, one of the most important sections. मैंने आपको देखो बताया सेक्शन थ्री, फोर, फाइव, फिर मैंने बताया सेक्शन नाइनटीन जहां पर एग्रीमेंट या डोमिनेंट पोजीशन पर इंक्वायरी होती है और इंक्वायरी का प्रोसीजर है ट्वेंटी सिक्स में। फिर मैंने ट्वेंटी बताया जहां पर इंक्वायरी कॉम्बिनेशन में होती है और उसका प्रोसीजर है ट्वेंटी नाइन में। क्लियर है मैं क्या बोल रहा हूँ? और पेनल्टी याद रखना, कार्टेल नॉन कार्टेल टेन परसेंट और टेन परसेंट और थ्री इयर्स, समझ रहे हैं? वो सब याद करना, थ्री टाइम्स और टेन परसेंट वो याद रखना, ट्वेंटी सेवन वाला, ठीक है। अब यहाँ पर और एक बात ये सेक्शन का रिवाइज करा रहा हूं मैं, ध्यान देना, ठीक है। सबसे पहला ध्यान रखो, सीसीआई को कॉम्बिनेशन में इंक्वायरी करना है, क्या वो कर सकते हैं? हाँ, सुमोटो या तो एप्लीकेशन आया है या तो टिप, टिप वगैरह मिला है। अब वो लोग क्या करेंगे, कॉम्बिनेशन के पार्टीज को नोटिस देंगे। क्या देंगे बेटा? कॉम्बिनेशन के पार्टीज को नोटिस देंगे।
और साथ ही साथ डायरेक्टर जनरल को भी भेज देंगे कि जाओ भाई इंक्वायरी करके आओ। अब दोनों का रिप्लाई आया, रिप्लाई आने के बाद वो लोग एक्स डे, एक कोई तो दिन होगा ना, X day for example, X day, तो वो लोग डिसाइड करेंगे। वो लोग क्या करेंगे बेटा, डिसाइड करेंगे that whether combination is having appreciable adverse effect और नॉट। अगर एक्स डे पर है इफेक्ट, एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट है, तो वो लोग एक्स प्लस सेवन डेज का टाइम लेंगे, नोटिस देंगे, बोलेंगे पब्लिश करो। किसको? कंपनी को। और कंपनी कितने दिन में पब्लिश करेगा? टेन डेज के अंदर, यानी एक्स प्लस सेवनटीन। फिर पब्लिश किया तो पंद्रह दिन तक रिटर्न ऑब्जेक्शन आएंगे, ऑब्जेक्शन आएंगे, ये नहीं होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, ये वो फलाना ढिंकाना, कमीशन के पास। तो ऑब्जेक्शन आने के बाद पंद्रह दिन के अंदर यानी एक्स प्लस फोर्टी सेवन में कमीशन आपसे एडिशनल इंफॉर्मेशन मांगेगा। आपसे एडिशनल इंफॉर्मेशन मांगा तो आपको फिफ्टीन डेज के अंदर यानी एक्स प्लस सिक्सटी टू में देना है। और आपसे एडिशनल इंफॉर्मेशन मिलने के बाद फोर्टी फाइव डेज के अंदर तक वो लोग क्या कर सकते हैं, केस चालू कर सकते हैं। ठीक है। फिर सेक्शन थर्टी वन में क्या लिखा है, आपका कॉम्बिनेशन या तो अप्रूव कर दिया जाएगा अगर कॉम्बिनेशन एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट नहीं कर रहा है तो, या तो डिसअप्रूव कर दिया जाएगा एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट कर रहा है तो। अच्छा, अगर सीसीआई बोलता है मॉडिफाई करो थोड़ा और आप मॉडिफाई करते हो तो आपका कॉम्बिनेशन अप्रूव कर दिया जाएगा। अच्छा, सीसीआई ने बोला मॉडिफाई करो तो आपने बोला मॉडिफाई करेंगे लेकिन आपके हिसाब से नहीं, हमारे हिसाब से, तो उस केस में सीसीआई अगर एक्सेप्ट कर लेगा तो भी अप्रूव कर दिया जाएगा। समझ रहे हो? ऐसा अलग अलग बात रीड करोगे समझ जाएगा ये सब। ठीक है। फिर रेफरेंस बाय स्टैट्यूटरी अथॉरिटी, ये क्या होता है एक शॉर्ट में बता देता हूँ, ध्यान देना। ठीक है। से फॉर एग्जाम्पल सीसीआई के सामने मैटर चल रहा था, किसका मैटर चल रहा था? दो इंश्योरेंस कंपनी का, एक एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस और एक आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड इंश्योरेंस, जो भी है, दो दो आईसीआईसीआई का स्पेलिंग देखो जरा क्या लिखा है मैंने, क्या बोल दिया मैंने, आईसीआईसीआई का आ, ये चल रहा था, इंश्योरेंस कंपनी था। ठीक है, ये दोनों का मर्जर चल रहा था या ये दोनों का अग्रीमेंट वगैरह चल रहा था, इनके बीच में कुछ मोनोपोली, मोनोपोली क्रिएट होने की कोशिश हो रहा था। अब सीसीआई को लगता है कि इनके मैटर्स के लिए मुझे किसी दूसरे स्टैट्यूटरी अथॉरिटी का हेल्प लेना है। स्टैट्यूटरी अथॉरिटी मतलब ऐसा अथॉरिटी जो एक पार्लियामेंट के एक्ट के अंदर बना है, और पार्लियामेंट के एक्ट के अंदर कौन बना है गरीबों? पार्लियामेंट के एक्ट के अंदर कौन बना है? आपका इरडा, जो इंश्योरेंस कंपनीज को संभालता है, IRDA insurance regulatory development authority of India. ठीक है, तो अगर सीसीआई को लगता है कि केस है ना केस इरडा को रिफर करना चाहिए या इरडा का मदद लेना चाहिए, तो सीसीआई इरडा को एप्लीकेशन लिख के देगा। अब IRDA is a statutory authority, तो उसको एप्लीकेशन लिख के देगा कि प्लीज हमारा हेल्प करो, और वो लोग सिक्सटी डेज के अंदर हेल्प करेंगे। कितने डेज के अंदर बेटा? सिक्सटी डेज के अंदर। उसी तरीके से जब किसी दूसरे स्टैट्यूटरी अथॉरिटी को अपना हेल्प चाहिए सीसीआई का, तो सीसीआई भी सिक्सटी डेज के अंदर हेल्प कर सकता है। ठीक है, स्टैट्यूटरी अथॉरिटी मतलब आपका सेबी हो गया, आपका फेमा हो गया, आपका आरबीआई हो गया, समझ रहे हो, आपका इरडा हो गया, आपका ट्राई हो गया, telecom regulatory authority of India, ये सब क्या है? स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है।
फिर ये देखना, मैंने आपको बोला था कि जो एक्ट इंडिया में हो रहा है, जिससे इंडिया में एंटी कॉम्पिटिटिव या कुछ भी मोनोपोली हो रहा है, वो तो सीसीआई के रडार में है ही, बट अगर इंडिया के बाहर भी कुछ कर रहे हो तो वो भी सीसीआई के रडार में आता है, ठीक है। फिर यहाँ पर पेनल्टीज दी गई है, बेटा पेनल्टीज याद रखना, वो लोग पूछ लेते हैं। मैंने आपको पहले भी बोला है कि आप लोग यहाँ से कुछ भी ऑप्शन में नहीं डालोगे। मैंने आपके लिए देखो हर एक चीज क्या कर लिया, पेनल्टी मैंने अलग-अलग बता दिया है। पेनल्टी रिवाइज करके हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, पेनल्टी आपको रीड करना है, आपको पढ़ना है, दे मैं आस्क you penalty क्या है और क्या नहीं है, ठीक है। देखो मैंने सारा पेनल्टी डाल के रखा है, सारा पेनल्टी डाल के रखा है, ठीक है। अच्छा, फिर एक बात ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, आप पर कम पेनल्टी भी लग सकता है, आप पर कम पेनल्टी भी लग सकता है। कब? जब आप कमीशन से कोऑपरेट करो। कमीशन आपको पकड़ना है, आप बोले ठीक है सरेंडर, सरेंडर, हाँ मैंने गलती किया है, अच्छा कमीशन मैं आपकी मदद करता हूँ, आपकी मदद करता हूँ, मैं दूसरों को भी पकड़वा के दूंगा आपको, मैं खुद तो सरेंडर कर दिया, मैं दूसरों को भी आपको पकड़वा के दूंगा, तो यहाँ पर आप पर कम पेनल्टी लग सकती है, समझ रहे हैं? मतलब आपने बेसिकली अपने ग्रुप के साथ गद्दारी किया और सीसीआई का साथ दिया, तो कम पेनल्टी लगेगी। और कम पेनल्टी लगने का कंडीशन क्या है, ये सारा कंडीशन है। बट आपने सीसीआई को जो इंफॉर्मेशन दिया वो इंपॉर्टेंट था ही नहीं, तो आपको, आपके ऊपर कम पेनल्टी नहीं लगेगी। मतलब सपोज सीसीआई इंक्वायरी करना है, ठीक है, सीसीआई को मालूम है कि चार कंपनी ने झोल किया है। अब सबसे पहला मेरे कंपनी को पकड़ा, तो मैं बोला सीसीआई सीसीआई और तीन कंपनी इन्वॉल्व है। सीसीआई हंस देगा, बोले मेरे को मालूम है, कुछ नया बता, तू नया बता तब तेरे पे कम पेनल्टी लगाएंगे, अदरवाइज तेरे पे कम पेनल्टी नहीं लगाएंगे। या फिर आपने फॉल्स एविडेंस दिया है, मैंने गलत इंफॉर्मेशन दिया सीसीआई को, सीसीआई को गुमराह कर दिया, तो मेरे पे कम पेनल्टी लगेगा नहीं ना। फिर या फिर जो कंडीशन पर मेरे, मेरे पे कम पेनल्टी लगाई गई थी, मैंने वो कंडीशन फॉलो नहीं की, तो अभी मुझे कम पेनल्टी नहीं लगेगी, मेरे को फिर ज्यादा पेनल्टी भरना पड़ेगा। कम पेनल्टी उसके लिए जो रिंग ब्रेक, रैंक ब्रेक करता है, जो बेसिकली, अ, गद्दार निकलता है, अगर सिंपल वर्ड्स में बोलूँ तो, ठीक है। फिर कंपटीशन एडवोकेसी, बेटा इसमें भी बहुत डाउट आता है बच्चों को कि सर कंपटीशन एडवोकेसी क्या है, कंपटीशन एडवोकेसी क्या है, तो बात समझना। Competition Act 2002 ये किसने बनाया भाई? सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाया। अब central government time to time Competition Act को रिव्यू करता है, उसके बारे में पॉलिसी बनाता है। देखो पॉलिसी क्या होता है पता है क्या? पॉलिसी ये होता है कि इंडिया में कंपटीशन होना चाहिए, मोनोपोली नहीं होना चाहिए, ये पॉलिसी है। अब अगर यही हम लोग इंडिया में सबको बता दे, इंडिया में हम लोग यही सबको बता दे कि इंडिया में कंपटीशन होना चाहिए, मोनोपोली नहीं, तो लोग मान जाएंगे क्या? नहीं। तो पॉलिसी को इंप्लीमेंट करने के लिए लॉ बनाया जाता है। तो लॉ कौन सा है यहां पर? Competition Act 2002। तो जब भी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट पॉलिसी बनाएगा, I repeat, जब भी central government state government policy बनाएगा तो वो लोग सीसीआई को भी पूछेंगे कि भाई आपका ओपिनियन क्या है, अब क्या नई चीज बनानी चाहिए पॉलिसी जो Competition Act में आएगा, बट ऑब्वियस सीसीआई को तो पूछना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर ध्यान देना, जब भी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट कोई पॉलिसी बना रहे हैं तो वो लोग क्या करेंगे, सीसीआई का अप्रूवल, अप्रूवल बोल रहे हैं, ओपिनियन लेंगे। I repeat, क्या लेंगे, ओपिनियन लेंगे। और सीसीआई अपना ओपिनियन कितने दिन में देगा बेटा, 60 डेज के अंदर। अब जो भी ओपिनियन दिया है सीसीआई का वो एडवाइजरी है, ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट को मानना ही पड़ेगा, वो एडवाइजरी है, समझ रहे हो। In short, in short competition advocacy मतलब गवर्नमेंट, सीसीआई गवर्नमेंट को हेल्प करेगा, ओपिनियन वगैरह देगा अपना, प्लस वो लोग कंपटीशन को प्रमोट भी करेंगे। वो लोग क्या करेंगे बेटा, कंपटीशन को प्रमोट करेंगे। They will say कि हाँ हेल्दी कंपटीशन होना चाहिए, ऐसा कंपटीशन होना चाहिए, वैसा कंपटीशन होना चाहिए, समझ रहे हो। जागो ग्राहक जागो, लोगों को बताएँगे कि भाई तुम्हारे पास ये टूल अवेलेबल है, तुम्हारे पास कंपटीशन होना चाहिए, ठीक है। फिर ये फाइनेंस अकाउंट्स ऑडिट सिंपल सा बात है, सीसीआई गवर्नमेंट अथॉरिटी है तो उनका ऑडिट भी कौन करेगा, comptroller and auditor general of India. ये लोग कुछ फंड बनाते हैं जिसको कंपटीशन फंड बोला जाता है, जहाँ पर सारे पैसे रखे होते हैं, ठीक है। ये एकदम सिंपल है, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करूँगा मैं। हाँ, अपीलेट ट्रिब्यूनल ये इंपॉर्टेंट है, क्या लिखा है, अपीलेट ट्रिब्यूनल। अब Competition Act में कोई अलग से अपीलेट ट्रिब्यूनल नहीं है। आपने कंपनी लॉ पढ़ा होगा, अगर आप एनसीएलटी के ऑर्डर से खुश नहीं होते तो आप कहाँ जाते हो, एनसीएलएटी के पास, national company law appellate tribunal. उसी तरीके से अगर आप सीसीआई यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के ऑर्डर से खुश नहीं हो तो आप कहाँ जाओगे, आप जाओगे नेकलेट में ही, यानी national company law appellate tribunal में ही जाओगे। यानी घूम फिर के जाना किसके पास है, नेकलेट के पास। Competition Act वाले थोड़ा लेजी, खुद का अपीलेट ट्रिब्यूनल नहीं बनाया ये लोग ने, एनसीएलटी का ही अपीलेट ट्रिब्यूनल यानी एनसीएलएटी को ही ले लिया। अब अपील कितने दिन में फाइल करना है, 60 डेज में। लेकिन समझो बात को, मैं अपील फाइल करने जा रहा था, रास्ते में मेरा एक्सीडेंट हो गया, मैं कोमा में चला गया, तो क्या मेरे को 60 डेज के बाद भी मिलेगा अपील फाइल करने? हाँ, लेकिन क्या होना चाहिए, सफिशिएंट कॉज होना चाहिए मेरे पास, ठीक है। फिर अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास अपील आया, वो अपील दोनों पार्टीज को अपॉर्चुनिटी बीइंग हर्ड देगा और अपना ऑर्डर पास करेगा। अब अपीलेट, अपीलेट ट्रिब्यूनल ऑर्डर का कॉपी हर एक पार्टी को देगा, ठीक है, एंड 6 मंथ्स के अंदर केस को डिस्पोज कर देगा। फिर अगर आप national company law appellate order से भी खुश नहीं हो, अपीलेट ट्रिब्यूनल से भी खुश नहीं हो, तो आप अपील कहाँ करोगे, सुप्रीम कोर्ट से। I repeat, देखो सीसीआई से कुछ नहीं कहाँ जाएगा, एनसीएलएटी, और एनसीएलएटी से कुछ नहीं तो कहाँ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट। अच्छा, एनसीसीआई से एनसीएलटी में जाने का टाइम 60 डेज और एनसीएलटी से सुप्रीम कोर्ट में जाने का टाइम 60 डेज। अच्छा ठीक है, अब अगर 60 डेज में नहीं जा पाया तो और एक्सटेंशन मिल सकता है अगर सफिशिएंट कॉज है तो। अब अगर सुप्रीम कोर्ट से भी खुश नहीं है तो कहाँ जाएगा, घर पे, ठीक है। चलो, अरे सॉरी, अब power of central government, central government चाहे तो किसी को भी एग्जेम्पशन वगैरह दे सकता है इस एक्ट के अंदर, इस पूरे एक्ट के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो किसी को भी एग्जेम्पशन वगैरह दे सकता है, लेकिन ये किसके ऊपर डिपेंड है? सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्शन इशू करेगा, ऐसा काम होना चाहिए, वैसा काम होना चाहिए। Competition Act के अंदर स्टेट गवर्नमेंट को बोलेगा तुम ऐसा करो, सेंट्रल गवर्नमेंट को बोलेगा तुम ऐसा करो, सीसीआई को बोलेगा तुम ऐसे करो। ये पावर है किसके पास? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। फिर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या लिखा है? Central government has the power to supersede commission. क्या लिखा है? Central government has the power to supersede commission. बच्चों को अक्सर समझता नहीं है तो ध्यान दो क्या लिखा है। सुपरसीड मतलब टेक ओवर करना। सुपरसीड मतलब क्या करना बेटा? टेक ओवर करना। मतलब समझो बात को, सीसीआई को कौन बनाया? Central government. अगर सीसीआई ठीक से काम नहीं करता या सीसीआई अपने पावर्स का गलत फायदा उठाता है या सीसीआई जानबूझकर पब्लिक इंटरेस्ट के अगेंस्ट काम कर रहा है या सीसीआई, सीसीआई अनशन डिसीजन दे रहा है, ठीक है, तो उस सब केसेस में, उन सब केसेस में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, वो कमीशन को हटा देंगे और सेंट्रल गवर्नमेंट खुद काम संभाल लेगा। ये कैसे संभालेंगे? नोटिफिकेशन। सेंट्रल गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन लाएगा, उसमें लिखा होगा from this date CCI will be suspended and all the workings of Competition Act will be done by central government itself. ठीक है, अब ये नोटिफिकेशन मैक्सिमम सिक्स मंथ्स के लिए वैलिड हो सकता है। ठीक है, अब एक बार सुपरसीड यानी एक बार छह महीने तक सुपरसीड किया जा सकता है, उसके ऊपर नहीं। ठीक है, अब एक बार सुपरसीड कर लिया तो जितने भी लोग हैं उनको क्या करना पड़ेगा? अपना ऑफिस वगैरह खाली करना पड़ेगा, अपना ड्यूटीज वगैरह छोड़ना पड़ेगा और सीसीआई का जितना प्रॉपर्टी है वो सब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आ जाएगा। क्लियर? सिंपल, वेरी सिंपल। ठीक है ना, यहां पर नेक्स्ट लिखा है, अच्छा ये अक्सर बच्चे भी पूछते हैं मेरे को, सर ये रूल्स याद करने क्या पूरे? सुनो मेरी बात, Competition Act 2002 किसने बनाया? सेंट्रल गवर्नमेंट ने। तो उसके रिलेटेड रूल्स भी कौन बनाएगा? Central government. अब क्या रूल्स बना सकते हैं? देखो, चेयरमैन का सैलरी कितना होगा, मेंबर्स का सैलरी कितना होगा, मीटिंग कैसे होगा, मीटिंग का कोरम क्या होगा, सीसीआई कहाँ पर बैठेगा, उनका हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा, डायरेक्टर जनरल कैसे अपॉइंट किए जाएंगे, डायरेक्टर जनरल का सैलरी कैसे होगा। समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो ये रूल्स वही है जो आपने पूरे चैप्टर पढ़े हैं अभी। तो यहाँ पर इसको अलग से याद करना नहीं, हाँ बस इसको रीड करना है। क्या करना बेटा, इसको सिर्फ अलग से रीड करना है, अलग से याद करने का जरूरत नहीं है। बट याद रखना, जब भी रूल्स बनाएंगे ना ये लोग, जब भी रूल्स बनाएंगे तो ये लोग रूल्स को लोकसभा और राज्यसभा के सामने डालेंगे विद इन थर्टी डेज। रूल्स बना दिया थर्टी डेज के, पार्लियामेंट जब भी सेशन में आएगा, अब आपको तो पता है पार्लियामेंट पूरे साल सेशन में नहीं रहता, बट जब भी सेशन में आएगा उसके थर्टी डेज के अंदर पार्लियामेंट के सामने ये डाल दिया जाएगा कि हम लोग ने ये ये रूल्स बनाया, प्लीज इसको अप्रूव कर दो। उसी तरीके से जिस तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट रूल बना सकता है, उसी तरीके से कमीशन भी रूल बना सकता है।
कमीशन किसका रूल्स बनाएगा, तो नोटिस कैसे आएगा, कितना फीस आएगा, एक्सपर्ट्स वगैरह। अब एक्सपर्ट समझो, बात समझो, आ, से सीसीआई एक मैटर इन्वेस्टिगेट कर रहा था फार्मास्यूटिकल कंपनीज का। अब फार्मास्यूटिकल कंपनीज का मैटर डिस्कस करने के लिए उनको एक फार्मा के एक्सपर्ट का जरूरत था, तो उन्होंने बाहर से किसी एक्सपर्ट को अपॉइंट कर सकते हैं क्या? हाँ, तो वो एक्सपर्ट कैसे अपॉइंट कर सकते हैं, उनका रूल्स क्या होगा, वही सब यहाँ पर लिखा हुआ। अगेन ये लोग भी जब भी रूल्स बनाएंगे 30 डेज के अंदर किसके सामने डालेंगे? 30 डेज कब से? जब पार्लियामेंट सेशन में आ जाएगा। पार्लियामेंट सेशन में आया, 30 डेज के अंदर आपको कहाँ डालना है? आपको लोकसभा और राज्यसभा के सामने डालना है उनके अप्रूवल के लिए। और यहां पर अपना पूरा Competition Act 2002 का रिवीजन हुआ खत्म। I am repeating once again, कौन से कौन से सेक्शंस आपको यहां पर याद करने हैं वो मैं लिख देता हूं, ठीक है। Section number 3, section number 4, section number 5, section number 6, section number 19 के साथ आप याद करोगे 26, 19 और 26 साथ में चलता है, और 20 के साथ याद करोगे 29। फिर आपको सेक्शन नंबर 27 भी याद करना है और सेक्शन नंबर 31 भी याद करना है। समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ तुम लोग को? ये सारा सेक्शंस आपको मैंडेटरी याद करना है, ठीक है। फिर यहाँ पर अगर मैं ऊपर चले आऊँ, ऊपर चले आऊँ तो ये अपीलेट ट्रिब्यूनल का कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। फिर कंपटीशन एडवोकेसी आपको याद रखना है, फाइनेंस अकाउंट्स ऑडिट कैसे होता है आपको याद रखना है। समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, तो ये सारे सेक्शंस आपको मैंडेटरी याद रखना है, ये सारे सेक्शंस को आप ऑप्शन में बिल्कुल नहीं छोड़ सकते। तो ये सारे सेक्शंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना है। क्लियर है? ठीक है। तो take a note of it कि इतना सेक्शंस आपको याद होना ही चाहिए। इनफैक्ट मेरे नोट्स में जितने भी सेक्शंस दिए गए सब याद रख लेना, और इसके अलावा कोई और सेक्शंस भी याद कर सकते हो कर लेना, बिकॉज ये आपको 25 मार्क्स के लिए आने वाला है बेटा। क्लियर है? यहाँ से अगर 25 में से अपने को से फॉर एग्जाम्पल 15 भी मिल गया और पार्ट ए में 40 है, 40 में से 20 स्कोर कर लिया आपने, 20 प्लस 15 कितना हो गया ये 35, और पार्ट सी में से, पार्ट सी कितने मार्क्स का 35, उसमें से आपने 15, 15 स्कोर कर लिया तो 50 तो ऐसे ही हो जाएगा आपका, और अपना टारगेट एग्जेम्पशन का है, इजीली हो जाएगा, ठीक है। तो यार अपना Competition Act यहां पर हो गया खत्म। Thank you so much guys.